नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
दोस्तों, history को रिवाइज करते हुए इस समय हम गुप्त डायनेस्टी को देख रहे थे। गुप्त डायनेस्टी की फाउंडेशन कौन रखता है और उसकी जो एक्चुअल उसको ओरिजिनेट करने का श्रेय है वो किसके पास है, ये सब हमने देख लिया था। श्रीगुप्त के द्वारा उसकी स्थापना की जाती है, लेकिन वह उतना योग्य नहीं रहता है, वो सब महाराज की उपाधि को धारण करके संतुष्ट हो जाते हैं। अंत में चंद्रगुप्त प्रथम, जो कि सबसे पहले महाराजाधिराज की टाइटल को एज्यूम करता है, वो इस वंश का सबसे वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ये सब चीजें हमने देखी थी। अब यहाँ पर गुप्तकालीन जो राजनीतिक व्यवस्था है और जो उस समय की इकोनॉमिकल कंडीशन थी या व्यापारिक संबंध थे, उनके बारे में देखना बाकी है। यह जो पूरी सीरीज आप देख रहे हैं, इसका PDF ENGLISH MEDIUM का होता है और जो एक्सप्लेनेशन होती है वो बाइलिंगुअल होती है। अगर आप हिंदी माध्यम वाली सीरीज चाहते हैं तो वह भी साथ में चल रही है। दोनों की जो वीडियोज हैं वो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप सर्च कीजिएगा तो आपको मिल जाएगा। अगर आप हमारे पेड कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये दो नंबर है, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। फोन करेंगे तो यहाँ जो इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं वो मिल जाएगी। और इतने प्रकार के प्रोग्राम, मतलब इतने प्रकार के जो स्टेप्स होते हैं परीक्षाओं में, उनके लिए यहाँ प्रोग्राम चलते हैं और इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है, तो आप इनसे जुड़कर लाभ ले सकते हैं। और ये जो फ्री वाला टेलीग्राम का ग्रुप है, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए, at the rate study for civil services, क्योंकि यहाँ नोटिफिकेशन और ज़रूरी जो सामग्रियाँ हैं वो आपको लगातार मिलती रहती हैं। ये कुछ बातें हैं, ये चैनल का लोगो है और ये वेबसाइट है जो ब्लू कलर की लाइन आप देख रहे हैं। इंडेक्स के आधार पर हमारी जो लोकेशन है वो इस समय यहाँ पर है। ये जो पोस्ट मौर्यन पीरियड है इसी को हम देख रहे हैं और इसी के संबंध में जो पोस्ट मौर्यन आर्ट और आर्किटेक्चर वाला हिस्सा है उसको भी हम देखेंगे। पोस्ट मौर्यन पीरियड में गुप्त डायनेस्टी का भी इसमें मर्ज कर लिया गया है और उसके आगे के जितने राजवंश पैदा होंगे उन्हें भी देखना शेष है। तो आइए वहीं चलते हैं। यहाँ पर आप जो पैराग्राफ देख रहे हैं इसमें कुछ स्थानों के नाम दिए हुए हैं और बताया गया है कि ये फेमस किन किन चीजों के लिए थे। खास तौर पे यहाँ जो व्यापार है उसके संबंध में चर्चा की गई है। तो देख लीजिए, गुजरात, बंगाल, यहाँ आप जो स्थान का नाम है उसे देख रहे हैं। इसके अलावा दक्कन और तमिलनाडु वाला जो हिस्सा था ये फेमस था गारमेंट्स के प्रोडक्शन के लिए, मतलब यहाँ पर वस्त्र उद्योग जो था वो काफी बड़े पैमाने पर विकसित था। The garment industry was a major industry of Gupta period. गुप्त काल में जो गारमेंट इंडस्ट्री थी यानी वस्त्र उद्योग था वो सबसे बड़ी इंडस्ट्री के तौर पर उभरता है, यानी वस्त्र उद्योग को काफी प्रोत्साहन मिलता है। During the Gupta period the main centre of international trade were Tamralipti. Tamralipti को वर्तमान में तामलुक के नाम से जानते हैं। ये पूर्वी पोर्ट के तौर पे यूज किया जाता था, यानी जो ईस्ट वाले इलाके हैं उनके साथ यहाँ से ट्रेड किया जाता था। इसके अलावा भृगुकच्छ, जिसे कि भरोच कहा जाता है वर्तमान में, ये पश्चिमी पोर्ट था, यहाँ से जो वेस्टर्न पार्ट है वहाँ से ट्रेड के जो संबंध है वो जोड़े जाते थे। इसके अलावा अरिकामेडु, यहाँ से भी व्यापारिक संबंध स्थापित होते थे। ये सब इंटरनेशनल ट्रेड के लिए यूज किए जाते थे। और भी बहुत सारे हैं, जैसे देख लीजिए कावेरी पत्तनम है, इसके अलावा मुजिरीस है, इसके अलावा प्रतिष्ठान है, सोपारा है और बारबेरिकम है। ये सब जो स्थान है ये इंटरनेशनल ट्रेड के पर्पज से मेन सेंटर माने जाते थे। ये कुछ चीजें हैं, तो स्थानों के नाम पूछ सकता है, इसे याद रखिएगा। इसके बाद ये कहा गया है कि extreme elevation of Indian Ayurveda and medical science is reflected in the great surgeon Sushruta and Charak. देखिए इसमें जो चरक थे वो तो सर्जन नहीं थे, लेकिन जो सुश्रुत थे उन्हें सर्जरी का मास्टर माना जाता है। मतलब सब, सबसे पहले अपने देश में जो देशी विज्ञान है, आयुर्वेद है, उसके आधार पर सर्जरी करने का जो श्रेय है वो सुश्रुत के पास है। इनका अपना ऑपरेशन थिएटर होता था और उसमें अपने तौर तरीकों से ये ऑपरेशन करते थे और ऑपरेशन करने के बाद टांके भी लगाते थे। इनके संबंध में कहा जाता है कि पहले उस समय में क्लोरोफार्म या एनेस्थीसिया का जो प्रोसेस है वो नहीं होता था, तो इसके लिए करते क्या थे, पेशेंट को बांध देते थे। जो मेज होते थे या जो तख्त होते थे उसमें बांध दिया जाता था हाथ पैर वगैरह, और बाकी शरीर लोग पकड़े रहते थे, चार चार पांच जने जो है वो पकड़ कर रखते थे और उसके बाद सुश्रुत जो है वो ऑपरेशन करते थे। ऐसा क्यों किया जाता था? क्योंकि अगर चीरेंगे किसी के शरीर को तो दर्द तो होगा ही, और दर्द होगा तो जो पेशेंट है वो छटपटाएगा। तो ऐसे बचने के लिए इस प्रकार से पेशेंट को जकड़ा जाता था और उसके बाद ऑपरेशन करने के बाद, अपना काम वगैरह करने के बाद टांका लगाने के लिए बड़ी ही अनोखी पद्धति का उस समय इस्तेमाल किया जाता था। आज की तरह से थ्रेड नहीं होते थे कि वो टांके में इस्तेमाल किए गए और उन्हें कटवाने की भी आवश्यकता नहीं पड़ रही है, वो उसी में डिसॉल्व हो जा रहे हैं। इस प्रकार के आजकल धागे होते हैं, लेकिन उस समय में टांका लगाने के लिए कोई व्यवस्था नहीं थी। तो घाव को सिलने के लिए चींटियों का इस्तेमाल करते थे। जंगल से बड़ी-बड़ी जो कटही क्वालिटी की चींटियां होती हैं उन्हें पकड़ के ले आते थे और उसके बाद घाव के दोनों सिरों पर, जैसे बीच से चीरा लगाया तो दोनों सिरों पर ऐसे शहद लगा देते थे और ये जो चींटियां होती थी इन्हें छोड़ दिया जाता था। अब ये शहद की महक तुरंत पहचानती थी और उस पर जो शहद वाला स्थान है वहां हमला बोल देती थी। अब ये शहद खाने के लालच में घाव के दोनों किनारों को ऐसे मुंह में पकड़ लेती थी और जैसे ही घाव के दोनों किनारे इनके मुंह में, इनके जो चिमटे नुमा डंक आगे मुंह होता है उसमें बंद होते थे, वैसे ही ये चींटियों का पीछे का हिस्सा काट देते थे, यानी चींटियां वहीं स्वर्गवासी हो जाती थी। और जैसे ही चींटियां मरती थी उनका मुंह जहां दबा हुआ है यानी बंद है वो बंद ही रह जाता था। जान निकल गई तो अब मुंह हिलाएंगे कैसे, और वो टांके की तरह यूज होता था। देखिए चमड़ियां अपने आप आपस में जुड़ जाती थी, शरीर अपना काम खुद करता है, डॉक्टर सिर्फ उसमें सपोर्ट करता है, डॉक्टर कोई उसमें नई व्यवस्था नहीं बनाता। बाकी जो घाव भरने का काम है या घाव को ठीक करने का काम है वो शरीर करता है। तो यहाँ टांके का जो घाव है उसको शरीर ठीक करता है, लेकिन समय लगता है, तो वो समय इसके आधार पर दिया जाता था। मतलब चींटियां इस घाव को पकड़कर बंद कर दें तो घाव सिल गया। अब उसके बाद इसी प्रकार से बहुत सारी चींटियों को इसमें यूज किया जाता था और कुछ समय बाद घाव अपने आप वहां रिपेयर हो जाता था। ये तरीका था, चींटियों के द्वारा टांका लगाने की विधि वहां दिखाई देती है। तो ये सुश्रुत जो थे बड़े अनोखे चिकित्सक थे और वैसे ही आप चरक को देख रहे हैं। इसके अलावा ethics, work efficiency and knowledge of यहाँ आप देख सकते हैं medico and work efficiency are mention significantly in Sushruta Samhita. मतलब इस प्रकार का जो कौशल था, चिकित्सकीय कौशल था, जिसके द्वारा अपने ज्ञान का उन्होंने भरपूर मात्रा में इस्तेमाल किया। देखिए, चिकित्सक जो होते हैं, जो डॉक्टर्स होते हैं, उनके पास सिर्फ नॉलेज होना ही पर्याप्त नहीं होता, इसीलिए वो प्रैक्टिस करते हैं। कहा जाता है कि फलाने जो है वो प्रैक्टिस कर रहे हैं, एमबीबीएस की उनकी पढ़ाई कंप्लीट हुई, उसके बाद प्रैक्टिस कर रहे हैं, और जैसे जैसे उनकी प्रैक्टिस में निखार आता है वैसे वैसे उनके पेशेंट उनके ऊपर ज़्यादा भरोसा करते हैं। इस प्रकार की चीज़ें होती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि कोई मेडिकल का जो स्टूडेंट है वो डायरेक्ट मतलब एकदम से पढ़कर निकला और तुरंत ऑपरेशन थिएटर में घुस गया, ऐसा नहीं होता। पहले उसको सधाया जाता है, उसे निखारा जाता है, क्योंकि किताब में पढ़ना एक अलग चीज़ होती है और दूसरा उसको प्रैक्टिकल के तौर पे करना ही दूसरी बात होती है। हालांकि जो मेडिकल की पढ़ाई होती है उसमें प्रैक्टिकल भी होते हैं, मतलब उसमें आपको पहले तो जो डेड बॉडी होती है उसका पोस्टमार्टम करने के लिए दिया जाता है, वो कैडबर होता है। आपने मुन्ना भाई एमबीबीएस फिल्म देखी है? उसमें <laughs> जब संजय दत्त जाते हैं मेडिकल कॉलेज में, ज़बरदस्ती उनका एडमिशन हुआ रहता है धोखाधड़ी से, तो उसके बाद वहाँ पर उन्हें डेड बॉडी का जो डिसेक्शन है वो करने के लिए कहा जाता है। पूरा ग्रुप वहाँ बच्चों का रहता है और सब उसी में बिजी रहते हैं, तो वहाँ के जो हेड रहते हैं वो इन्हें बाहर कर देते हैं। तो इसके बाद ये जिंदा आदमी बोरे में पकड़कर वहाँ ले जाते हैं और उसका ऑपरेशन करने की बात करते हैं। तो इस प्रकार की चीज़ें, मतलब ये सब होता है, लेकिन वो प्रैक्टिस के पर्पज से करवाया जाता है, क्योंकि चित्र में आपने देख लिया कि इस ऑपरेशन को या इस जो ऑर्गन है बॉडी का उसको इस प्रकार से ठीक किया जाएगा, लेकिन रियलिटी में जब वो सामने आता है तो चीज़ें मुश्किल हो जाती हैं। तो यहाँ पर ये सधे हुए थे, इनकी कुशलता का जो ब्यौरा है वो हमें यहाँ सुश्रुत संहिता से प्राप्त होता है। आगे चलते हैं, धन्वंतरी के बारे में कहा गया है was one of the Navratna of Chandragupta second. जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य थे उनके दरबार में नवरत्न थे और नवरत्नों के नाम हमने पीछे देखे हैं, उसमें से एक थे धन्वंतरी। कालिदास के बाद इन्हीं का नाम ज्यादा विख्यात था। और ये जो नवरत्न है टोटल, इनकी अलग-अलग क्षेत्र है, मतलब अलग-अलग स्ट्रीम के ये जानकार हैं। धन्वंतरी जो थे ये आयुर्वेद के बहुत बड़े प्रकांड विद्वान थे। यहाँ दिया भी है, he was a master in Ayurveda. आप जो धनतेरस मनाते हैं वो असल में यही धन्वंतरी जो थे इन्हीं की जयंती है। अब इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर भास्कराचार्य के बारे में दिया हुआ है। तो Bhaskaracharya was a great astronomer, ये बहुत बड़े खगोल विज्ञानी थे। उस समय भी हमारी जो एस्ट्रोनॉमी थी वो काफ़ी ज़्यादा उन्नत थी और आज के समय में पीछे हो गए हैं हम। तो ये हमारी ही कमी है और कुछ जो तत्कालिक परिस्थितियां थी वो भी हमें प्रभावित करती हैं। और इसके अलावा सिर्फ ये एस्ट्रोनॉमर नहीं थे, बहुत बड़े मैथ, मैथमेटिशियन भी थे, मतलब बहुत बड़े गणितज्ञ भी थे। ही कंपोज सिद्धांत शिरोमणि। यहाँ जो ग्रंथ का नाम है इसको देख लीजिए, सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती, ये दो किताबें हैं और ये पूरी तरह से एस्ट्रोनॉमी और मैथमेटिक्स पर बेस करती हैं। इसमें से जो सिद्धांत शिरोमणि है उसमें ज़्यादातर एस्ट्रोनॉमी के जो रूल्स हैं और प्रिंसिपल्स हैं वो दिए हुए हैं, उसमें उनकी हाइपोथेसिस है। और जो लीलावती है वो गणित की किताब है, मतलब इसमें गणित के बहुत सारे सूत्र और गणित के जो नियम कायदे हैं वो दिए हुए हैं।
ये सब चीजें हैं। और गणित की बहुत जो आधुनिक विधाएं हैं, जो आज के समय में हम इस्तेमाल करते हैं, जो इसका मॉडर्न ज्ञान है, उसको उन्होंने इस बीते हुए समय में ही बता दिया था। जो एंशिएंट टाइम पीरियड था उसी में इन्होंने एक्सप्लेन कर दिया था। यहाँ आप देख लीजिए, Development in mathematics is notable in Gupta period. Gupta काल में जो डेवलपमेंट था मैथमेटिक्स का वो काफ़ी ज़्यादा उल्लेखनीय है। यहाँ आप देख रहे हैं साइन कोसाइन, ये जो टर्म आपको दिखाई दे रहे हैं ये फंक्शंस हैं, साइन है कोसाइन है, इसके अलावा इस प्रकार से इनवर्स साइन है, were known in fifth century. ये सब पांचवी शताब्दी में ही ज्ञात हो गया था। These are mentioned in Surya Siddhanta. और यह जो मेंशन किया गया है साइन कोसाइन और इस प्रकार के जो और फंक्शन है ट्रिग्नोमेट्रिकल, इनका मेंशन कहाँ पर है? ये सूर्य सिद्धांत में मिलता है। और इसके अलावा आर्यभट्टीय ये जो ग्रंथ है इससे भी प्राप्त होता है। आप सोच लीजिए ट्रिग्नोमेट्री को आज के समय में हम पढ़ते हैं, ये जो मॉडर्न हमारी स्टडी का मेथड है या जो सिलेबस है उसमें ये बिलोंग करती है, लेकिन ये प्राचीन समय में, वो भी फिफ्थ सेंचुरी में, जिस समय दुनिया का कोई और देश इसके बारे में नहीं जानता था, तो ये अपने देश में डेवलप हुई और उसके बाद लुप्त भी हो गई। वहाँ मतलब हमारे देश से ये गायब हो गई और विदेशों में फली फूली, तो विदेशियों ने इसका क्रेडिट ले लिया, मतलब उन्होंने श्रेय ले लिया कि ट्रिग्नोमेट्री ये हमारे यहाँ की है और हमारे जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने इसे डेवलप किया है। लेकिन असल में इसका जो शुरुआती उल्लेख है वो कहाँ से मिलता है? ये आर्यभट्टीय और जो सूर्य सिद्धांत है उससे प्राप्त होता है। आप जानते हैं कि ट्रिग्नोमेट्री में कुल मिलाकर छह फंक्शंस होते हैं, मतलब फलन होते हैं। इसमें साइन जो है पहला होता है, उसके बाद दूसरा जो है इसको आप थीटा में देखते हैं, जो एंगल होता है वो थीटा होता है, और जो साइन कोसाइन आप पढ़ते हैं वो असल में क्या है, ये सब फलन है। तो साइन थीटा कॉस थीटा, उसके बाद टेन थीटा, इसके बाद कॉट थीटा, सेक थीटा और कोसेक थीटा। तो आप जानते हैं कि जो साइन थीटा है उसका जो अपोजिट है वो कोसेक होता है, यानी जो यहाँ फार्मूला बनता है उसमें सबसे बेसिक फार्मूला होता है कि sine theta is equal to one upon cosec theta, वैसे ही cos theta is equal to one upon sec theta और cot theta is equal to या tan theta is equal to one upon cot theta. ये इनवर्स वाले प्रोसेस हैं। तो ऐसा आप ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ते हैं तो वो सब चीज़ें यहाँ पर डेवलप की गई थी। मतलब आप समझ लीजिए कि इन जो उस समय के ये फंक्शंस होते हैं ट्रिग्नोमेट्रिकल, इनका आविष्कार कर लिया गया था। ये सब चीज़ें हैं। इसके बाद ब्रह्मगुप्त, इनका नाम आता है। इन्होंने डिस्क्राइब किया साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल को, यानी जो चक्रीय चतुर्भुज है उसके सिद्धांत को दिया। अब ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता क्या है, तो इसकी विशेषता ये होती है दोस्तों कि इसमें चक्रीय चतुर्भुज का मतलब ये है कि यह वृत्त के अंदर बनता है। जो चक्रीय चतुर्भुज है उसका निर्माण सर्किल के अंदर होता है। यहाँ आप देख भी रहे हैं सर्किलिक लिखा हुआ है, तो इसका मतलब यही है एक कोई वृत्त बनेगा और उसके अंदर एक चतुर्भुज ऐसा बनाया जाएगा, मतलब क्वाड्रिलेटरल ऐसा डेवलप किया जाएगा जिसकी कि जो चारों भुजाएं हैं, मतलब जो चारों कोने हैं, कॉर्नर्स, वो वृत्त की जो सर्कमफरेंस है उसको टच करें, यानी परिधि को टच करते हुए हों। और इनमें आमने सामने के जो एंगल होते हैं, ये एक दूसरे के आमने सामने है, तो इनका अगर जो इनकी जो वैल्यू है उसको ऐड कर दिया जाए तो वो 180 आनी चाहिए। ये जो सर्कुलर क्वाड्रिलेटरल है इसकी डिफिनीशन भी होती है और इसके लिए रूल भी होता है। अगर ऐसी जो कंडीशन है उसको ये फॉलो नहीं कर रहा है तो ये चक्रीय चतुर्भुज यानी जो सर्कुलर क्वाड्रिलेटरल है उस रूप में नहीं माना जाएगा। ये चतुर्भुज तो होगा लेकिन ऐसा नहीं होगा। तो ये सिद्धांत है और इसको देने वाले ब्रह्मगुप्त थे। अब आप समझ लीजिए कि ज्योमेट्री में इस समय ये कितनी ज़्यादा मान्यता रखता है। जब भी आप ज्योमेट्री पढ़ते हैं और उसमें आप जो स्क्वायर है या इस प्रकार के क्वाड्रिलेटरल हैं उनके बारे में देख चुके होते हैं और सर्किल और स्फीयर के बारे में देख चुके होते हैं, तो अगला नंबर इसी का होता है। दोनों का मिक्सचर यहाँ पर आप देख रहे हैं, दोनों का फ्यूजन है, मतलब सर्किल का भी और जो क्वाड्रिलेटरल है उसका भी, दोनों को एक में घुसा दिया गया है। तो ये प्रश्नों को या जो प्रमेय उस समय के होते हैं, थियरम्स होते हैं, उनको कठिन बनाने के लिए ऐसा किया जाता था। तो ये पहेलियां गणित की है और उसका सिद्धांत यहाँ पर ब्रह्मगुप्त के द्वारा एक्सप्लेन किया गया था। आगे चलते हैं, यहाँ पर मैथमेटिक्स आ गया थोड़ा सा। We get six type of gold currencies. यहाँ तक तो हमने जो ज्ञान और विज्ञान था उसकी चर्चा की और देख लीजिए कि गुप्त पीरियड में ये काफी आगे था। और आज के समय में हमारी कंडीशन क्या है, हम विदेशियों का मुंह ताकते हैं। इसके पीछे हमारी मानसिकता भी जिम्मेदार है और हमने बहुत कुछ झेला भी है। दोस्तों आप देखते होंगे कि यूरोपियन जो क्षेत्र है वो काफी ज्यादा डेवलप है, तो इसके पीछे रीजन क्या है कि उन्हें बहुत ज्यादा हमारी तरह उतार चढ़ाव का सामना नहीं करना पड़ा। हमारे देश ने बहुत ज्यादा उतार चढ़ाव देखा है, मतलब एक बार हम खड़े होते थे उसके बाद गिराने के लिए बाहरी शक्तियां हमें कुचलने के लिए आ जाती थी, ऐसा बहुत बार हुआ है। तो किसी को भी फिर से गिर, गिर कर खड़े होने में थोड़ा समय तो लगता है और वही चीज़ हमारे साथ हो रही है। परेशानियां यहाँ कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, लेकिन हमारा देश विकास करेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। आगे देखते हैं, इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर सिक्स टाइप के जो गोल्ड करेंसीज हैं ये समुद्रगुप्त की प्राप्त होती हैं। समुद्रगुप्त के द्वारा जो छह प्रकार की सोने के सिक्के हैं वो जारी किए गए थे। और ये किस प्रकार के हैं, मतलब इनका टाइप, टाइप का मतलब यह है कि उस पर किस प्रकार की आकृति खुदी हुई है। तो देख लीजिए गरुड़ शैली के हैं। इसके बाद जो धनुर्धारी शैली के हैं, आर्चर मतलब क्या, ये धनुष हाथ में लिए हुए राजा का प्रतीक है। इसके बाद अगला जो है वो परशु वाला है, मतलब हाथ में फरसा लिए हुए। इसके बाद अश्वमेध यज्ञ करते हुए राजा को दर्शाया गया है घोड़े के साथ। इसके बाद अगले जो है वो व्याघ्र शैली के हैं, व्याघ्र शैली के सिक्कों को आपने पीछे भी देख रखा है। इसके अलावा जो अगले हैं वो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पराक्रम शैली के सिक्के हैं और वीणा टाइप के, समुद्रगुप्त का जो वीणा बजाते हुए चित्र है वो भी इसके सिक्कों पर प्राप्त होता है। तो ये सब गोल्ड करेंसीज हैं, इनके अलग-अलग टाइप हैं। जैसा यहाँ नाम दिया हुआ है वैसा उस पर चित्र अंकित है, इस वजह से ऐसा नाम लिखा हुआ है। आगे चलते हैं। According to the Chinese passenger, यहाँ पर जो चाइनीज यात्री थे जो कि यात्रा पर हमारे देश की आए थे तत्कालीन शासकों के समय में, उसमें फाहियान का नाम आता है। फाहियान किसके समय में आया था, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो फाहियान के बारे में कहा गया है कि people use Clamshell in daily merchandising, मतलब यहाँ पर ये कहा गया है कि जो दैनिक व्यापार या आदान प्रदान होता था उसमें कौड़ियों का यूज किया जाता था, जो आम जनता थी उसके बारे में। अब आप समझ लीजिए कि कोई थोड़ी सी वस्तु आपको चाहिए तो उसके लिए आप क्या गोल्ड करेंसी देंगे? सोने का सिक्का तो देंगे नहीं। जैसे आप बाजार में निकलते हैं और आपके पास आजकल तो ऑनलाइन जो डिजिटल पेमेंट है उसका जमाना आ गया है, लेकिन फिर भी पैसे वाला लेन देन अभी भी हो रहा है। सामान्य फुटकर वस्तुओं को खरीदने के लिए आप पेटीएम के द्वारा पेमेंट नहीं करते हैं, डायरेक्ट पैसा देते हैं। तो ये चीज़ें हैं। अब इसमें जैसे बड़ा पेमेंट करना है तब तो आप बड़े नोट देंगे, लेकिन मान लीजिए आपको दो रुपए का या पाँच रुपए का कोई चीज़ खरीदना है तो क्या आप पाँच सौ का नोट पकड़ाएंगे? दुकानदार भी गुस्सा हो जाएगा कि इतना फुटकर हम कहाँ से ले आए। तो इसलिए यहाँ पर कौड़ियों का यूज किया जाता था। ये छोटी करेंसी थी, मतलब छोटे लेन देन का जरिया थी। आगे देखते हैं, coins of Gupta ruler are found in Uttar Pradesh. जो उत्तर प्रदेश का इलाका है, पूरा क्षेत्र है, वहां से गुप्तकालीन शासकों के कॉइन्स मिले हैं। इसके अलावा और भी क्षेत्र हैं, तो कहाँ कहाँ से मिले हैं यहाँ से प्रश्न बन सकता है, स्थानों को याद रखिएगा। बिहार है, बंगाल है, मध्य प्रदेश है, राजस्थान है, ओडिशा है। ये जो क्षेत्र है यहाँ से और यूपी से जो इनके कॉइन्स है वो प्राप्त हुए हैं। The most famous place to obtain coin in Bharatpur, ये जो भरतपुर बयाना वाला इलाका है यहाँ से बहुत ज्यादा बड़ी मात्रा में जो कॉइन्स है वो प्राप्त हुए हैं। ये सब चीजें यहाँ दिखाई दे रही हैं। Coins issue by them were known as rupika. Rupika जो था ये क्या था? ये गोल्ड करेंसी के तौर पर जाना जाता था। माफ कीजिएगा, यहाँ जो सिल्वर कॉइन है वो रूपिका के नाम से जाना जाता था और जो गोल्ड करेंसीज होती थी उन्हें दीनार कहा जाता था। दोनों के लिए जो वर्ड यूज किया गया है उसको याद रखिएगा, रूपिका और इसके अलावा दीनार। तो दीनार क्या था? ये गोल्ड करेंसी थी। आगे देखते हैं, यहाँ पर यह कहा गया है कि the first evidence of sati system, जो सती प्रथा का साक्ष्य है, ये आपने पीछे देखा है कि एरण अभिलेख से प्राप्त होता है। एरण इंस्क्रिप्शन जो है उसमें भानुगुप्त के द्वारा इसे लिखवाया गया है और उनके जो सेनापति हैं उनका युद्ध में देहांत हो जाता है, हूणों के खिलाफ वो विजय अभियान पर गए रहते हैं और उसके बाद उनकी जो पत्नी है वो सती हो जाती है अपने पति के साथ। तो उसका पूरा ब्यौरा जो है ये एरण अभिलेख से प्राप्त होता है। यहाँ आप उसी को देख रहे हैं कि जो फर्स्ट एविडेंस है सती सिस्टम का has been found from inscription of Eran. This inscription belong to 510 AD in which practice of sati, uh, sati pratha has been mentioned for a lady, मतलब एक महिला के लिए इसे मेंशन किया गया है। Was the wife of war commander named Gopraj. Gopraj नाम के जो युद्ध के सेनापति थे जो कि हूणों के खिलाफ युद्ध कर रहे थे, वो शहीद होते हैं और उसके बाद उनकी पत्नी भी उनके साथ शहीद हो जाती है, यानी आत्मदाह कर लेती है। इस प्रकार का प्रमाण प्राप्त होता है, यहाँ आप देख रहे हैं। और इसके बाद कुछ और चीजें हैं। During Gupta period towns decline gradually. जो टाउन्स थे पहले के समय के, आपने देखा कि जो मौर्यन पीरियड है उसमें पाटलिपुत्र एक टाउन और टाउन कम एक सिटी के रूप में डेवलप होता है, इस प्रकार से उसका विकास होता है, यानी नगरीय प्रणाली थी। अब गुप्तकालीन व्यवस्था में इनका डिक्लाइनेशन होने लगता है, यानी जो टाउनशिप है या जो सिटी बन रही है, यहाँ पे मेगापोलिस और मेट्रोपोलिस जो सिटीज़ हैं उनका निर्माण हो रहा था, वो सब चीज़ें यहाँ से ख़त्म होने लगती हैं। और जब इस प्रकार की प्रणालियाँ समाप्त हो रही होती हैं तो ये इस बात का संकेत देती हैं कि अब सभ्यता का पतन हो रहा है। मतलब नगर से अगर आप गांव की ओर जा रहे हैं, मतलब आपका जो विकास का क्रम है वो इसी ओर बढ़ रहा है, तो इसका अर्थ क्या है कि आर्थिक कमजोरी आ रही है और जनता जो है वो धीरे-धीरे विपन्नता की ओर जा रही है, गरीबी की ओर जा रही है और इससे देश का विकास पीछे की ओर जाएगा। ये चीज़ें हैं। और अगर आप, आप गांव से शहरों की ओर डेवलप हो रहे हैं, वर्तमान जो विकास का तरीका है उसकी बात की जा रही है, यहाँ पर किसी शहर और किसी गांव की तारीफ नहीं की जा रही है। अब आप यहाँ पे ये मत सोचिएगा कि जो ग्रामीण सभ्यता है वो खराब होती है, खराब नहीं होती, लेकिन आप तुलना करके देखिए संसाधन वहाँ कम होते हैं और शहरों में संसाधन ज़्यादा होते हैं, और यही कारण है कि जो गाँव से लोग पलायन कर रहे हैं शहरों की ओर। ये विकास का तरीका है, यही विकास का रास्ता भी है। अब ये भले ही विनाश के तरीके से जाए या विनाश की गली से गुजरे, वो अलग चीज़ है। तो यहाँ पर गुप्त काल में क्या होता है, जो विलेजेस हैं वो डेवलप होते हैं। पाटलिपुत्र भी आप देखिएगा गुप्त काल के अंत तक आते आते एक विलेज बन जाता है, गांव बन जाता है, जो कि कभी एक संपन्न नगर हुआ करता था। तो ये सब चीज़ें हम देख रहे हैं। अब इसके बाद कुछ और चीज़ें हैं। All the towns which were prosperous in the valley, most of them has decline at that, that age. मतलब वही चीज़ें कही गई हैं कि जो पहले के समय के बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध टाउन्स थे, कस्बे थे या नगर थे, वो इस समय विलेज के रूप में डेवलप होने लगते हैं, यानी उनमें डिक्लाइनेशन होने लगता है। ये चीज़ें हैं। यहाँ आप देख लीजिए, पाटलिपुत्र के बारे में कह भी दिया गया है कि a major city Pataliputra became village. ये जो पाटलिपुत्र था जो किसी समय एक संपन्न नगर था और चंद्रगुप्त मौर्य और जो मौर्य वंशीय शासक थे उनके शान शौकत का प्रतीक था, वो एक विलेज बन जाता है। और when Hiuen Tsang came to India, मतलब ये समय कौन सा है जब वेन सांग जो है वो भारत आता है। वेन सांग के भारत आने के समय तक पाटलिपुत्र का पतन हो गया रहता है। इसके अलावा मथुरा, सोनपुर और Sohgaon all major cities provided the evidence of decline in this age. मतलब मथुरा और इसके अलावा सोनपुर इस प्रकार के जो उस समय के प्रतिष्ठित नगर क्षेत्र हुआ करते थे, मतलब शहरी इलाका था, वो अब गांव की ओर तब्दील होने के लिए बढ़ रहा था, मतलब उनमें डिक्लाइनेशन इस एज में दिखाई दे रहा था। Gupta period in ancient India is considered as golden age due to the excellent development in the field of art and culture. राजनैतिक विकास नहीं हुआ गुप्त काल में, हालांकि कुछ ऐसे शासक जरूर हुए हैं जो कि बाहरी शक्तियों को खदेड़ने का काम करते हैं। इसमें आपने कुछ जो रूलर्स हैं उनका नाम देखा है, योग्य भी थे निसंदेह, लेकिन सबसे ज्यादा डेवलपमेंट किस चीज का होता है? तो सबसे ज्यादा डेवलपमेंट होता है आर्ट और कल्चर का। ये दोनों बहुत ज्यादा विकसित होते हैं और इसके साथ साथ जो साइंस और टेक्नोलॉजी है वो भी डेवलप होती है, उसमें भी काफी बड़े पैमाने पर उत्कर्ष आते हैं। लेकिन राज्य जो है वो इन चीजों से नहीं चलता। ये तो बाहर वाला, मतलब जैसे कोई चीज बनकर तैयार हो गई तो उस पर आप पॉलिश लगा रहे हैं, ऊपर से उसको और सजा धजा रहे हैं, तो वो चीज है। लेकिन साम्राज्य आर्ट और कल्चर के बूते नहीं खड़ा होता। साम्राज्य जो है वो बाहुबल से और राजनीतिक कौशल से खड़ा होता है। उसके लिए एक बढ़िया एडमिनिस्ट्रेटर होना जरूरी है।
और वो चीज़ गुप्तों में बहुत कम मात्रा में थी, कुछ शासकों में थी और बाकी जितने मैक्सिमम थे उनमें कम पाई जाती थी। और यही कारण था कि यहाँ आप देख लीजिए जितनी भी सिटीज़ हैं वो गाँव की ओर बढ़ने लगती हैं, यानी उनका पतन होने लगता है और राज्य कमजोर पड़ने लगता है, उसके अंदर विघटन जैसी स्थितियाँ पैदा होने लगती हैं। आगे देख लीजिए आर्कियोलॉजिकल एविडेंस को, यहाँ पर कौन-कौन से आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस यूज किए गए हैं, तो गिरनार इंस्क्रिप्शन ऑफ रुद्रदामन और जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन, ये चीजें हैं, मतलब ये बतौर एविडेंस इस्तेमाल किया गया है। इसके बाद अयोध्या इंस्क्रिप्शन है, हाथी गुम्फा जो अभिलेख है उसको तो छोड़ा ही नहीं जा सकता। इसके बाद नासिक एडिक्ट है और अमरावती का जो इंस्क्रिप्शन है यानी अभिलेख है वो भी यहाँ पर है, बेसनगर है और कन्हेरी है। ये सब जो इंस्क्रिप्शन है ये गुप्तकालीन जो व्यवस्था थी, मतलब आर्ट और कल्चर था या तत्कालीन जो, जो भी ढांचा था उसकी इंफॉर्मेशन देते हैं। तो आप इन्हें याद रखिएगा कि गुप्त काल से कौन-कौन बिलोंग करते हैं। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद जो लिटरेरी एविडेंस है उनको देख लीजिए, मतलब कौन-कौन से जो ग्रंथ हैं वो इसके बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। जो लिखी हुई किताबें होती हैं वो भी तत्कालीन समय की बहुत अच्छी जानकारी देती हैं। तो यहाँ आप देख लीजिए गार्गी कोड यानी गार्गी संहिता जिसको कहा जाता है, वो उससे गुप्तकालीन जो जानकारियां हैं अलग-अलग चीजों की वो प्राप्त होती हैं। इसके अलावा जो अगला है वो मालविका अग्निमित्र है, ये कालिदास के द्वारा लिखा गया है। इसमें मालविका और अग्निमित्र का प्रेम संबंध दर्शाया गया है। इसके बाद अगर बौद्ध ग्रंथ को आप देखिए तो दिव्यावदान और मिलिंद पन्हो का नाम आता है। मिलिंद पन्हो में जो मिनांडर है उसका नागसेन नाम के भिक्षु के साथ वार्तालाप होता है और नागसेन के द्वारा ही उसे लिखा जाता है, मतलब ये ग्रंथ जो है कंपोज किया जाता है। और दिव्यावदान जो है ये एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से भी इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है। इसके अलावा जो पतंजलि का महाभाष्य है उससे भी इसकी जानकारी प्राप्त होती है। महाभाष्य में भी जो गुप्त पीरियड है उसकी सूचनाएं दी हुई है। Periplus of the Erythraean Sea, ये विदेशी लेखक, लेखक की किताब है, मतलब ऐसा माना जाता है कि इसको लिखने वाला जो ऑथर था वो एक नाविक था और वो समुद्री यात्रा करते करते जो कुछ तटवर्ती देशों में, तटवर्ती इलाकों में देखता है, व्यापार वगैरह देखता है या जो कुछ उसका अनुभव रहता है वो सब अपनी किताब में दर्ज करता है, लेकिन अपना नाम नहीं लिखता। या हो सकता है उसने नाम लिखा हो वो कहीं गायब हो गया, मतलब वो क्षतिग्रस्त हो गया हो, ऐसा हो सकता है। तो कुल मिलाकर इसके लेखक का नाम अज्ञात है, या आप जानते भी हैं। इसके अलावा फॉरेन टेक्स्ट जो और हैं वो कौन-कौन से हैं, जैसे कि प्लिनी का आप देख सकते हैं, जो प्लिनी का ब्यौरा है वो भी यहाँ यूज किया जाता है। टॉलमी का है, स्ट्रैबो का है, इस प्रकार के जो उस समय के दार्शनिक और विद्वान हुआ करते थे वो इस समय की जानकारी के तौर पे अपने टेक्स्ट में बातों को दर्ज करते थे। ये कुछ बातें हैं। तो यहाँ हमने जो इंस्क्रिप्शन थे उन्हें देखा, यहाँ पर ये ढेर सारे हैं, और उसके बाद जो लिटरेरी एविडेंसेस थे उनको देख लिया। अब इसके बाद एक नेक्स्ट हेडिंग यहाँ दिखाई दे रही है, इसमें ये कहा गया है कि इंपॉर्टेंट पोस्ट, माफ कीजिएगा, important post Mauryan period records.
जो पोस्ट मौर्यन पीरियड था उसके जो रिकॉर्ड्स हैं उसमें से जो महत्वपूर्ण है, रिकॉर्ड्स तो बहुत सारे हैं लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उनको हमें देखना है। तो सबसे पहला यहाँ गिरनार यानी जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन जो रुद्रदामन का था उसके बारे में कहा गया है। तो जो इंस्क्रिप्शंस हैं उनसे प्रश्न बनते हैं और बहुत बार बने हैं। अब जो आयोग है, चाहे वो यूपीपी, यूपीपीसीएस वाला आयोग है, मतलब यूपीपीएससी है या यूपीएससी है या कोई भी state pcs कुछ भी हो, उसमें डीपली क्वेश्चन को पूछने की जो प्रवृत्ति है वो बढ़ गई है। ऊपर से क्वेश्चन नहीं पूछते, छिछला ज्ञान नहीं, आपको गहराई से पढ़ना होगा, मतलब गहरे पानी में आप उतरेंगे तभी आपको मोती मिलेगा। तो यहाँ पर गहराई से इन चीजों को देखिएगा, सिंपल नहीं पूछेगा कि लैंग्वेज कौन सी थी, उसमें चार पाँच कथन आपको दे देगा, उसमें से सही गलत आपको छांटना होगा, तो वहां बुद्धि घूम जाती है और बुद्धि ना घूमे इसलिए पूरा डिटेल में पढ़ना आवश्यक होता है, शॉर्टकट कुछ नहीं है। देखिए, it is the largest inscription in Sanskrit language. यह जो, अ, जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन है रुद्रदामन का या गिरनार वाला, ये लार्जेस्ट इंस्क्रिप्शन है संस्कृत लैंग्वेज का, मतलब संस्कृत भाषा में लिखा गया सबसे बड़ा है, मतलब सबसे बड़ा अभिलेख है, ये पहली इसकी विशेषता है, ये हमने देखा। इसके बाद there are mention of Rudradaman's victory over Satakarni. Satakarni के ऊपर रुद्रदामन की जो विजय है उसे इसमें मेंशन किया गया है। रुद्रदामन का ही ये अभिलेख है, उसी के द्वारा लिखवाया गया है, तो उसने अपनी विजय का यहाँ उल्लेख किया है, और विजय किसके ऊपर? सातकर्णी के ऊपर। इसके बाद the history of Sudarshan lake, जो सुदर्शन झील थी, मौर्यकालीन है ये, इज मेंशन हियर, वह इसमें मेंशन की गई है। अकॉर्डिंग टू दिस, मतलब इसमें जो ब्यौरा है उसके हिसाब से, इंस्क्रिप्शन वही चीज है, मतलब अभिलेख के हिसाब से, the lake was build by Pushyagupta. यह जो लेक है यानी यह जो झील है ये पुष्यगुप्त के द्वारा बनाई गई थी। और पुष्यगुप्त था कौन? तो ये गवर्नर था सौराष्ट्र का, मतलब सौराष्ट्र प्रांत में मौर्य साम्राज्य की ओर से, मौर्यन एम्पायर की ओर से इसे गवर्नर अपॉइंट किया गया था। चंद्रगुप्त के समय की ये बात है, चंद्रगुप्त मौर्य के। और तुषास्प, तुषास्प का मतलब है ड्यूरिंग अशोक के समय में, मतलब अशोक का जो टाइम पीरियड है उसके समय की बात की जा रही है। इसने कंस्ट्रक्ट किया कैनाल को, मतलब नहर बनवाने का काम किया। तो आपने पीछे जो मौर्यन एम्पायर है उसमें देखा था कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है ये गिरनार वाले इलाके में झील का निर्माण करवाता है, जो कि सुदर्शन लेक है, और बाद में उसी का जो पौत्र है अशोक, वो इसमें कैनाल निकलवाने का काम करता है। तो उन्होंने आदेश दिया था, अब उसको क्रियान्वित करने का, मतलब उसे कार्य रूप में ले आने का जो काम है वो यहाँ के गवर्नर जो कि इनके रिप्रेजेंटेटिव होते थे वो करते थे। तो जो चंद्रगुप्त था, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य, उसके समय में रिप्रेजेंटेटिव का नाम है, यहाँ आप देख रहे हैं पुष्यगुप्त, और अशोक के समय में जो यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव था उसका नाम है तुषास्प। तो इन दोनों के द्वारा महत्वपूर्ण कार्य होता है। तुषास्प जो है यहाँ पे कैनाल बनवाने का काम करता है। और यहाँ आप आगे देख सकते हैं, and Rudradaman got the lake dam repaired. और रुद्रदामन ने क्या किया, उसने इस लेक की रिपेयरिंग करवाई, क्योंकि ये काफी पुरानी थी।
मतलब कई सौ साल इसमें गुजरे तो यहाँ टूट फूट बहुत ज़्यादा हो गई थी। तो रुद्रदामन ने इसमें रिपेयर करवाने का काम किया, इसको फिर से ठीक करवाया। और क्यों ठीक करवाया? तो इसलिए क्योंकि ये सूखा प्रभावित क्षेत्र था, यहाँ पे शुष्क जलवायु थी, वर्षा बहुत कम होती थी, तो ऐसे में ये लेक जो है ये संजीवनी का काम करती थी। ये यहाँ के लिए जो एग्रीकल्चर था उसको काफ़ी ज़्यादा प्रोत्साहन देती थी, तो ये इंपॉर्टेंट थी। आगे देखते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य डिजर्व, माफ कीजिएगा, derive his name Chandragupta from his inscription. जो चंद्रगुप्त मौर्य का नाम है चंद्रगुप्त, वो इसी इंस्क्रिप्शन से प्राप्त होता है। ये जो गिरनार या जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन है इससे प्राप्त होता है। आगे देखते हैं, the first mention of Lakshmi with Vishnu is obtained from this inscription. अब यहाँ पर ये जो अभिलेख है ये पौराणिक दृष्टि से भी खास है। यहाँ पर माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु दोनों को एक साथ रखने का जो काम है वो किया गया है। मतलब लक्ष्मी विष्णु के साथ उल्लिखित इसी में है और यहीं से कॉन्सेप्ट निकल कर आता है कि वो उनकी पत्नी थी। और जो पौराणिक कथाएं हैं उन्हें हम जानते ही हैं कि समुद्र मंथन होता है, उसमें से लक्ष्मी जी बाहर आती हैं और ये भगवान विष्णु के साथ आ जाती हैं, मतलब उनके साथ इनका विवाह हो जाता है। ये चीजें हैं। तो ये आपने देखा गिरनार वाला। अब इसके बाद अयोध्या इंस्क्रिप्शन को देख लीजिए। हालांकि ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि हाथी गुम्फा और गिरनार है, लेकिन फिर भी इसकी खासियत है। तो खासियत क्या है देख लीजिए। अयोध्या इंस्क्रिप्शन के बारे में कहा गया है कि the capital Ayodhya was made by Pushyamitra Shunga. Pushyamitra Shunga इसके द्वारा अयोध्या को राजधानी बनाया गया, इसका उल्लेख प्राप्त होता है। This inscription confirm the victory of Shungas on Yavan. मतलब यह जो इंस्क्रिप्शन है अयोध्या वाला, यह यवनों के ऊपर शुंगों की विजय को प्रमाणित करता है। मतलब जो शुंग वंशीय शासक थे उसमें पुष्यमित्र शुंग सबसे ज्यादा पावरफुल था, तो उनके द्वारा यवनों के ऊपर जीत हासिल की गई थी, मतलब उन्हें एकदम परास्त कर दिया गया था, इसकी जानकारी प्राप्त होती है। इसके अलावा यह भी इंफॉर्मेशन मिलती है कि तीन अश्वमेध यज्ञ जो है ये पुष्यमित्र शुंग के द्वारा परफॉर्म किए जाते हैं। ये सब इंफॉर्मेशन यहीं से प्राप्त होती है। और इस युग, इस यज्ञ के जो पुरोहित थे वो पतंजलि थे, मतलब पतंजलि और पुष्यमित्र शुंग ये समकालीन थे एक तरीके से। आगे देखते हैं, हाथी गुम्फा को देखे बिना काम पूरा नहीं होने वाला है, तो इसको देखना आवश्यक है। ये खारवेल का हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन है, इसे एलिफेंट केव इंस्क्रिप्शन भी कहा जाता है। ये आंशिक रूप से डैमेज है, मतलब कुछ हिस्सा इसका क्षतिग्रस्त हो गया है। यहाँ पे ये कहा गया है, यहाँ आप देख सकते हैं कि this inscription is obtained from Udayagiri mountain in Bhubaneswar. इसकी प्राप्ति कहाँ से हुई है ये जानना आवश्यक है। तो ये भुवनेश्वर से मिला है, ओडिशा वाला जो क्षेत्र है वहां से प्राप्त हुआ है और वहां पर उदयगिरी की जो पहाड़ियां हैं वहां से इसकी प्राप्ति हुई है। There is a mention of king Kharavela defeating Brihaspati Mitra. Brihaspati Mitra नाम के जो राजा थे उसको डिफीट करने का यहाँ पे मेंशन प्राप्त होता है और हराने वाला शासक था खारवेल। यह जो रूलर था बृहस्पति मित्र, ये मगध का रूलर था, मतलब मगध को उस समय पावरफुल समझा जाता था, हालांकि उतनी शक्ति अब नहीं रह जाती है, तो इसे ये पराजित करता है। तो हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन से काफी बड़ी जानकारियां हमें प्राप्त होती हैं। एक तो ये चीजें हैं। इसके बाद आगे चलते हैं। There is also a mention of king Kharavel's victory over Satakarni.
सातकर्णी के ऊपर, इसके बाद यवनों के ऊपर और जो पांड्य रूलर थे उन सभी के ऊपर, यानी एक बड़ा भूभाग जो है वो ये विजित करता है खारवेल। तो खारवेल के पराक्रम का यहाँ पे जो ब्यौरा है वो मिलता है, विवरण यहाँ से प्राप्त होता है। ये सब चीजें हैं। तो हाथी गुम्फा में सिर्फ इतना ही नहीं है, और जो चीजें हैं वो आपने पीछे वाले वीडियो में, मतलब पिछले जो वीडियो लेक्चर्स हैं उनमें छिटपुट देख रखी हैं। यहाँ पर जो कुछ अलग चीजें हैं वो आपके सामने प्रस्तुत की गई हैं। जैसे कि खारवेल की जो विक्ट्री है ये किसके ऊपर दर्शाई गई है, तो सातकर्णी, यवन और जो पांड्य रूलर थे उनके ऊपर। आगे देखते हैं नासिक एडिक्ट को, अबाउट गौतमी पुत्र सातकर्णी। इससे हमें गौतमी पुत्र सातकर्णी के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। कोई भी जो एडिक्ट या जो इस प्रकार के इंस्क्रिप्शंस होते हैं वो किसी न किसी शासक से जुड़े हुए होते हैं। कोई ना कोई रूलर या तो उन्हें बनवाता है या उनके बारे में जानकारी इसमें दी हुई होती है। तो यहाँ जो ये नासिक वाला है इसमें गौतमी पुत्र सातकर्णी का आपको उल्लेख मिलेगा और कहा गया है कि the mother of Gautamiputra Satakarni got this inscription engraved, मतलब उनके द्वारा इसे इनग्रेव करवाया गया। अकॉर्डिंग टू दिस, इसके हिसाब से सातकर्णी यानी गौतमी पुत्र के बारे में कहा जा रहा है, ये शकों को, इसके अलावा पल्लवों को और यवनों को पराजित करता है, यानी इसकी विशेषता या इसकी जो वीरता है उसका वर्णन यहाँ किया गया है। And took the control of Gujarat, Saurashtra and Malwa, और इन्हें परास्त करने के बाद, इन्हें डिफीट करने के बाद इसका जो कंट्रोल है वो गुजरात, सौराष्ट्र और मालवा वाले इलाकों पर हो जाता है। तो स्वाभाविक है वहां की शक्तियों को अगर ये दबाएगा तो वहां अपना कब्जा स्थापित करेगा। इन दिस, यानी ये जो नासिक एडिक्ट है इसमें यह कहा गया है कि Gautamiputra Satakarni is said to be equivalent to Parashuram who marshalled the Kshatriya. यहाँ ये कहा गया है कि जो परशुराम थे, परशुराम एक ऋषि थे, ये जाति से ब्राह्मण थे। यहाँ वर्ण की बात इसलिए की जा रही है क्योंकि वर्ण को बताना आवश्यक हो गया है, यहाँ क्षत्रिय शब्द का उल्लेख किया गया है इसलिए। तो ये जो ब्राह्मण थे परशुराम, ये क्षत्रियों से दुश्मनी रखते थे, उसका कारण था, मतलब जो कारण था वो एक कथा में दिया हुआ है, कथा यहाँ सुनाना आवश्यक नहीं है। और इसके चलते कहा जाता है कि 21 बार इन्होंने पूरी पृथ्वी को क्षत्रियों से विहीन कर दिया था और इसीलिए इन्हें क्षत्रांतक कहा जाता था। परशुराम जो थे ये क्षत्रियों के पक्के कट्टर शत्रु माने जाते थे। और अंत में आप देखते हैं कि जब सीता जी का स्वयं, स्वयंवर होता है तो उसमें धनुष के धनुष के ऊपर प्रत्यंचा चढ़ाने की शर्त रखी जाती है और वहां पर धनुष के ऊपर प्रत्यंचा चढ़ाने के चक्कर में भगवान राम से धनुष टूट जाता है। वो तोड़ने वाले नहीं रहते हैं और ऐसी कोई शर्त भी स्वयंवर में नहीं रहती है कि आप धनुष तोड़िए। बस ये कहा गया है था कि धनुष को उठाइए और उस पर जो कमानी होती है उसको चढ़ाइए, यानी डोरी उसकी कस कर दिखाइए, बस इतना ही करना था, इतना ही कौशल का प्रतीक था। तो इसके चलते अब भगवान राम से जब असावधानी में धनुष टूटता है तो उसकी सूचना परशुराम तक पहुंच जाती है और वो वहां से तुरंत एकदम भयंकर क्रोध में लाल हुए पहुंचते हैं जनकपुर। और वहां जब मिथिला में ये पहुंचते हैं तो एकदम से भड़क जाते हैं, खोजने लगते हैं कि किसने ऐसा किया, मतलब किसकी शामत आ गई है। तो यहाँ परशुराम जी जो है उन्हें चिढ़ाने का काम, माफ कीजिएगा, लक्ष्मण जी जो है उन्हें चिढ़ाने का काम करते हैं परशुराम जी को। दोनों के बीच में थोड़ा संवाद होता है जिसे कि परशुराम लक्ष्मण संवाद के नाम से जाना जाता है। और अंत में सब कुछ ठंडा पड़ जाता है, मतलब भगवान राम के भगवान राम की जो विनम्रता है उससे ही एकदम से प्रभावित होते हैं और शांत हो जाते हैं। तो ये सब जिक्र प्राप्त होता है। लेकिन कुल मिलाकर परशुराम ऋषि जो थे बड़े क्रोधी थे, ये सब बातें हैं। और परशुराम ने ही द्रोणाचार्य को भी शिक्षा दी थी और जो भीष्म पितामह थे उन्हें भी ये शिक्षा देने का काम करते थे। तो इस प्रकार का काम है। और ये काफी ज्यादा पुरुषार्थी थे, हाथ में फावड़ा लेकर चलते थे, इसलिए इन्हें परशुराम कहा जाता था। पहले इनका जो शुरुआती राम, शुरुआती नाम था वो राम था। ये सब बातें हैं। अब इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर इन्हें परशुराम की उपाधि क्यों दी गई गौतमी पुत्र सातकर्णी को। ये अपने खुद ही उपाधि इसने धारण की थी। ये इसे इसलिए कहा गया क्योंकि इसने क्षत्रियों को मारा था। अब इसके बाद in this Gautamiputra Satakarni has been called Trisamudra Toya Pitvahan. ये जो शब्द है लंबा सा, आप यहाँ ट्रेन जैसा वर्ड देख रहे हैं ना, तो ये पूरा उच्चारण इसका क्या होगा, त्रिसमुद्र तोय पितवाहन। पित मतलब होता है पीना, संस्कृत का शब्द है। तोय मतलब होता है पानी, त्रि मतलब क्या, तीन, और समुद्र मतलब आप जानते ही हैं ओशियन। तो यहाँ पर तीन जो समुद्र है, माफ कीजिएगा यहाँ समुद्र का मतलब यहाँ पे सी होगा, ओशियन तो महासागर हो जाएगा। अब त्रिसमुद्र तोय पितवाहन का मतलब ये है, यहाँ कोष्टक में दिया हुआ है कि the king whose horse has drunk the water of three seas, ऐसा राजा जिसके घोड़े ने तीन समुद्रों का पानी पिया है। अब यहाँ तीन समुद्रों के पानी पीने का मतलब ये नहीं कि वो बहुत प्यासा था, इसका मतलब ये है कि उसका पराक्रम इतना ज्यादा था कि तीन समुद्रों पर उसने अपना अधिकार स्थापित किया और वहां वहां वो अपने घोड़े के साथ गया तो अपने घोड़े को पानी पिलाया होगा। इसका मतलब यह है कि वहां तक उसने अपनी सीमाओं को बनाया है, विस्तार किया है। तो ये अपने महात्म्य को दर्शाने के लिए इस प्रकार की उपाधियों को धारण करता था। और ये सब जानकारी हमें नासिक एडिक्ट से प्राप्त होती है। आगे चलते हैं, अमरावती इंस्क्रिप्शन को देखिए, और छोटे-छोटे हैं उन्हें भी देखते चलेंगे। तो this is the first inscription of Satavahana dynasty. जो सातवाहन डायनेस्टी थी उसका ये फर्स्ट इंस्क्रिप्शन कहा जाता है, इस मायने में ये खास है। इसके बाद नाना घाट के बारे में आपने पीछे देखा था, तो it is related to Satakarni, इसका संबंध सातकर्णी से है। और अकॉर्डिंग टू दिस, इसके हिसाब से, मतलब नाना घाट इंस्क्रिप्शन के हिसाब से Satakarni first had perform two Ashwamedha Yajna. उस समय अश्वमेध यज्ञ जो होते थे ये सामर्थ्य को दिखाने का सबसे अच्छा माध्यम होते थे, मतलब ये एक तरह से शक्ति प्रदर्शन होते थे। तो यहाँ पर सातकर्णी प्रथम के द्वारा दो अश्वमेध यज्ञों का आयोजन किया गया था। इसका मतलब ये दर्शाने की कोशिश है कि ये काफी पराक्रमी था। इसके बाद बेस नगर को देख लीजिए, ये थोड़ा सा डिटेल में देखना आवश्यक है, महत्वपूर्ण है। This inscription was engraved by Heliodorus. इसे हेलियोडोरस के द्वारा, जो कि एक ग्रीक एम्बेसडर था, उसके द्वारा उल्लिखित करवाया गया था, उत्कीर्ण करवाया गया था। It is related to the Bhagavat religion. और यह जो बेसनगर यानी विदिशा, बेसनगर यानी विदिशा ये क्षेत्र था, तो यहाँ पर यह उत्कीर्ण करवाया गया था। ये भागवत रिलीजन से संबंध रखता है और ये पूरी तरह से वसुदेव यानी भगवान विष्णु के एक अवतार थे वासुदेव, उन्हें पूरी तरह से डेडिकेटेड है।
वासुदेव का मतलब आप जानते हैं, यहाँ भगवान कृष्ण की बात की जा रही है, जो कि भगवान विष्णु के अवतार माने जाते हैं। तो उनको ये पूरी तरह से समर्पित है। It is engraved on Garuda pillar, और इसे एक गरुड़ स्तंभ के ऊपर खोदा गया है, यानी उत्कीर्ण किया गया है। गरुड़ स्तंभ का मतलब क्या? ऐसा पिलर जिसके एकदम टॉप पर गरुड़ का आइडल रखा गया हो या स्थापित किया गया हो। और इसके बाद यहाँ पे कहा गया है कि it is mention the Kashiputra Bhagbhadra, Kashiputra या काशीपुत्र इन्हें कहा जाता था, और भागभद्र इनका वास्तविक नाम था, who was a Shunga ruler, जो कि शुंग वंशीय शासक था, ऐसा इसमें उल्लिखित है। It is located in Vidisha district of Madhya Pradesh. Vidisha को ही वेस्ट नगर उस समय कहा जाता था, और ये विदिशा है कहाँ पे? मध्य प्रदेश में है। यहाँ पे ये लोकेट करता है। इसकी विशेषता क्या है कि ये स्तंभ पर खुदा गया है, मतलब खोदा गया है। गरुड़ स्तंभ जो है उसके ऊपर इसे उत्कीर्ण किया गया है, ये खास बात है। आगे चलते हैं। The ruler of Gupta dynasty donated a maximum number of villages to temple and Brahmins. ब्राह्मणों में इनकी बड़ी आस्था थी और दान पुण्य करने में ये भरोसा करते थे। इसके चलते ये अपने साम्राज्य को कमजोर कर लेते हैं। और गुप्त डायनेस्टी के जो रूलर्स हैं वो डोनेट करने का काम करते हैं, जमीन दान में देने का बहुत बड़ा रिवाज यहाँ से निकलता है। और आप जानते हैं दोस्तों कि अगर राज्य का जो शासक है वो जमीन उपहार स्वरूप दान में देने लगे तो इससे क्या होगा, उसके राज्य की जो संपदा है वो घटने लगेगी और वो जमीनें जो है जिसके पास जाएंगी वो खुद जमींदार बनना शुरू हो जाएगा। और ऐसी कंडीशन में सामंतवादी जो है यहाँ बहुत बढ़ती है। और आप देखेंगे कि गुप्त जो काल है उसका अंत भी ऐसे ही होता है, डिक्लाइनेशन वहां दिखाई देता है, फूट पड़ जाती है, साम्राज्य जो एक रूप में था, एक अखंड भारत था, वो यहाँ खंडित होने लगता है। आगे देखते हैं। Also the income generated from the land of villages used to be given to the honour of the land. आप जानते हैं कि जो लैंड रेवेन्यू होता है वो राज्य की आमदनी का या रा, जो राजा है उसकी आमदनी का एक बड़ा सोर्स होता है। अब यहाँ पर जो लैंड होते थे उनसे जो भी इनकम जनरेट होती थी वो जिस जो ऑनर उसका होता था, मतलब जिसे वो गिफ्ट में दी गई जमीन रहती थी उसकी हो जाती थी। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए आपको पांच बीघा जमीन जो है वो गिफ्ट कर दी गई गुप्त रूलर्स के द्वारा, तो उस पांच बीघा जमीन पर जितनी भी लगान मिलेगी, जितने भी जो रैयत है वो आपके अधीन होगी, जो आपको लगान मिलेगी उसे आप अपने से रख सकते हैं, राजा को देने की कोई आवश्यकता नहीं। ये बातें। और इस वजह से यहाँ गरीबी राज्य में बढ़ने लगती है, राजकोष खाली होने लगता है और जो सामंत हैं वो यहाँ मजबूत होने लगते हैं। लगान वसूलेंगे तो वो खुद अमीर हो जाएंगे, और जब ज़्यादा अमीर हो जाएंगे, ज़्यादा उनके अधीन भूभाग आ जाएंगे, तो उनके अंदर अपनी जो महत्वाकांक्षाएं हैं वो जगेंगी, वो खुद राजा बनना चाहेंगे। तो ऐसे आप देखेंगे कि बाद में बहुत सारे छोटे-छोटे जो किंगडम्स हैं वो यहाँ पे राइज करने लगते हैं। आइए आगे देखते हैं। इसके बाद कहा गया है कि a person who use to cultivate on official land of ruler had to pay a part of car products As tax in Gupta period, मतलब जो पर्सन, मतलब कोई भी व्यक्ति जो है वो अगर किसी जमीन पर खेती कर रहा है और वो जो जमीन है वो कैसी है, ऑफिशियल लैंड है, तो ऐसी कंडीशन में अपनी फसल का जो एक हिस्सा है, निर्धारित भाग होता था प्रोडक्शन का, वो टैक्स के रूप में गुप्त पीरियड में शासक को देना पड़ता था। और ये कितना होता था तो वो दिया हुआ है, यहाँ देख लीजिए, ये सिक्स्थ पोर्शन होता था, यानी छठवां हिस्सा जो प्रोडक्शन है उसका होता था, उतना जो है राजा के हिस्से में चला जाता था। मतलब आप राजकीय जमीन पर खेती कर रहे हैं तो ऐसा आपको करना पड़ेगा। Land revenue is known as Udrang. यहाँ पे उदरंग के नाम से जो लैंड रेवेन्यू था उसको जाना जाता था। इसके अलावा भाग शब्द भी यूज किया जाता था। तो ये दो प्रकार के जो लैंड रेवेन्यू है ये यहाँ उल्लिखित है। ये गुप्त इंस्क्रिप्शन से प्राप्त हुए हैं, यानी जो गुप्त अभिलेख हैं उनसे प्राप्त हुए हैं। अब इसके बाद देख लीजिए द इरिगेशन टैक्स, जो एंशियंट इंडियन टाइम पीरियड था उसमें जो इरिगेशन टैक्स था उसे बिदक भाग के नाम से या उदक भाग के नाम से जानते थे। यह क्या है? यह सिंचाई कर है। राजा के द्वारा किसी तालाब या किसी झील या किसी नदी के द्वारा कैनाल्स निकलवाई जाती थी और उनके द्वारा जो पानी आता था उसको फार्मर्स यूज करते थे अपने कल्टीवेशन के लिए। तो चूंकि वो वाटर का यूज कर रहे हैं तो उसके बदले में राज्य को कुछ पे करना पड़ेगा, क्योंकि उन्होंने कैनाल ब-, कैनाल बनवाने का काम किया है या जो पॉन्ड है या लेक है उसको बनवाने का काम किया है। तो ऐसी कंडीशन में जो टैक्स वसूला जाता था वो बिदक भाग या उदक भाग होता था। हिरण्य जो था ये कैश टैक्स था, मतलब ये नगद कर होता था जो कि नगद रूप में ही चुकाना होता था, और ये मौर्यन पीरियड का है। यहाँ पे टोटल जो एंशियंट डायनेस्टीज हुई हैं उनके बारे में ओवरऑल बताया जा रहा है। तो ये हिरण्य किस समय का है? ये मौर्यन पीरियड का है। इसके बाद आगे देखिए the land tax was called, यहाँ आप देख देख रहे हैं उदरंग इन गुप्त इंस्क्रिप्शन, ये आपने पीछे भी देखा है। इसके बाद उपर्णिका, उपर्णिका क्या था? Was the tax on farmers living on the land, मतलब जो जमीन पर रह रहे किसान थे, मतलब गांव बसाकर घर बनाकर जो भी किसान निवास करते थे, अपना घर बार बनाते थे, तो उसका टैक्स इन्हें एक तरह से देना पड़ता था, वो था उपर्णिका। ये सब चीजें हैं। अब इसके बाद नीचे जो नेक्स्ट पैराग्राफ है उसको देख लीजिए। In Sanskrit plays written during Gupta period, women and Shudra, women और शूद्र दोनों ही spoke in Prakrit language while upper one class person use to Sanskrit to speak. कहने का मतलब यह है कि यहाँ ऊंचा और नीचा दिखाने का प्रयास किया गया है। पहली चीज तो जो वर्ण व्यवस्था थी वो बहुत बुरी तरह से समाज को जकड़ लेती है, समाज में बहुत सारी विसंगतियां उत्पन्न होती हैं। तो इसके चलते जो शूद्र होते थे, जो कि चौथा वर्ण है और इन्हें ब्रह्मा जी के पैर से उत्पन्न हुआ कहा जाता है, ऋग्वेद में कहा गया है, भेदभाव यहाँ क्रिएट किया गया है, उन्हें और महिलाओं को जो संस्कृत भाषा है उसे सीखने की परमिशन भी नहीं थी और न ही वो संस्कृत भाषाएं बोलती थी, बल्कि वो प्राकृत लैंग्वेज जो कि एकदम उस समय की टूटी फूटी जनसाधारण की भाषा होती थी उसको यूज कर सकते थे। मतलब संस्कृत सीखने की भी यहाँ परमिशन नहीं थी। वो बोल क्यों नहीं सकती? शूद्र या जो महिलाएं हों क्या उनके पास ब्रेन नहीं होता? दिमाग तो होता ही है, तो संस्कृत वो सीख सकते हैं, लेकिन संस्कृत सीखने का अधिकार या उसे बोलने का अधिकार इनके पास नहीं था। ये बड़ी बात है। जो अपर वर्ण के लोग थे, यानी ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, वैश्य भी इसमें शामिल थे, तो ये सब जो तीन थे इन्हें जो संस्कृत लैंग्वेज है या कोई भी लैंग्वेज जो है उसको बोलने की खुली छूट थी।
ये सब आपने देखा। Except for Vedic age the situation of women was never good in ancient India. जो वैदिक काल है, मतलब वैदिक काल में जो शुरुआती दौर है, उस समय को अगर छोड़ दिया जाए तो महिलाओं की स्थिति एंशिएंट इंडिया में कहीं भी बेहतर नहीं दिखाई देती। सिर्फ जो वैदिक युग था, एकदम शुरुआत ऋग वैदिक काल था, उस समय महिलाएँ वेद निर्माण में भी भाग लेती हैं, यज्ञ में बराबरी की हिस्सेदार होती हैं, जो डिबेट कंपटीशन उस समय होते हैं उसमें वो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती हैं और जो पुरुष कैंडिडेट होते हैं उन्हें पराजित भी करती हैं, यानी उनका पूरा जो महत्व है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बाद बाद की जितनी भी सिचुएशन है, चाहे वो मौर्यन टाइम पीरियड हो या गुप्त को, गुप्तों का समय हो या बाद वाली दशा तो और बिगड़ जाती है, इसमें महिलाएँ उठकर खड़ी नहीं हो पाती, उन्हें एकदम बेड़ियों में जकड़ दिया जाता है और मध्यकाल में आते आते एकदम घृणित स्थिति में चली जाती हैं। वहाँ सामान की तरह इन्हें यूज किया जाता है। जो एक एक बादशाह होते हैं उनके बड़े बड़े हरम होते थे और हरम में अनेकों स्त्रियां होती थी और बादशाह उनके साथ जिस जिसके साथ एक रात बिताना चाहे उसके साथ बिता सकता था और वो स्त्री जो है वो प्रतिरोध नहीं कर सकती थी। यहाँ पर आप जो स्थिति की भयानकता है उसको समझ सकते हैं। आगे चलते हैं, उसे भी देखना है। यहाँ ये कहा गया है कि in the age of Gupta, Maurya and Chola the evidence of inferior situation of women has been found. मतलब एकदम जो निम्नतर स्थिति है महिलाओं की वो प्राप्त होती है यहाँ से गुप्तों, मौर्यों और चोलों के समय में। The situation of women with man can not be compared in any age. यहाँ पर किसी भी प्रकार से इनका कंपैरिजन पुरुषों के साथ इस युग में, मतलब ये जो कोई भी एज है उसमें नहीं किया जा सकता। मृच्छकटिकम रिटन बाय शूद्रक, शूद्रक नाम के जो ऑथर हैं उनके द्वारा मृच्छकटिकम को लिखा गया है। Tells about the change in society and administration system during Gupta period. ये जो मृच्छकटिकम है इससे हमें गुप्त पीरियड में जो सोसाइटी में तेजी से चेंजेस आ रहे थे, सोसाइटी का जो स्ट्रक्चर था वो विलेज वाला हो रहा था, पहले जो सिटी और टाउन की व्यवस्था थी वो यहाँ समाप्त हो रही थी और समाज में जो परिवर्तन आ रहे थे उसका ब्यौरा यहाँ से प्राप्त होता है। याद रखिएगा कि मृच्छकटिकम जो है उससे गुप्तकालीन सूचनाएँ प्राप्त होती हैं और इसको लिखने वाले जो ऑथर है उनका क्या नाम है, उनका नाम है शूद्रक। यहाँ आप इनका नाम भी देख रहे हैं, इससे प्रश्न बन सकता है। This text deal with love story of Charudatta, जिसे कि कारुदत्ता भी कहा जाता है। ये चारुदत्त है और ये रिच मर्चेंट था और उसके बाद इसकी जो लव स्टोरी थी वो किसके साथ है, तो वसंत सेना। वसंत सेना डॉटर थी एक कोर्टिसियन की। इस प्रकार से दोनों के बीच में जो लव स्टोरी है उसका इसमें वर्णन किया गया है, लेकिन लव स्टोरी होने के बावजूद तत्कालीन समाज की बहुत अच्छी जानकारी इससे प्राप्त होती है। अब आगे चलते हैं। The rule of Gupta empire was monarchical. इनका जो रूल था यानी शासन था वो राजतंत्रीय था। Unlike other rulers the Gupta rulers believe in the believe in their divine origin. मतलब ये अपने दैवीय स्रोत को स्वीकार करते थे। गुप्त शासकों का ऐसा मानना था कि ईश्वर की ओर से इन्हें आज्ञा प्राप्त हुई है कि ये राज्य करने के लिए बने हुए हैं, मतलब ये अपने आप को ईश्वर का प्रतिनिधि, रिप्रेजेंटेटिव मानते थे और डिवाइन ओरिजिन पे बिलीव करते थे।
अब इसके बाद इसमें कुछ चीजें और हैं। The Gupta ruler expanded the tradition of donation of land. इन्होंने लैंड के डोनेशन का जो ट्रेडिशन है उसको काफी ज्यादा फैलाने का काम किया। The nature of Gupta administration was not centralise and conservative. यहाँ पर इनका जो एडमिनिस्ट्रेट, एडमिनिस्ट्रेशन का प्रोसेस था या स्ट्रक्चर था वो सेंट्रलाइज नहीं था, ये सबसे बड़ी कमी है। केंद्रीकृत प्रशासन जो कि मौर्य साम्राज्य में आप लगातार देखते आ रहे हैं वो यहाँ पर नहीं दिखाई देता है और इसी वजह से राज्य धीरे-धीरे कमजोर पड़ने लगता है और बाहरी हमले भी लगातार हो रहे हैं, जैसे हूणों का आक्रमण हो रहा है तो बाहर से हमले तो पहले भी होते हैं, अगर आप अंदर से मजबूत हैं तो बाहर की जो बीमारियां हैं वो आपके ऊपर असर नहीं करेंगी। जैसे आजकल कोरोना वायरस फैला हुआ है तो लोग क्या कर रहे हैं, अब बचने का कोई तरीका नहीं है, वैक्सीन जब आएगी तब आएगी और कितने लोगों को मिलेगी ये भी नहीं पता है, ये असलियत है, रियलिटी है। और ऐसे में कंडीशन यही है कि अगर आप अपनी इम्यूनिटी को मजबूत करके रख रहे हैं तो आप उस वायरस से लड़ भी लेंगे और जीत भी जाएंगे। अगर आपकी इम्यूनिटी कमजोर है तो मरेंगे, स्वाभाविक बात है। वही चीज़ यहाँ भी है, जो राज्य होता है उसके अंदर की अगर शक्ति मजबूत है, अंदर से वो काफ़ी सबल है, तो बाहर से कुछ भी हमला हो उसको झेल लेगा, उस पर कोई, कोई खास असर नहीं पड़ेगा। वही चीज़ यहाँ गुप्तों के साथ होती है, बाहर से हूण या जो बाहरी जातियां हैं वो आक्रमण करती हैं और इनके अंदर की ताकत कमजोर हो गई रहती है, इसके चलते ये उसके शिकार हो जाते हैं। तो आइए आगे देखते हैं। तो ये कंजर्वेटिव और जो सेंट्रलाइज प्रोसेस है वो इनके एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं पाया जाता है। The Gupta king was the king of many small kings. मतलब छोटे-छोटे सामंत, यहाँ जो स्मॉल किंग्स शब्द आप देख रहे हैं ना, ये असल में सामंत होते थे। पहले इन्हें जमीन गिफ्ट में दी जाती थी और धीरे-धीरे करते करते इतनी जमीन इनके पास हो जाती थी कि ये जमींदार बन जाते थे और जमींदार बन के उस पूरी जो रियासत होती थी, छोटा सा क्षेत्र होता था, उस पर राज करते थे। और अब राजा को खुश करने के लिए, जो मुख्य राजा होता था महाराजा धीराज, उसको खुश करने के लिए कुछ टैक्स और चढ़ावा भेजते रहते थे। इससे वो महाराजा धीराज भी संतुष्ट रहते थे कि भले वो अपना प्रशासन वहां संभाल रहे हैं, और ये सब भी संतुष्ट रहते थे। तो इस प्रकार से छोटे-छोटे सामंतों का एक बड़ा राजा होता था, इस प्रकार की व्यवस्था यहाँ दिखाई देती है। The feudal and provincial ruler experience absolute independent in their respective areas. मतलब जो ये क्षेत्रीय रूलर्स होते थे जिनके बारे में अभी चर्चा हो रही है, ये अपने आप को काफी स्वतंत्र मानते थे और अनुभव भी करते थे। इनकी आजादी थी, ये कुछ भी कर सकते थे, अपनी जनता के साथ चाहे जैसा बर्ताव करें, वहां पे महाराजा धीराज जो है वो कोई हस्तक्षेप नहीं करता था। तो इस प्रकार का ये अपने एरिया में रूल करते थे, मतलब वहां एक सम्राट की तरह ये बिहेव करते थे। ये चीजें। The divine origin theory of kingship was popular. वही चीज आपने पीछे देखी है कि यहाँ दैवीय उत्पत्ति का जो सिद्धांत है राजा या राजसी परंपरा में, वो पॉपुलर होता है। The throne of the king was heredity, hereditary but lack the firm practice of primogeniture. मतलब यहाँ पर कहने का तात्पर्य यह है कि जो उत्तराधिकार वाली व्यवस्था थी वो तो चलती ही है, जैसे राजा है तो राजा का बेटा जो है वो अगला राजा बनेगा, ये तय होता था। यहाँ योग्यता के आधार पर चुनाव नहीं होता था। जैसे आपने पीछे रामगुप्त और जो चंद्रगुप्त द्वितीय है उनके बारे में देखा, रामगुप्त जो है वो रूलर बन जाता है जबकि उसके अंदर एक भी काबिलियत नहीं रहती है। वो इतना कायर होता है कि अपनी पत्नी को ही ले जाकर दुश्मन को सौंप देता है कि लो इसे पकड़ो संभालो और हमें छोड़ो, इस प्रकार से। अब यहाँ चंद्रगुप्त जो है ये फ़ायदा उठाता है और तत्काल जाता है, जो ध्रुव देवी है उसे मुक्त करवाता है और अपने भाई की हत्या करके शासन प्राप्त कर लेता है। विक्रमादित्य की बात की जा रही है। तो यहाँ पर उस प्रकार की व्यवस्था थी कि मतलब राजा का बेटा जो है वो राजा बन सकता है, लेकिन बड़े भाई को जो एल्डर ब्रदर होता था उसी को प्रेफरेंस दी जाएगी, ऐसा नहीं था। यहाँ पर उसका लैक था, जो सत्ता हासिल कर ले उसका राज्य हो जाता था, इस प्रकार से होता था। अब इसके बाद ये कहा गया है कि Gupta administration was federal in nature and was based on decentralisation system. ये सब आप देख ही चुके हैं कि डिसेंट्रलाइजेशन यहाँ पर हो चुका था, विकेंद्रीकरण हो चुका था, सत्ता का विकेंद्रीकरण करण वाला जो सिद्धांत है वो यहाँ आपको दिखाई देता है। The provincial authorities were highly privileges, इस प्रकार की चीजें जो है वो दिखाई देती हैं। मतलब प्रोविंशियल जो अथॉरिटी है वो यहाँ पर अपने आप में निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र होती है, उनके ऊपर राजा का कोई खास दबाव नहीं रह जाता है। और ऐसी स्थितियां जब पैदा होती हैं तो राज्य कमजोर होता है। ये स्थितियां आप लगातार देखेंगे भी। The king was the head of judicial system but his authority to make law was limited. राजा जो था ये जुडिशियल सिस्टम का हेड होता था, यानी न्याय विभाग का ही मुखिया होता था, लेकिन इसके जो लॉ मेकिंग की अथॉरिटी थी वो सीमित हो गई थी। पहले की तरह से ये मनमाने तरीके से नियम कायदे अपने हिसाब से जो रूल्स हैं वो नहीं बना सकता था। वहां पर इसे अपने सामंतों के साथ जो छोटे-छोटे किंग्स होते थे जिन, जिनको ये अपने अधीन रखता था, उनकी सलाह पर काम करना पड़ता था, क्योंकि अगर ये अपनी मर्जी से कानून बना देता तो वो जो छोटे-छोटे राजा हैं वो विद्रोह कर देते, यहाँ पर रिवॉल्ट हो जाता और उसका फिर सामना राजा को करना पड़ता। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ उसकी जो पावर्स हैं वो लिमिटेड हो जाती हैं। The main task of the king was to protect the public and the state, maintain the one system and protect the religion. अब देख लीजिए यहाँ पर राजा का काम क्या बच जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य के समय में साम्राज्य विस्तार एक मुख्य उद्देश्य होता था और उसके बाद प्रशासन को एकदम कस कर रखना ये दूसरा पर्पज होता था। राजा के जिम्मे यही दो काम होते थे। लेकिन यहाँ पर राजा क्या है, वो एक धर्माचार्य बनकर रह गया है बस, और उसकी कोई हैसियत नहीं है। ये सब तो बाहरी चीजें हैं कि protect the public and the state, उसके जिम्मे जो पब्लिक है और जो स्टेट है उसकी सुरक्षा का दायित्व होता था, लेकिन असल में सुरक्षा कौन करते थे, वो सामंत जो होते थे वही करते थे। जैसे जैसे गुप्त काल का अंत आता है वैसे वैसे इन चीजों को हम देखते हैं। और मुख्य रूप से राजा का काम होता था कि वर्ण सिस्टम जो एकदम कड़ाई से यहाँ पर पालन करवाया जा रहा है वो टूटने न पाए, मतलब जो उच्च वर्ग है उसका वर्चस्व कम न होने पाए और निम्न वर्ग जो है इनके हिसाब से जो निम्न वर्ग है वो कहीं सिर न उठा ले, इस बात का ध्यान राजा रखे। ये असंतोष फैलाने वाली चीजें यहाँ पर व्याप्त थी। और इसके अलावा जो रिलीजन है, धर्म है, उसकी रक्षा करें। तो ये सब बातें हैं, मतलब जो साइड वाली चीजें हैं या राज्य के हिसाब से फिजूल की बातें हैं, उसकी ओर राजा का ध्यान ज्यादा रहता था और राज्य की सीमाओं को सुरक्षित करने का काम ये सब कोई और देखता था, जो तत्कालीन जमींदार होते थे वो देखते थे। ये सब बातें।
अब देख लीजिए central administration and provincial administration जो था उसके बारे में। किंग सबसे पहले राजा, तो he did not have full authority to legislate but he was still the highest officer of administration, executive, judiciary and he was also the military head. राजा के पास अधिकार अब बहुत कम रह गए थे, नाम मात्र के अधिकार रह गए थे। मतलब ऐसा नहीं था कि राजा की महिमा एकदम से गिर गई थी, लेकिन जो पहले की तरह पावर्स थी कि मनमानी एकदम निरंकुश वाला जो शासन है वो कर सकता है, तो ऐसा ये नहीं था। राजा के पास सारे अधिकार थे। यहाँ आप देख लीजिए कि वो हाईएस्ट ऑफिसर होता था एडमिनिस्ट्रेशन का, प्रशासन का, उसके अलावा एग्जीक्यूटिव होता था जुडिशरी का, और इसके अलावा मिलिट्री का भी हेड होता था। ये सब जितनी भी चीजें हैं वो इसके पास होती थी, लेकिन अपना कोई भी फैसला ये एकदम से अपने मन से नहीं सुना सकता था। कोई भी निर्णय लेने से पहले जितने भी इसके सामंत होते थे, जितने भी इसके अधीन राजा होते थे, उनसे ये सलाह करता था और उसके बाद जो एक राय बनती थी, एक मत बनता था, उसके आधार पर फैसला दिया जाता था। राजा की मर्जी से नहीं होता था। ये बातें। इसके बाद जो अगला है वो है कंट्री या नेशन, यानी राष्ट्र की बात की जा रही है। It was the largest unit of administration. यहाँ पर हम प्रशासन के अलग-अलग अंगों को देख रहे हैं, जिसमें सबसे पहला था राजा। अब इसके बाद जो दूसरे नंबर पर सबसे महत्वपूर्ण चीज है वो है देश। अब it was the largest unit of administration, मतलब ये प्रशासन की सबसे बड़ी यूनिट होती थी। Its ruler was known as Gop. इसे गोप्त या गुप्त कहा जाता था, मतलब ये गोप कहे जाते थे। Each country was divided into many bhuktis. यहाँ पर जो कंट्री होती थी उन्हें भुक्तियों में बांटा गया था। जैसे प्रोविंसेस होते हैं वैसे ही यहाँ पर भुक्तियां बटी हुई थी। जो भुक्ति होती थी वो प्रोविंस के तौर पे यहाँ दिखाई जा रही है, देख लीजिए। जो कंट्री होती थी वो क्या है, ये सबसे बड़ा हिस्सा होती थी एडमिनिस्ट्रेशन का, सबसे बड़ी इकाई होती थी। उससे छोटे जो हिस्से होते थे वो भुक्ति कहलाते थे, ये प्रदेश टाइप के होते थे। हियर कुमारा मात्य, कुमारा मात्य जो है एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होता था, इसे अपॉइंट किया जाता था। There use to be an officer name Uparika. ये जो उप, उपरिका या उपारिका नाम का ऑफिसर है वो यहाँ पे अपॉइंट किया जाता था। Each of the provinces was divided in into several district. अब ये जो प्रोविंसेस थे, जैसे आज के समय में प्रदेश में जिले होते हैं, मंडल होते हैं, वैसे ही उस समय भी इन्हें डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड किया जाता था। तो आगे जो अगला क्रम आप देखेंगे वो डिस्ट्रिक्ट्स का है। इट्स हाईएस्ट ऑफिशियल्स वाज विषयपति या विषयपति। ये विषपति या विषयपति के नाम से जाना जाता था। ये यहाँ का एडमिनिस्ट्रेटर होता था, मतलब सबसे हेड होता था। There was, there were certain officer appointed to assist Vishayapati. अब यहाँ पर विषयपति को सपोर्ट करने के लिए, उनका सहयोग करने के लिए बहुत सारे इनके असिस्टेंट होते थे, जैसे कि श्रेष्ठी इसमें है, इसके अलावा कुलिक है। इस प्रकार के जो ऑफिसर्स होते थे ये इसके अंडर में काम करते थे। जैसे जिले में सबसे जो मुख्य प्रशासन का केंद्र होता है वो कौन होता है? डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है, यानी जिलाधिकारी होता है। अब उसके अधीन बहुत सारे छोटे-छोटे ऑफिसर होते हैं, तो उसको मतलब निर्देश देने का काम जो है वो डीएम करता है, और उसको जितने भी निर्देश मतलब अन्य छोटे ऑफिसर्स को दिए जाते हैं उसको क्रियान्वित करने का काम फिर बाकी जो और छोटे कर्मचारी हैं उनके जिम्मे आता है।
इस प्रकार की स्थितियां पाई जाती हैं। तो यहाँ जो श्रेष्ठी और कुलिक हैं ये नीचे वाले ऑफिसर हैं और सबसे बड़ा ऑफिसर जो है वो विषयपति है। इसकी हैसियत यही जिलाधिकारी जैसी होती थी। Each of the subject was divided into several vidhis. यहाँ पर जो विधियां हैं उनमें इसे डिवाइड किया जाता था। अब जो विधि होती थी ये असल में क्या है, वर्तमान में जो तहसील आप देखते हैं उस रूप में ये उस समय व्याप्त थी। और उसके बाद पैठ, पैठ होते थे, इन्हें पेठ लिखा हुआ है तो ये पैठ होते थे। पैठ क्या है, it was a smaller unit than vidhi. अब ये तहसीलों से भी छोटी इकाई होते थे। तो इस प्रकार से अब हम नीचे की ओर बढ़ रहे हैं। सबसे बड़े वाले नेशन यानी कंट्री को हमने देखा और उससे भी ऊपर सम्राट होता था। और उसी क्रम में प्रोविंस को हमने देखा जो कि भुक्तियों के नाम से जाना जाता था। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट को देख चुके हैं, डिस्ट्रिक्ट के अंदर तहसीलें होती थी, जैसे जिले के अंदर तहसीलें अभी भी होती हैं। और उसके बाद पैठ होते थे, ये विधि से छोटे होते थे और ये यूनियन के तौर पे होते थे, मतलब ये संघ होते थे किसका, बहुत सारे विलेजेस का। और उसके बाद सबसे छोटी और अंतिम इकाई जो थी वो गांव थी, विलेज थी। Its head were known as महत्तर। यहाँ पर जो महत्तर शब्द इस्तेमाल किया गया है इस पर कई बार क्वेश्चन बन चुका है, इस शब्द को याद रखिएगा। ये असल में क्या था, मुखिया था, जैसे ग्राम प्रधान होते हैं वैसी ही इसकी हैसियत थी। ये विलेज के जो एडमिनिस्ट्रेशन था उसको देखने का काम करता था। इतना हमने देखा। अब इसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर जो गुप्त एम्पायर के थे उनको देख लेते हैं। यहाँ तक तो हमने यूनिट्स को देखा है, जो ऑफिसर्स यहाँ काम करते थे उसमें सबसे पहला है अटॉर्नी जनरल। अटॉर्नी जनरल को महाबलाधिकृत कहा जाता था, इसका तत्कालिक नाम यही था, और ये कमांडर इन चीफ होता था। इसके बाद अग्रहारिका शब्द इस्तेमाल किया गया है, तो ये क्या था, ये सब ऑफिसर्स के नाम है। ये head of the department of donation, दान विभाग का हेड होता था। उस समय डोनेशन बहुत ज्यादा दिया जाता था। आपने पीछे देखा है कि जमीनें और बहुत सारी संपदा जो है वो ब्राह्मणों और रिलीजियस पर्पज से डोनेशन के तौर पे दी जाती थी। तो वो सब देख रेख करने का काम जो था वो अग्रहारिक या अग्रहारिका का होता था। इसके बाद जो अगला है वो यहाँ पे महादंड नायक है। तो महादंड नायक जो व्यक्ति होता था ये जज के तौर पे यहाँ विराजमान होता था, मतलब ये न्यायाधीश होता था, दंड देने या दंड निर्धारण का काम करता था। इसके बाद जो अगला है वो यहाँ आप देख रहे हैं भंडारगार अधिकृत। ये जो था ये भंडार का मुखिया होता था। अब भंडार का मतलब ये राशन का भंडार नहीं है, ये संपदा का भंडार है। तो ये ट्रेजरी ऑफिसर के तौर पे काम करता था। इसके बाद जो अगला है वो दंडपाशिक है। तो दंडपाशिक जो था ये पांचवें नंबर पर आप देख रहे हैं। दंडपाशिक जो था ये सुप्रीम ऑफिसर होता था पुलिस डिपार्टमेंट का, यानी पुलिस डिपार्टमेंट का जो सबसे सर्वोच्च यहाँ पे ऑफिसर है, अफसर है, वो इस नाम से यानी दंडपाशिक के नाम से जाना जाता था। इसके बाद जो अगला है वो है संधि विग्राहक। संधि विग्राहक जो था ये फॉरेन मिनिस्टर होता था, मतलब विदेशी मामले इसके जिम्मे होते थे और वार और ट्रीटी वाला जो जिम्मा है उसको देखने का काम ये करता था। मतलब भारत या जो गुप्त साम्राज्य है, भारत शब्द यहाँ उल्लिखित करना सही नहीं होगा क्योंकि पूरा भारत इसमें नहीं आता, तो गुप्त डायनेस्टी के चारों ओर जो बाहर की सीमा रेखाएँ हैं, उससे बाहर के जो राज्य हैं, उसके साथ इनके संबंध कैसे हैं, उसकी देखरेख का काम ये जो संधि विग्राहक था उसका होता था। इसके बाद जो अगला है वो है विनय स्थिति। तो विनय स्थिति जो था ये head of education and religious affair होता था, मतलब धर्म और शिक्षा से जुड़े हुए मामले इसके जिम्मे होते थे। इसके बाद जो अगला है वो महाछपटलिक है। तो महाछपटलिक क्या था? ये सुप्रीम ऑफिसर होता था अकाउंट डिपार्टमेंट का। अकाउंट डिपार्टमेंट पूरी तरह से इसके कंट्रोल में होता था। इसके बाद जो अगला है वो कौन सा है? तो ये चोर रोधनिका के नाम से जाना जाता था। यहाँ पर जो शब्द है इसको याद रखिएगा, चोर रोधनिका या चोर, चोर शब्द जो है संस्कृत का है, उसी को हम लोग हिंदी में चोर कहते हैं, थीफ। तो ये चोर को रोधने का मतलब उसे रोकने का काम करता था, यानी ये इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट का हेड होता था, मतलब ये खुफिया जानकारी अपने पास रखता था और चोरी जितने लोग करते थे उन्हें तलाशने का काम करवाता था, ढूंढवाने का काम करता था। यानी यहाँ गुप्तचरों का जो संदर्भ है वो जुड़ा हुआ है। इस प्रकार के जो ऑफिसर्स हैं, कुल मिलाकर इनकी संख्या यहाँ नौ है, जो कि मुख्य है। इसके अलावा छोटे-छोटे बहुत सारे होते थे, इन्हें हम देख रहे हैं। कुछ और बातें गुप्त एम्पायर के बारे में, तो यहाँ ये कहा गया है कि जो चेस का गेम है यानी शतरंज का खेल है, वो गुप्त पीरियड के समय में ही भारत में ओरिजिनेट होता है, गुप्तों के समय में ही भारत में प्रवेश करता है, नोन एज चतुरंग, और उस समय इसे चतुरंग के नाम से जानते थे। चेस का जो गेम है ये बहुत ही दिमाग वाला होता है। यहाँ पर अगर दिमागी रूप से सक्षम दो लोग आमने सामने बैठे हुए हैं तो ये खेल बहुत जल्दी समाप्त नहीं होता। इस खेल की जो सीमाएं हैं वो बहुत दूर तक चली जा सकती हैं। प्रेमचंद की एक स्टोरी है शतरंज के खिलाड़ी, उसको कभी पढ़िएगा। उसमें दो शतरंज के जो माहिर खिलाड़ी होते हैं वो आपस में खेलते हैं, दोनों ही मित्र रहते हैं, और शतरंज खेलने का ऐसा नशा उनके ऊपर सवार हो जाता है कि वो चेस खेलने के लिए एकांत स्थान खोजते हैं और जंगल में जाके एकदम एक जो खंडहर होता है वहां पर वो अपना बिसात बिछा के और राजा रानी और जितने उनके सवार हैं वो सजा के अपना खेलना शुरू कर देते हैं, और वहीं पर उनके बीच में झगड़ा होता है और झगड़ा होकर तलवारबाजी की नौबत आ जाती है, तलवारबाजियां होती हैं और दोनों ही वहां मरकर गिर जाते हैं। इस प्रकार की स्थितियां पैदा होती हैं। तो शतरंज का जो खेल है ये जल्दी खत्म होने वाला खेल नहीं होता, बहुत ही दिमाग का यूज इसमें किया जाता है। अगर कोई बुद्धिमान खिलाड़ी है या माहिर खिलाड़ी है, यहाँ बुद्धिमान शब्द नहीं कहना सही रहेगा, इसमें कुशल है, उसकी स्किल अच्छी है, तो वो अच्छा खासा इसमें खेल सकता है। तो ये शुरू भारत में ही हुआ था और it reach to Iran and Iraq, Europe from India. मतलब यहाँ से देख लीजिए ये ईरान और इराक में पहुंचता है, माफ कीजिएगा ईरान में पहुंचता है और उसके बाद फिर यूरोप में पहुंचता है। तो भारत से ये अलग-अलग देशों में प्रवेश करता है, अलग-अलग जो महाद्वीप है वहां एंटर करता है। इसके बाद प्रवर सेन के बारे में कहा गया है, Pravarasena first 275 to 335 AD, the founder of Vakataka dynasty. ये जो प्रवर सेन प्रथम है ये वाकाटक डायनेस्टी का फाउंडर माना जाता है। समय यहाँ दिया हुआ है, उसको याद रखिएगा। Was the first Vakataka ruler who called himself Samrat. और ये वाकाटक रूलर्स जितने भी हुए हैं, शासक हुए हैं, उनमें सबसे पहला था जिसने खुद को सम्राट कहा। Vakataka ruler Pravarasena first conducted four Ashwamedha Yajna, और इसने चार अश्वमेध यज्ञों का आयोजन करवाया।
इतने सारे अश्वमेध यज्ञ करने का मतलब ये है कि ये काफी ज्यादा पावरफुल रहा होगा, स्ट्रांग रहा होगा। Along with this he also made many Vedic sacrifice, मतलब बहुत सारी जो वैदिक बलियाँ हैं, बलिदान है, वो भी इसने करवाए। इस प्रकार की चीजें ये करवाता है अपनी महत्ता बढ़ाने के लिए। एम्परर प्रवरसेन सेकेंड, यहाँ पर तो ये प्रवरसेन फर्स्ट की बात हो रही है, ये सब वाकाटक डायनेस्टी के बारे में चर्चा हो रही है। तो जो एम्परर था Pravarasena second of same dynasty, यानी वाकाटक डायनेस्टी के बारे में कहा जा रहा है, वाज इंटरेस्टेड इन लिटरेचर, उसकी साहित्य में गहरी रुचि थी, लिटरेचर में वो काफी ज्यादा आसक्त था। ही कंपोज, यहाँ आप देख लीजिए, ही कंपोज अ ट्रीटीज, यहाँ उसको नाम दिया गया है, तो नाम क्या है, सेतुबंध। ये सेतुबंध नाम की जो रचना है उसको ये कंपोज करता है, लिखने का काम करता है। ये हमने देखा। तो यहाँ प्रवरसेन फर्स्ट और प्रवरसेन सेकंड के बारे में इंफॉर्मेशन है। जहाँ प्रवरसेन फर्स्ट जो था ये लड़ाकू योद्धा था, पराक्रमी था, वहीं जो प्रवरसेन सेकंड है वो साहित्यिक रुचि वाला था, मतलब इसके अंदर राजा वाली क्वालिटी कम और एक साहित्यकार की जो क्वालिटीज है वो ज्यादा थी। इसके बाद Hindu philosophy refer to a group of darshan, जो दर्शन है, माफ कीजिएगा, दर्शन है हिंदू फिलोसफी में, उनकी संख्या यहाँ पर कुल कितनी है, षट दर्शन कहा जाता है। और षट दर्शन के अलावा और भी बहुत सारे दर्शन है, कुछ जो है वो वैदिक है और कुछ जो है वो नास्तिकवादी दर्शन है। तो जो वैदिक दर्शन है उनकी संख्या टोटल छह ही है। यहाँ पर कुछ का नाम दिया है जैसे फिलोसफीज है, इसके अलावा वर्ल्ड व्यू है और टीचिंग्स है। That emerge in ancient India, ये सब जो है ये प्राचीन काल से इमर्ज करती है यानी संबंध रखती है। The main stream Hindu philosophy include six systems, मतलब इसमें छह सिस्टम्स पाए जाते हैं जिन्हें कि षट दर्शन के नाम से संबोधित किया जाता है, अभी आपने सुना भी है। अब इसमें कौन कौन से हैं, तो सांख्य है, योग है, इसके अलावा न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत, इस प्रकार के जो दर्शन है इनके नाम यहाँ गिने जाते हैं। सांख्य दर्शन के बारे में ये कहा गया है कि is one of the most ancient philosophical school of India. ये भारत का जो दार्शनिक क्षेत्र है, मतलब prachin bharat का जो दार्शनिक एरिया है, उसमें सबसे ज्यादा ये प्रामाणिक माना जाता है या मुख्य माना जाता है। मतलब सांख्य दर्शन ये सबसे पुरातन माना जाता है और इसकी महत्ता भी काफी ज्यादा है। Maharshi Kapil is known as the Acharya of Sankhya Darshan, और महर्षि कपिल के द्वारा ही सांख्य दर्शन को प्रोड्यूस भी किया गया था, देने वाले यही थे। ही कंपोज सांख्य सूत्र एंड तत्व समास, तत्व समास और सांख्य सूत्र की कंपोजिशन इन्होंने की थी। Sankhya philosophy accept the theory of rebirth और ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ द सोल। सांख्य दर्शन का जो बेस है, इसके जो विचार है वो जानना आवश्यक है, क्योंकि जो फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं होते हैं वहां पे इस प्रकार के जो वैचारिक प्रश्न हैं वो आ जाते हैं। फैक्ट अब कम पूछे जाते हैं और इस प्रकार की जो गहराइयां हैं वो ज्यादा आती हैं। तो देख लीजिए, जो सांख्य दर्शन है उसका विश्वास किसमें है, इसका विश्वास है रीबर्थ में, पुनर्जन्म में। इसका ये मानना है कि आत्मा जो है वो एक शरीर को छोड़कर दूसरे शरीर में प्रवेश करती है। जब एक शरीर बुढ़ा हो जाता है, पुराना हो जाता है, किसी काम का नहीं रहता, तो आत्मा उसको छोड़कर निकल जाती है, यानी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, और फिर वही आत्मा, जीवात्मा जो है वो किसी स्त्री के गर्भ में प्रवेश करती है और एक नए बालक के रूप में जन्म लेती है। इस प्रकार की जो विधियाँ हैं वो यहाँ दिखाई गई हैं। अब इसके बाद आगे चलते हैं। ये चीज़ें आपको भगवत गीता में भी दिखाई देंगी, वहाँ भी दार्शनिक बातें बताई गई हैं। अर्जुन को प्रेरित करने का प्रयास भगवान श्री कृष्ण ने किया है। तो वहाँ ये कहा गया है कि जिस प्रकार से मनुष्य कपड़े, वस्त्र बदलता है, उसी प्रकार से आत्मा जो है वो शरीर बदलती है। आत्मा जो है वो अनश्वर है, उसे नष्ट नहीं किया जा सकता। इसके बाद ये कहा गया है कि nescience is the cause of sorrow and self enlightenment by knowledge in the solution of liberation from them. जो अज्ञान है वो यहाँ पर दुख का कारण है। अज्ञानता जो है ये सबसे बड़ा दुख है। अगर आप किसी भी चीज, किसी भी चीज के बारे में सही जानकारी नहीं रखते हैं तो आप विपत्तियों को आमंत्रित करते हैं। और जो सेल्फ एनलाइटमेंट है यानी आत्मज्ञान है, आत्मप्रज्ञा है, वो असल में पूरा सॉल्यूशन है, आपकी हर समस्याओं का सॉल्यूशन है, वो आपको लिबरेशन देगी, इन सबसे मुक्ति देगी। इसके बाद Sankhya held that it is the self knowledge that lead to liberation and not any exterior influence और एजेंट। जो सांख्य दर्शन है उसमें एक बात बहुत अच्छी कही गई है कि जो सेल्फ नॉलेज है, आत्मज्ञान है, अपने आप को समझना है, वो यहाँ पर लिबरेशन को लीड करता है। यानी जिसने अपने आप को जान लिया, खुद को जान लिया, वो सेल्फ लिबरेट हो गया, यानी वो स्वतंत्र हो गया, फिर उसको कोई बांध कर नहीं रख सकता। और उसके अलावा कोई भी एक्सटीरियर जो इन्फ्लुएंस है या कोई भी जो बाहरी एजेंट है, तथाकथित धर्माचार्य है, वो ऐसा नहीं करवा सकते। मतलब आप किसी गुरु, गुरु की शरण में चले जाइए और उससे कहिए कि गुरु जी हमें मुक्ति दिलवा दीजिए, तो ऐसा नहीं हो सकता। वो प्रयास आपको खुद करना पड़ेगा। और यही कहने वाला सांख्य दर्शन था। तो ये अच्छी चीजें हैं, इससे हमें बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है। इसके बाद महर्षि पतंजलि के बारे में देख लीजिए। आप शक्तिमान सीरियल देखते रहे होंगे, ये नब्बे के दशक में आता था, उस समय उसका टेलीकास्ट होता था, अब रिपीट टेलीकास्ट हो रहा है तो फिर से देख लीजिएगा। तो शक्तिमान में क्या मूल चीज दिखाई गई है कि एक मनुष्य है, साधारण आदमी है, और वो अपनी शक्तियों को जान लेता है। शरीर के अंदर छिपी हुई जो रहस्यमयी शक्तियां हैं, कुंडलिनी जो शक्ति होती है, वो सारी जि-, जितनी भी पावर्स होती हैं उनका सेंटर पॉइंट होती है। तो वह आत्मज्ञान प्राप्त कर लेता है और आत्मज्ञान प्राप्त करके वो शक्तिमान बन जाता है। तो उसमें कुछ फैंटेसी डाली गई है कि वो किरणें छोड़ता है और गोल गोल घूमता है, लेकिन असलियत क्या है कि कुंडलिनी होती है। ये हमारे वेद और हमारा दर्शन मानता है, और जो इसे जागृत कर लेता है फिर वो किसी दुख के बंधन में नहीं पड़ता है, किसी भी सांसारिक मोह माया से मुक्त हो जाता है, उसे फिर कोई दुख होगा ही नहीं, वो आनंद में डूबा हुआ होगा और सब कुछ उसके लिए सुलभ होगा। ये चीज है। अब देखिए, Maharshi Patanjali is known as founder of Yoga Darshan. Maharshi Patanjali को योग दर्शन का फाउंडर कहा जाता है। देखिए, योग को भी एक दर्शन कहा गया है क्योंकि इसमें भी फिलॉसफी है। योग में बिना फिलॉसफी को ऐड किए आप काम कर ही नहीं सकते। जैसे आप मेडिटेशन करते हैं तो वो क्या है, वो फिलॉसफी का ही तो हिस्सा है, वो कोई शारीरिक कसरत नहीं है। आप योग को एक्सरसाइज नहीं कह सकते, एक्सरसाइज अलग चीज है। एक्सरसाइज आप जिम में करते हैं, लेकिन योग जो है वो शांत वातावरण में अकेले होता है। आगे देखते हैं, the history of yoga in Indian tradition is very old. और भारतीय परंपरा में जो योग का इतिहास है वो काफी पुराना है। ऐसा नहीं है कि बाबा रामदेव ने इसका आविष्कार किया है। इसका आविष्कार करने वाले कौन थे? देखिए, आविष्कार उन्होंने नहीं किया था, उन्होंने भी नहीं किया था, महर्षि पतंजलि ने सिर्फ उसे प्रमोट किया।
उससे पहले से योग दर्शन जो है यहाँ व्याप्त था। लोग उसका परिचय नहीं जानते थे, उसको करते थे लेकिन उसके बारे में जानते नहीं थे। उसे लोगों को बताने का, उसका महत्व बताने का और उसे एक सुगठित रूप में ले आने का जो काम है वो पतंजलि करते हैं। अब इसके बाद महाभारत, यहाँ आप कुछ ग्रंथों के नाम देख रहे हैं तो देख लीजिए। यहाँ ये कहा गया है कि the description about yoga is found in Upanishad. योग का जो उल्लेख है, विवरण है, वो हमें कहाँ कहाँ से मिलता है? पहली चीज तो उपनिषदों से मिलता है, महाभारत से प्राप्त होता है। भगवत गीता में योग की बहुत महिमा बताई गई है। मनुष्य को कर्म की ओर प्रेरित करने वाला योग ही है और कर्म योग जो है उसमें सबसे विशेष होता है। कर्म योग का मतलब यह है कि आप निष्काम भाव से कर्म कर रहे हैं। कर्म भी एक प्रकार का योग है। जैसे आप परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, civil services की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपके दिमाग में लगातार चल रहा है कि बस परीक्षा पास किए नहीं कि एक गाड़ी मिल जाएगी, बढ़िया बंगला मिल जाएगा, लबासना में चले जाएंगे, मसूरी की सैर करेंगे, इस तरह के भाव आपके दिमाग में घूम रहे हैं। मतलब आप फल पर ध्यान दे रहे हैं, तो क्या होगा, प्री भी नहीं निकलेगा या मेंस में अटक जाएंगे या लटके रहेंगे वैसे ही, परीक्षा क्लियर नहीं होगी। देखिए, मोटिवेशन एक अलग चीज होती है और लालच दूसरी चीज होती है। आप जब निष्काम होकर काम करेंगे, मतलब एकदम से वो सब छोड़ करके परिणाम क्या आएगा और किस तरह से हमारा रैंक रैंक निर्धारित होगी, लिस्ट में नाम होगा, हम क्या करेंगे उस समय, इंटरव्यू देंगे, कैसा करेंगे, वो सब छोड़ छाड़ कर अगर आप सिर्फ तैयारी करें, जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग पढ़ें, तो उसका परिणाम आपको कहीं बेहतर प्राप्त होगा और जो चीजें आप ऐसे सोचेंगे वो उस समय साकार हो जाएंगी। तो यहाँ पर वही बात है, कर्म योग को प्रधानता दी गई है। भगवत गीता में भी यही कहा गया है कि फल की चिंता मत करो, फल के बारे में मत सोचो, सिर्फ और सिर्फ अपना काम करो, क्योंकि वही तुम्हारे हिस्से में है। फल की जो तुम कल्पना करते हो या अभिलाषा करते हो वो तुम्हें मिलेगा या नहीं ये तुम भी नहीं जानते। सिर्फ कल्पना करके खुश होते हो या दुखी होते हो। तो यहाँ कर्म योग की बात कही गई है, तो गीता में इसका उल्लेख प्राप्त होता है और महाभारत में भी बड़े पैमाने पर इसका उल्लेख मिलता है। इसके बाद जैन और बुद्ध जो टेक्स्ट हैं उसमें तो कूट कूट कर भरा हुआ है। मतलब जैनिज्म या बुद्धिज्म जो है ये असल में सनातन सभ्यता से ही उत्पन्न हुआ है। ये दोनों के जो फाउंडर हैं या दोनों के जो प्रमोटर हैं वो हिंदू सभ्यता से ही निकले हैं, दोनों क्षत्रिय थे, चाहे महावीर स्वामी हो या बुद्ध हो। तो उन्होंने हिंदू धर्म दर्शन को अच्छी तरह से देखा था और उसी से प्रेरणा लेकर उसकी जो बुराइयां हैं उसको बाहर करके, तत्कालीन जो सामाजिक बुराइयां थी उसको बाहर करके ये अपने नए सेक्ट को डेवलप करते हैं। तो इनमें वही चीजें हैं, बस तोड़ मरोड़ कर पेश की गई हैं। तो ये तो पूरी तरह से उसी पर बेस है। तो यहाँ से हमें ये जो योग है इसकी शिक्षा प्राप्त होती है। और ये जो जैन और बुद्ध मतलब बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं, इसमें योग में मेडिटेशन को सबसे ज्यादा पावरफुल माना गया है। और मेडिटेशन आज के समय में भी जितना भी डिप्रेशन वाला लोगों के अंदर फोबिया जमा हो गया है और सुसाइड की जो प्रवृत्ति है वो बढ़ती जा रही है, उसका सबसे साकार उपचार है। आगे देखते हैं, Maharshi Patanjali explain it as compact philosophical theory. मतलब महर्षि पतंजलि ने क्या किया, योग का इन्वेंशन नहीं किया, बल्कि उन्होंने इसे एक कॉम्पैक्ट जो फिलोसफिकल थ्योरी है उसके तौर पर पेश किया। एक तरह से कंपाइलेशन उसका करके आपके सामने परोसा। जैसे आप ये कंपाइलेशन PDF देख रहे हैं ना, तो इसमें बहुत सारी किताबों से अलग-अलग जो सार संग्रह है वो इसमें घुसाकर उसे कंपाइल करके जितनी उपयोगी सामग्रियां हैं वो आपके सामने पेश की जा रही हैं। तो वैसे ही पतंजलि ने भी किया, उन्होंने योग के जितने सिद्धांत थे उनको इकट्ठा करके लोगों को बताया। अब देख लीजिए, ये जो इनका दर्शन था, मतलब योग दर्शन ही था, लेकिन पतंजलि के द्वारा डेवलप किया गया था, तो उसको पतंजलि दर्शन कहा जाता है। इसके बाद अष्टांग योग एक शब्द यहाँ उल्लिखित है, तो अष्टांग योग का मतलब क्या होता है? एट लिम्ड योग। इसमें आठ अंग होते हैं, अष्टांग मतलब आठ अंग। As outline by says Patanjali, और ये संत पतंजलि के द्वारा आउटलाइन किया गया इन द योग सूत्र। योग सूत्र में जो अष्टांग योग है उसके सिद्धांतों का ब्यौरा है। अष्टांग योग क्या होता है ये जानना यहाँ आवश्यक नहीं है और न तो इस पर प्रश्न बनेंगे, क्योंकि यहाँ हमें योगी संन्यासी नहीं बनना है, हमें सिर्फ परीक्षा पास करनी है, तो उसके लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। इसके बाद it consist of eight spiritual practices, इसमें आठ प्रकार की जो स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस हैं वो इससे बिलोंग करती हैं, तो इतना पर्याप्त है। अष्टांग योग में जो आठों प्रकार है उनके अंदर क्या है, वो कैसे सिद्ध किए जाते हैं, ये यहाँ जानकारी का पर्पज नहीं है। इसके बाद नाम दे दिया है, नाम को देख लीजिए, हालाँकि नाम से भी प्रश्न बहुत कम बनते हैं, रेयर बनते हैं। यम है, नियम है, यहाँ पे नोयम दिया हुआ है, नियम है। इसके बाद आसन है, प्राणायाम है, और इसके बाद प्रत्याहार है। इसके बाद जो अगला है वो धारण है, फिर धन्य है या इसे ध्यान कहा जाता है, और अंत में समाधि है। मतलब ये एक क्रम से है, यम है, नियम है, आसन है, इसके बाद प्राणायाम, इसके बाद जो प्रत्याहार है वो है, फिर जो धारण करने की चीजें हैं मतलब वो इसमें आती हैं, और अंत में ध्यान, ध्यान मुद्रा जो आप मेडिटेशन करते हैं, और उसके बाद आप समाधि में चले जाते हैं। तो ये एक क्रम से चलता है। पहले आप यम करेंगे, यम का मतलब क्या है, जो अपने अप, आपकी इंद्रियाँ हैं उसको बांधने का काम करेंगे, उसके बाद नियमों का पालन करेंगे, आसन लगाएँगे, प्राणायाम करेंगे, प्रत्याहार करेंगे। प्रत्याहार का मतलब क्या है, जो उचित आहार है वही आप अपने अंदर ग्रहण करेंगे। आहार का मतलब सिर्फ भोजन ही नहीं होता, चीजें भी होती हैं। तो उसके बाद फिर जो अगला है वो धारण है, और उसके बाद ध्यान है। तो ये सब चीजें करने के बाद, ये जितने भी स्टेप्स हैं इन्हें फॉलो करने के बाद आप ध्यान में चले जाएँगे, और ध्यान धीरे-धीरे आपका और गहरा होता जाएगा, और अंत में आप समाधि लगा लेंगे। और समाधि की जो अवस्था है वो काफी ज्यादा कीमती होती है, प्रीशियस होती है। एक बार अगर वो मिल जाए आदमी को तो बहुत कुछ प्राप्त हो सकता है। आगे चलते हैं। इसके बाद देख लीजिए, पतंजलि जो थे, जिनके बारे में इतनी व्याख्या हो रही है, वो कंटेम्प्रोरी थे पुष्यमित्र शुंग के, जिसका समय है 185 से लेकर 149। आपने देखा है कि दो अश्वमेध यज्ञ ये करवाता है, तो उसके जो पुरोहित हैं वो पतंजलि ही रहते हैं। न्याय दर्शन के बारे में देख लीजिए, पीछे तो हमने एक दर्शन को देख लिया है। ये जो है वाज प्रोपेगेटेड बाय गौतम, ये गौतम ऋषि के द्वारा प्रोपेगेट किया गया। Who is also known as Akshapada, ये जो गौतम है इन्हें अक्षपदा के नाम से भी जानते थे। और इसके बाद यहाँ पर न्याय शब्द जो उल्लेखित है या लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब है डिसीजन या लॉजिक। न्याय दर्शन recognise the existence of 16 substances और लॉजिक, मतलब न्याय दर्शन ने 16 प्रकार के जो सबस्टेंसेस हैं उनके एग्जिस्टेंस को प्रमोट किया है या रिकॉग्नाइज किया है, मान्यता दी है। The original text of Nyaya Darshan is Nyaya Sutra.
न्याय दर्शन पर लिखी हुई जो किताब है उसका नाम है Nyaya Sutra, which is masterpiece of Gautam, जो कि गौतम ऋषि के द्वारा लिखी गई सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है। ये हमने देखा। अब इसके बाद कर्म की जो थ्योरी है, कर्म का जो सिद्धांत है, वो मीमांसा नाम का जो दर्शन है, मीमांसा की फिलॉसफी है, उससे रिलेट करता है। It is also known as Karma Mimamsa, पूर्व मीमांसा और धर्म मीमांसा। मतलब इसमें दो सेक्टर हैं या दो इसके सेगमेंट्स हैं, एक तो कर्म मीमांसा है, दूसरा पूर्व मीमांसा या धर्म मीमांसा कही जाती है। Mimamsa philosophy accept the Vedas contain the eternal truth. Purva Mimamsa tell about कर्मांतक या कर्मकांड, जो कर्मकांड होते हैं उसके बारे में जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? ये हमें पूर्व मीमांसा से प्राप्त होती है, जबकि जो उत्तर मीमांसा है, इसके दो पार्ट हैं, आपने देखा है, उससे हमें ज्ञान कांड की जानकारी प्राप्त होती है। तो एक से कर, कर्मकांड और दूसरे से ज्ञान कांड, ये सब आपने देखा। इसके बाद वेदांत दर्शन को देख लीजिए, तो Vedanta philosophy is considered to be the culmination of Indian ideology. Vedanta literally mean, Vedanta का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है द एंड ऑफ वेदास, वेदों का अंत, शब्द का यही अर्थ है। The climax of Vedic ideology, यहाँ पर जो वैदिक आइडियोलॉजी है उसका क्लाइमेक्स आ जाता है, समापन हो जाता है। Vedanta philosophy has three basis. अब इसके तीन आधार हैं, कौन कौन से हैं? तो तीन आधार इसमें जो प्रेरणा के लिए लिए गए हैं उसमें पहला उपनिषद है, इसके बाद ब्रह्मसूत्र है और अंत में भगवत गीता है। देवर कॉल्ड प्रस्थान त्रयी, और इन्हें संयुक्त रूप से हम प्रस्थान त्रयी के नाम से जानते हैं। अब यहाँ से एक प्रश्न आपका बनता है, बन जाता है अक्सर, जो एंशिएंट indian history है उसमें पूछते हैं ऐसे, प्रस्थान त्रयी में कौन शामिल नहीं है। आजकल नहीं वाले प्रश्न ज्यादा पूछे जाते हैं, तो कौन है ये आपको पता होना चाहिए। उपनिषद है, ब्रह्मसूत्र है और भगवत गीता है। आगे चलते हैं, ये सब हम वेदांत फिलॉसफी के बारे में देख रहे थे। अब यहाँ महर्षि कणाद का नाम आता है। तो Maharshi Kanada was a founder of Vaisheshika school. जो वैशेषिक दर्शन है उसके प्रणेता महर्षि कणाद माने जाते हैं। ये इंडियन फिलॉसफी का ही हिस्सा है। He propound atom theory and called the founder of Indian atomist. मतलब ये अणु विज्ञान के जनक माने जाते हैं। रसायन विज्ञान में आपने अणु और परमाणु यानी एटम और मॉलिक्यूल्स के बारे में देखा है, तो उन कणों के बारे में, वो जो पार्टिकल्स होते हैं, उसके अलावा जो छोटे-छोटे स्मॉल पार्टिकल्स हैं जो मुख्य कण कहे जाते हैं, फंडामेंटल पार्टिकल्स के तौर पे आप देखते हैं, तो उन सब की जो थ्योरी है वो महर्षि कणाद के द्वारा ये प्राचीन जो समय है इसी में पेश कर दी गई थी। ये एक तरह से रसायन शास्त्री थे और इन्होंने जो अपनी फिलॉसफी दी वो यहाँ पर हम देखते हैं किसके रूप में, तो वैशेषिक स्कूल ऑफ फिलॉसफी के रूप में या इंडियन फिलॉसफी के रूप में, ये वैशेषिक दर्शन के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं, अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी, अब इसमें है क्या, तो according to this theory materials, material subject are made up of atom. जितने भी मटेरियल सब्जेक्ट्स हैं वो एटम से बने हुए हैं। सोचिए कि कितनी बड़ी बात कही गई है। उस जमाने में जिस समय कोई यंत्र या कोई टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा विकसित नहीं थी जिसके आधार पर यह प्रूव किया जा सके, तो ये सिर्फ एक हाइपोथेसिस है, लेकिन इसमें ये क्लियर कट बताया गया है कि छोटे-छोटे कणों से ही किसी पदार्थ का निर्माण होता है। और बहुत बाद में जो विदेशी वैज्ञानिक हैं वो इसी चीज़ को खूब बढ़ा चढ़ाकर एकदम बढ़िया वाली हेडिंग डालकर और बढ़िया पेपर्स लिखवाकर उसमें पेश करते हैं कि कणों से चीज़ें बनी हैं और कण किससे बने हैं, तो वो छोटे छोटे कणों से बने हैं और वो जो छोटे कण हैं वो भी अविभाज्य नहीं है, उनका भी विभाजन हो सकता है। इस प्रकार की थ्योरीज आगे निकलती रहती हैं। आप रदरफोर्ड और थॉमसन और न जाने कितने लोगों को देखते हैं, तो ये पहले ही वो काम कर चुके थे और वो प्राचीन ज्ञान यहाँ पर उतना प्रमोट नहीं हो सका और विदेशियों ने यहाँ बाजी मार ली। आगे देखते हैं, अब यहाँ पर ये कहा गया है कि कणाद वाज फर्स्ट, कणाद जो थे ये पहले थे, उससे पहले कुछ चीजें और हैं। The Vaisheshika thus mark the beginning of physics in India. ये फिजिक्स का आधार स्तंभ माना जाता है और सिर्फ फिजिक्स का नहीं बल्कि केमिस्ट्री का भी, क्योंकि केमिस्ट्री में भी तो यही सब है। देखिए, विज्ञान की किसी भी शाखा को आप एकदम से अलग नहीं कर सकते, सब एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, चाहे फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो या बायो हो, जो तीन, तीन मेन स्ट्रीम है वो इसी से बिलोंग करती हैं, सब आपस में जुड़ी हैं। अगर आप केमिस्ट्री नहीं पढ़ेंगे तो बायो नहीं पढ़ पाएंगे और केमिस्ट्री पढ़ने के लिए आपको फिजिक्स की जानकारी चाहिए, तो तीनों एक दूसरे से बिलोंग करता है और यही कारण है कि इंटरमीडिएट लेवल पर तीनों ही आपको पढ़ाए जाते हैं। आप कहते हैं कि आपने बायो या मैथ स्ट्रीम को चुन रखा है, लेकिन आप पढ़ते तीनों को हैं। अब इसके बाद देखिए, इसमें कणाद जो थे ये पूरी तरह से फिजिक्स के जो पहले जनक है वो माने जाते हैं। अब देखिए यहाँ ये भी कहा गया है कि Kanada was first to prove that atom is smallest unit of any matter. Atom जो है वो किसी भी मैटर का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है, इस बात को इन्होंने प्रूव किया था, सिर्फ हाइपोथेसिस नहीं, सिद्ध किया था। Atom can not be seen through naked eyes and can not be further divided. अब यहाँ पर कणाद का ये कहना था कि एटम्स जो होते हैं उन्हें खुली आंखों से या सामान्य नेत्रों से देखा नहीं जा सकता, तो उन्होंने यहाँ पर कहा कि इसके लिए दिव्य दृष्टि की आवश्यकता होती है और वो जो दिव्य दृष्टि है वो क्या है, जो आजकल के ऑपरेटर्स हैं, इंस्ट्रूमेंट है वो है, उनके सहारे इन्हें देखा, आज के समय में भी देखा नहीं जा सकता, लेकिन उस पर अध्ययन किया जा सकता है। तो ये चीजें हैं। और उसके बाद इन्होंने एक चीज कही कि can not be further divided, इनका विभाजन नहीं हो सकता। तो ये चीजें तो पहले जो विदेशी साइंटिस्ट थे वो भी मानते थे। मतलब शुरुआती जो आप एटम की हाइपोथेसिस देखते हैं या परमाणु और अणुओं के सिद्धांत को देखते हैं तो अपना अपना लोगों ने एटॉमिक मॉडल पेश किया और उसमें बार बार ये कहा गया कि जो परमाणु है वो अविभाज्य है, उसका डिवीजन संभव नहीं है। लेकिन बाद वाली जो थ्योरीज आती हैं उसमें पता लगता है कि इसके अंदर भी छोटे छोटे जो पार्टिकल्स हैं, जो फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं वो बिलोंग करते हैं। तो शुरुआत में इनकी संख्या तीन ही मानी जाती थी, मतलब इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, लेकिन बाद में और भी फंडामेंटल पार्टिकल्स जो है वो सामने आते हैं। उसमें आपने हिग्स बोसान और बोसान का भी नाम सुन रखा है, जो कि वेटलेस है एक तरीके से, हालांकि उनके अंदर भी वेट है, ऐसा जो एल एच सी मशीन है वो बताती है। तो ये सब चीज़ें फिजिक्स में चली जाएंगी, उसको जाने दीजिए। यहाँ पर कुल मिलाकर उसका जो बेस रखने वाले थे वो कणाद थे। कणाद इन्हें क्यों कहा जाता था? क्योंकि ये कणों के बारे में अक्सर चर्चा करते थे, तो कण से बने बने हुए थे कणाद। अब देख लीजिए, the Vaisheshika school give important importance to the discussion of material element और द्रव्य। द्रव्य के सिद्धांतों पर परिचर्चा करने का जो महत्व है वो वैशेषिक स्कूल यानी वैशेषिक जो इनकी परंपरा थी, इनके सिद्धांत थे, वो बताते हैं। मतलब ये अक्सर अपने शिष्यों के साथ करते क्या थे, तो मैटर और एनर्जी पर चर्चा करते थे।
देखिए, जो भौतिक विज्ञान होता है, फिजिक्स होता है, उसमें दो ही चीजें होती हैं, दो ही चीजों पर वो पूरी तरह से बेस करता है। एक तो एनर्जी होती है, दूसरा मैटर होता है। दोनों आ, सबसे मूल तत्व होते हैं या मूल चीजें होती हैं जो कि किसी चीज को बनाती हैं। उसमें से एक भी अगर नहीं रहेगा तो दूसरा नहीं बन पाएगा। तो यहाँ पर दोनों के बारे में डिस्कशन इनके आ, इनकी परंपरा में होता था। अब इसके बाद देख लीजिए earth, water, fire, air and sky, जो पाँच मैटर हैं, पाँच जो तत्व हैं, उनके बारे में यहाँ कहा गया था। तो उसमें पहला कौन सा है? पृथ्वी है, दूसरा जो है वो पानी है, तीसरा आग है, उसके बाद हवा है और आकाश है। When combined give rise to new object, और जब ये आपस में जुड़ते हैं, ये कणाद का कहना था, और सोचिए कितनी बड़ी बात है। पंच जो महाभूत होते हैं या पंच तत्व होते हैं जिससे कि हमारा शरीर बना हुआ माना जाता है, उसको बताने वाले कणाद थे। तो बहुत सी बड़ी बड़ी जो बातें हैं जो आज के समय में भी लोगों को एकदम स्तंभित कर देंगी, वो चीजें कणाद ने बताई थी। कहा जाता है ना कि क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंच तत्व ये बना शरीरा। तो यहाँ पर क्षिति जल पावक, क्षिति मतलब अर्थ, जल मतलब वाटर, पावक मतलब फायर, इसके बाद समीर मतलब एयर और गगन मतलब स्काई। तो ये जो पाँच एलिमेंट हैं, इनके द्वारा कोई भी ऑब्जेक्ट जिसमें कि ह्यूमन बॉडी है या किसी भी जीवित चीज की जो बॉडी है वो बनती है। आगे देखते हैं, अकॉर्डिंग टू पुराण, पुराणों के हिसाब से चंद्रवंश, जिसे कि सोमवंश भी कहा जाता था, असल में चंद्रमा का ही जो सिनोनिम्स है वो सोम भी होता है, तो इसे सोमवंश भी कहा जाता था, was was one of the one of the three prime dynasties. ये तीन जो प्राइम डायनेस्टीज थी उस समय की, उसमें बिलोंग करता था। तीन जो डायनेस्टीज थी वो कौन कौन सी है? एक तो आप सोमवंश को ही देख रहे हैं यानी चंद्रवंश को, इसके अलावा सूर्यवंश था और अग्निवंश था। कहने का मतलब यह है कि सूर्य के तेज से उत्पन्न हुए जो लोग थे वो सूर्यवंशी कहलाते थे। वैसे ही जो चंद्रमा से उत्पन्न हुए लोग थे या चंद्रमा से उनका संबंध था वो सोमवंशीय कहलाते थे, ऐसा वो मानते थे कि उनका रिलेशन है। और जो अग्निवंशीय थे वो आग से अपनी उत्पत्ति को मानते थे, जैसे राजपूतों में अग्नि से उत्पन्न हुई जातियों को माना गया है, सिद्धांत को वहां पे मान्यता दी गई। अब देख लीजिए the prime place of Chandravansh Chandravanshi rulers was Prayag. जो चंद्रवंशीय शासक थे उनका जो प्राइम सेंटर था या मुख्य केंद्र था वो प्रयागराज में था। But after a natural calamity in Dwapar Yuga, मतलब जो द्वापर युग था उस समय क्या होता है, जो चंद्रवंशीय किंग है वो यहाँ से प्रतिष्ठानपुर की ओर मूव कर जाते हैं और वहाँ पर अपनी कैपिटल बनाते हैं। प्रतिष्ठानपुर का मतलब है ये झूसी के पास वाला क्षेत्र है, मतलब इलाहाबाद डिस्ट्रिक्ट में इस समय पड़ेगा, प्रयागराज में। ये सब चीजें हैं, तो जो स्थितियाँ हैं वो परिवर्तित होती हैं। और आप जानते हैं जो कुरुओं का वंश था, मतलब कौरव पांडव या जो भी थे, महाराज दुष्यंत, वहाँ से शुरू होता है, फिर भरत पैदा होते हैं और भरत के बाद ये भरत वंश के नाम से आगे बढ़ता है। तो वो जो वंश था वो भी चंद्रवंशीय था, मतलब जो महाभारत कुल में जितने भी कौरव पांडवों को आप देखते हैं वो असल में चंद्रवंशीय थे।
आगे देख रहे हैं, due to being related to the branch of Gurjar it is known as the Gurjar Pratihara dynasty. अब यहाँ पर ये जो प्रतिहार डायनेस्टी है इसके बारे में कहा जा रहा है अग्निकुल। हमने देखा ना कि तीन डायनेस्टी मुख्य रूप से थी, सूर्य, चंद्र और अग्नि। तो जो अग्निकुल था वो ज्यादा फेमस था प्रतिहार डायनेस्टी के लिए। और यह जो प्रतिहार डायनेस्टी थी इनका संबंध गुर्जरों से था, मतलब गुर्जर जो थे इनके महत्वपूर्ण ब्रांच हुआ करते थे, इसलिए बाद में ये गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी के नाम से इतिहास में विख्यात होते हैं। The first description of Gurjar caste is in the Aihole text. Aihole अभिलेख जो है या ऐहोल लेख जो है उससे हमें गुर्जर कास्ट के बारे में जो सबसे पहला डिस्क्रिप्शन है वो प्राप्त होता है। और ये किसका है? तो ऐहोल अभिलेख ये पुलकेशिन द्वितीय का है, ये आप पढ़े ही है, यहाँ दिया हुआ है। Gurjar are mention in the Harshacharita of Banabhatta. Banabhatta का जो हर्षचरित है उसमें भी गुर्जरों का उल्लेख प्राप्त होता है। The founder of Gurjar Pratihara dynasty, ये जो गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी है इसका जो फाउंडर था वो नागभट्ट था, यहाँ नाम दिया हुआ है, तो फाउंडर का नाम याद रखिएगा। समय है 730 से लेकर 756 एडी का। The Gwalior inscription shows that he has he had destroyed the large army of Mleccha king. ये जो म्लेच्छ राजा है, म्लेच्छों का राजा है, उसकी बड़ी सी आर्मी को इसने डिफीट किया था, डिस्ट्रॉय करने का काम किया था, सिर्फ डिफीट नहीं किया था, नष्ट भी कर दिया था। Which was probably the Arab ruler of Sindh, जो कि सिंध वाले प्रांत में अरबी शासक था उस समय का। तो जो अरब की तरफ से यानी पश्चिमी हिस्से से आने वाले लोग थे उन्हें म्लेच्छ कहा जाता था, और जो चाइना की ओर से हमला बोलने वाले हमलावर होते थे उन्हें यहाँ पर असुर कहा जाता था। तो असुर और म्लेच्छों के देश से ये जो आर्यावर्त था ये कोई संबंध नहीं रखता था, इनसे इनकी दुश्मनी रहती थी। तो ये सब कुछ बातें हैं। और कुल मिलाकर यहाँ पर ये जो गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी का फाउंडर है इसका यहाँ पे विजय अभियान उल्लिखित है, जो कि ग्वालियर इंस्क्रिप्शन के रूप में हमें प्राप्त होता है, जिसमें कि इसने अरब रूलर्स जो सिंध के थे उन्हें डिफीट किया था। इसके बाद कुछ और है, यहाँ राष्ट्रकूट डायनेस्टी के बारे में कहा जा रहा है। Was establish in 736 AD by Dantidurga. ये जो दंतिदुर्ग नाम का सम्राट है इसके द्वारा 736 ईस्वी में ये जो राष्ट्रकूट डायनेस्टी है इसको एस्टेब्लिश किया जाता है। ही मेड द मान्यखेत, यहाँ पर मान्यखेत को आप देख रहे हैं तो ये स्थान का नाम है, इसे अपनी एक कैपिटल बनाता है। यहाँ पर आप आगे देख सकते हैं, in relation to Dantidurga it is said that Ujjaini he conducted a Hiranya Hiranyagarbha. यहाँ पर हिरण्यगर्भ शब्द जो है ये महादान के लिए इस्तेमाल किया गया है। असल में हिरण्यगर्भ जो था ये एक प्रकार का यज्ञ था, और इस यज्ञ के संपन्न होने पर राजा दिल खोल कर दान देता था, और दान देने की जो परंपरा है, ट्रेडिशन है, वो गुप्तों में खूब अच्छा चला आ रहा है। तो ये सब गुप्तों की ही शाखाएं तो हैं, मतलब गुप्तों के समय में, गुप्त काल में जो सामंत थे वही अब इस समय राजा बन रहे हैं। ये जितने भी नाम आप यहाँ उठते हुए देख रहे हैं ये उन्हीं में से बिखरी हुई शक्तियां हैं जिन्हें कि ज्यादा जमीन मिल गई थी तो उनकी महत्वाकांक्षाएं प्रबल हो गई।
तो राष्ट्रकूट डायनेस्टी को आप देख रहे हैं, दंतीदुर्ग के द्वारा स्थापना होती है, मान्यखेत इनकी कैपिटल होती है और दंतीदुर्ग ने उज्जैनी में एक हिरण्यगर्भ नाम का जो महादान यज्ञ है वो करवाया था। इसके बाद ये कहा गया है कि अमोघ वर्ष प्रथम, जो कि राष्ट्रकूट राजा ही है, इसका जन्म होता है 800 ईस्वी में in the military camp of Shri Shri Bhavan. यहाँ पर श्री भवन का जो मिलिट्री कैंप है उसमें ये पैदा होता है युद्ध क्षेत्र में, और ये नर्मदा नदी के तट पर है। मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि इसकी माता जो है उस समय एक सैन्य शिविर में रहती हैं और इसके पिता जो है वो युद्ध में रत रहते हैं। इस प्रकार से यहाँ घटनाएँ। आगे देखते हैं। At this time his father Rashtrakuta king Govind third, आगे वही चीज दी हुई है कि इसके जो पिता हैं गोविंद तृतीय, जो कि एक राष्ट्रकूट राजा हैं, वो अपने सक्सेसफुल कैंपेन जो कि नॉर्थ इंडिया के लिए इन्होंने किया था वहाँ से वापस लौट रहे थे। मतलब इनका सैन्य अभियान खत्म हो गया था, मिलिट्री कैंपेन ये खत्म कर चुके थे और अपने क्षेत्र की ओर वापस लौट रहे थे। रानी भी इनके साथ थी और वहीं पर इनका जन्म होता है। ये हम देख रहे थे अमोघ वर्ष प्रथम के बारे में। इसके बाद मौखरी, मौखरी के बारे में कहा गया है कि Maukhari were the feud of Guptas. ये जो मौखरी थे ये क्या थे? ये गुप्तों के सामंत थे, मतलब उन्हीं के अधीन रहने वाले करद राजा थे। Who were originally resident of Gaya, जो कि मूल रूप से गया रह, गया के रहने वाले थे। The rulers of Maukhari dynasty made Kannauj their capital, और मौखरी डायनेस्टी के जो रूलर्स थे उन्होंने कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया। हरिवर्मन, आदित्यवर्मन, इसके बाद ईश्वरवर्मन, ये सब वर्मन शब्द आगे लगाते थे। और आगे आप देख लीजिए सर्ववर्मन और ग्रहवर्मन, ये सब नाम है, ये सब मेन रूलर्स थे इस डायनेस्टी के। ग्रहवर्मा या ग्रहवर्मन इसे कहा जाता है, ये इस डायनेस्टी के रूलर्स में सबसे विख्यात लोगों में देखा जाता है। ये सब चीजें हमने देखी। Detail information regarding Harsh, Harsh is obtain from Harshcharit. जो हर्षचरित नाम का ग्रंथ है जिसमें कि बाणभट्ट के द्वारा सबसे पहले अपनी जो ऑटोबायोग्राफी है यानी आत्मकथा है वो लिखी गई है, और उसके बाद बाकी के जो हिस्से हैं उसमें हर्ष के बारे में लिखा गया है कि किस प्रकार से वो उठता है, उसका उदय होता है और किस प्रकार से वो अपनी बहन की रक्षा करता है और राज्य को स्थापित करता है। लेकिन ये अधूरी कहानी है, हर्षचरित में पूरा जो अंतिम तक हर्ष का ब्यौरा है वो नहीं प्राप्त होता, कारण चाहे जो कुछ भी रहा हो, लेकिन ये पूर्ण नहीं है। फिलहाल इससे बहुत बड़ी जानकारी हर्षवर्धन के बारे में यहाँ ज्ञात होती है। आगे आप देख लीजिए इसमें जो किया गया है, detail information regarding Harsh is obtain from Harshcharit which was composed by author Banabhatta. Banabhatta के द्वारा इसे लिखा गया था। बाणभट्ट तो इन्हें बाद में कहा जाता है, पहले इनका नाम बंड रहता है। बंड यानी बाण, और बाण का मतलब ये कि जिसकी पूंछ ना हो। मतलब गाँव में पहले के समय में जो बैल या गाय जिनकी पूंछ किसी बीमारी वश कट जाती थी, पहले के समय में पूंछ में कटुआ रोग लग जाता था और उसके बाद पूंछ वहीं से झरने लगती थी और अंत में झर जाती थी, एकदम खत्म हो जाती थी, बिना पूंछ का गाय या बिना पूंछ का बैल। तो जो बिना पूंछ के बैल या सांड होते थे उन्हें बाण कहा जाता था। तो उसी से बना हुआ है बंड, उसी को शुद्ध संस्कृत में परिष्कृत करके। तो इनके जो पिता थे वो इनको बंड के नाम से बुलाते थे क्योंकि ये अकेले थे। ये पैदा हुए तो इनकी माता की भी मृत्यु हो गई और भाई बहन थे नहीं, तो ये एकदम से बंड थे।
और उसके बाद जब ये बा, बाद में शिक्षा प्राप्त करते हैं और विद्वान बनते हैं तो उस नाम को सुधारते हैं और अपना नाम बाणभट्ट कर लेते हैं, ये अच्छा वाला नाम रख लेते हैं। तो इस प्रकार से इनकी स्टोरी है। फिलहाल some information regarding him is also available from Rajatarangini written by Kalhana. Kalhana की जो राजतरंगिणी है उसमें कश्मीर के राजवंशों का इतिहास मिलता है, लेकिन उसके अलावा जो आसपास के क्षेत्र हैं वो भी अछूते नहीं है। तो हर्षवर्धन के बारे में या महाराज हर्ष के बारे में जो कल्हण की राजतरंगिणी है उससे भी सूचनाएं प्राप्त होती हैं। Chinese sources reveal that Harsha and Rajyashri rule together over Kannauj. जो चाइनीज स्रोत हैं यानी जो चाइना के, अ, टेक्स्ट हैं उससे इस प्रकार की इंफॉर्मेशन मिलती है कि हर्षवर्धन और राजश्री, राजश्री कौन थी? ये बहन थी हर्ष की, ये दोनों एक साथ मिलकर कन्नौज पर शासन करते हैं। Harsha shifted his capital to Kannauj from Thaneshwar. Thaneshwar वाले इलाके से हर्ष जो है वो अपनी कैपिटल को कन्नौज की ओर शिफ्ट करता है। और ऐसा वो क्यों करता है? अपनी बहन की मदद के लिए, क्योंकि बहन के पति को मार डाला गया था और बहन जो थी वो सती होने जा रही थी, तो उसको मरने से हर्ष रोकते हैं। विंध्याचल के जंगलों में वो आत्महत्या करने के लिए गई थी और वहां पर एक भिक्षुक की सहायता से ये उसको रोकते हैं और रोकने के बाद उसका राज्य वापस दिलाते हैं। तो ये सब जानकारी यहाँ से प्राप्त होती है। अब इसके बाद कहा गया है कि प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन जो कन्नौज का था उसको चलाने के लिए ये अपनी कैपिटल थानेश्वर से कन्नौज की ओर शिफ्ट करते हैं। Harsha held a massive council of various religions and sect in Kannauj. और हर्ष के द्वारा एक जो बड़ी धर्म सभा है जिसमें कि बहुत सारे जो रिलीजन और सेक्ट हैं उन्हें एक साथ कंपाइल करके यहाँ कन्नौज में आयोजित किया जाता है। मतलब एक बहुत बड़ा धर्म सम्मेलन आयोजित होता है जिसमें बहुत सारे धर्मों और पंथों के लोग भाग लेते हैं। ये सब हर्ष के सौजन्य से होता है। According to Chinese evidences, ruler of 20 uh, countries along with their eminent Brahman, इसके अलावा कोर्टियर्स एक्सेट्रा अराइव देयर। यहाँ पर बहुत सारे जो, अ, धर्म से संबंधित लोग हैं वो आते हैं और कुल मिलाकर 20 देशों से लोग यहाँ पर इकट्ठे होते हैं। तो बहुत बड़ा सम्मेलन होता होगा जो यहाँ आयोजित किया गया और इसमें भाग लेने वाले जो लोग हैं उसमें ब्राह्मण हैं, कोर्टियर्स हैं या इस प्रकार के बहुत सारे बहुतायत लोग हैं, रंग बिरंगे लोग हैं, इनका आयोजन किया जाता है। This meet was, uh, presided over by Hiuen Tsang. और यह जो सम्मेलन है ये वेनसांग के द्वारा अध्यक्षित किया जाता है। मतलब इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो वेनसांग रहते हैं जो कि एक चाइनीज ट्रेवलर है। A function used to be held at Sangam, uh, Sangam region of Prayag every fifth year of Harsha rule. मतलब यहाँ पर एक फंक्शन, एक समारोह का आयोजन किया जाता है जो कि संगम क्षेत्र है। संगम क्षेत्र का मतलब ये कि यहाँ तीन रिवर्स जो हैं वो आकर मिलती हैं, मर्ज करती हैं, गंगा, यमुना और सरस्वती, जिसमें जैसे कि सरस्वती वर्तमान में लुप्त हो चुकी है, गंगा और यमुना को हम अभी भी देखते हैं। तो ये है प्रयागराज वाला क्षेत्र। यहाँ पर इस प्रकार का जो, अ, आयोजन है, फंक्शन है, वो किया जाता है।
और which is stated as Mahamoksha council. और यह जो काउंसिल यहाँ आयोजित होती है ये महामोक्ष परिषद के नाम से जानी जाती है। और कहा जाता है कि जो कुंभ मेला लगता है उसकी शुरुआत कराने का श्रेय ये महाराज हर्षवर्धन को ही दिया जाता है। प्रत्येक बारह वर्ष के अंतराल पे ये लगता है और छह वर्ष के अंतराल पे जो महाकुंभ है उसका, माफ कीजिएगा, जो अर्ध कुंभ है उसका आयोजन होता है। और आज के समय में गवर्नमेंट ने नाम चेंज कर दिया है। जो पहले के समय में अर्ध कुंभ था उसका नाम कुंभ कर दिया है और जो कुंभ था उसको महाकुंभ की उपाधि दे दी है। तो इस प्रकार से ये विख्यात हो गया है। फिलहाल यहाँ पर ये हर्षवर्धन के सौजन्य से आयोजित होता है। और खास बात यह है कि राजा हर्ष जितना भी इन वर्षों के अंतराल में कमाए रहते हैं, मतलब उनकी जितनी भी राज्यकोष में जमा संपदा रहती है इतने समय में, उसको यहाँ पर दिल खोलकर दान करते हैं और एकदम से इनका जो राजकोष है वो रिक्त हो जाता है। फिर कुछ समय लगता है इकट्ठा होने में, फिर ये जो परिषद है आयोजित होती है और एक बार फिर से बड़े पैमाने पर दान होता है। तो आप इलाहाबाद में जाइएगा तो जो कैंटोनमेंट का एक ट्रायंगल बना हुआ है, जो अलोपी बाग चुंगी है, वहां से आप आगे बढ़ेंगे जो फ्लाईओवर है, तो जैसे ही सिविल लाइन की ओर मुड़ने लगते हैं तो एक किले की ओर जाने के लिए रास्ता है और एक तरफ सिविल लाइन की ओर जाने के लिए रास्ता है, मतलब रास्ते कई वहां से गए हैं। तो वहाँ एक तिकोना पार्क बना हुआ है और बीच में एक पोल बहुत बड़ा लगा है और उस पर तिरंगा लगा हुआ है, मतलब झंडा, वो कैंटोनमेंट का एरिया है। अब वहाँ पे जो तिकोना है उसके जस्ट आगे की तरफ एक महाराज हर्ष की प्रतिमा लगी हुई है, उसको देखिएगा, उनके दोनों हाथ ऐसे आगे फैले हुए हैं दान की मुद्रा में, और उनके हाथ से जो दान की वस्तु है वो आगे की ओर याचक को दी जा रही है। बहुत अच्छी प्रतिमा है, ब्लैक स्टोन की बनी हुई है। उसको देखिएगा तो वो प्रतीक है कि महाराज हर्ष इस प्रकार से दानी थे, बहुत दानवीर थे। ये सब चीजें हैं। और इसके बाद कहा गया है कि Hiuen Tsang himself attended the sixth function which was attend by eighteen ruler of various countries. जो छठवां फंक्शन था, छठवीं जो महामोक्ष परिषद थी, उसको वेनसांग ने खुद भी अटेंड किया था और यहीं से फिर वो अपने देश की ओर रिटर्न भी हो जाता है। लंबे समय तक वो भारत में रहता है और यहीं से अपने देश की ओर वापस लौटता है। तो ये छठवीं थी और इसमें कुल मिलाकर 18 अलग अलग देशों के जो रूलर्स थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। ये सब चीजें हैं। यहाँ तक हमने अलग अलग जो शासक थे और गुप्त डायनेस्टी से अलग हुए सामंतवादी जो व्यवस्था थी उससे उपजे हुए राजवंश थे, डायनेस्टीज थी, उन्हें देखा है। अब इसके बाद गुप्तों की इकोनॉमी कैसी थी ये देख लीजिए। किसी भी राज्य की इकोनॉमी इंपॉर्टेंट होती है। इसका जो बेस था वो यहाँ पर एग्रीकल्चर था, इसे आप देख रहे हैं। Agriculture was mainstay of Gupta economy. तो कृषि यहाँ अर्थव्यवस्था का मूल आधार है। और लैंड टाइप कौन कौन सा था, तो एक तो जो आर्किटेक्चुअल लैंड होते थे यानी वास्तु भूमि होती थी वो थी, और इसके अलावा जो दूसरी थी वो अपराहता होती थी, ये अनकल्टिवेटेड लैंड होता था जिस पर कि कोई कल्टीवेशन नहीं किया जाता था। इसके अलावा जो अगला था वो षडबल भूमि होती थी। ये षडबल भूमि असल में ग्रासलैंड होती थी, यानी चारागाह टाइप की ये जमीन होती थी। यहाँ चरने के लिए इसे यूज किया जाता था, मतलब पशुओं को चराया जाता था। इसके बाद जो अगली है वो औदिक भूमि है। ये स्वैम्पी लैंड होता था, यानी दलदली ज़मीन होती थी। मतलब ये सब इस प्रकार की भूमियाँ हैं जहाँ पर कृषि कार्य बहुत अल्पकाल में अल्प मात्रा में हो सकते हैं। इसके बाद आप रेवेन्यू को देख लीजिए। Land revenue was the main source of income of state, मतलब जो जमीन का कर होता था, भूमि कर होता था, वो स्टेट की इनकम का सबसे मेन सोर्स होता था। और ये था कितना, तो ये आपने पीछे देखा है कि ये छठवां हिस्सा होता था टोटल इनकम का, one upon six. Different type of taxes, कौन कौन से टैक्स आरोपित किए जाते थे, तो इसमें पहला जो है वो धान्य है। धान्य को आप यहाँ देख रहे हैं। The king is, the king share in agricultural product, जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन होता था उसमें राजा का जो शेयर होता था उसको धान्य कहा जाता था, मतलब उतनी फसल राजा ले लेता था। इसके बाद जो अगला है वो भट्ट, भट्ट कर है, यहाँ दिया हुआ है। तो ये जो भट्ट कर था ये पुलिस टैक्स था, पुलिस के द्वारा वसूला जाने वाला टैक्स था। इसके बाद चाट होता था, तो यह जो चाट था ये क्या था, ये tax of protection against robbers, जितने भी डकैत होते थे उनके अगेंस्ट प्रोटेक्शन चाहने वाले नागरिक जो थे इस कर को चुकाते थे, बदले में जो नगर प्रशासन होता था वो इन्हें सुरक्षा देता था। इसके बाद जो अगला है वो प्रणय है, ये कंपलसरी टैक्स होता था जो कि अनिवार्य होता था सभी के लिए। इसके बाद विष्टि है, ये फोर्स लेबर टैक्स होता था। ड्यूटीज है जिसे कि शुल्क कहा जाता था, ये कस्टम टैक्स या सेल्स, जो वर्तमान में सेल्स टैक्स है उसके तौर पर देखा जाता है। इसके बाद बलि, ये रिलीजियस टैक्स था। और अंत में ऊपरी कर, ये जो ऊपरी कर है it was levied on those ryots who were not to be owner of the land. मतलब कोई किसान अगर उसके पास खुद की जमीन नहीं है या दान में मिली हुई जमीन उसके पास नहीं है और वो सरकारी लैंड पर अपना एग्रीकल्चर वाला जो काम है वो करना चाहता है, तो उसके लिए इसे ऊपरी कर जो है ये देना पड़ता था, मतलब ये सरकारी जमीन के लिए चुकाया गया कर होता था। ये सब हमने देखा। अब इसके बाद land revenue was control both in cash and grains. जो लैंड रेवेन्यू था वो दोनों ही विधियों से दिया जाता था, मतलब कैश के बाई कैश भी दिया जाता था और अनाज के द्वारा भी होता था। अगर आप पैसा देने में या मुद्राएँ देने में सक्षम नहीं है तो आप अनाज दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें दो वेराइटी है, एक तो हिरण एक कम्युनिटी है। तो those who collect land revenue in form of cash, इसमें जो कम्युनिटी थी ये क्या करती थी, ये लैंड रेवेन्यू ही कलेक्ट करती थी, लेकिन जो कैश के फॉर्मेट में मिलता था उसको। और दूसरी जो है वो यहाँ आप देख रहे हैं औदंगिक है, इसे औद्रांगिक कहा जाता था। तो ये वो लोग होते थे जो कि लैंड रेवेन्यू को ग्रेन के फॉर्मेट में कलेक्ट करते थे। दो वेराइटी है, दो प्रकार के टैक्स हैं, वसूलने वाले भी दो तरह के हैं। इसके बाद गुप्तों का जो ट्रेड और कॉमर्स है उसको देख लीजिए। Trade and commerce flourished during Gupta reign due to following reason. मतलब यहाँ पर आपने देखा है कि पहले जो गारमेंट इंडस्ट्री है उसका काफ़ी अच्छा खासा डेवलपमेंट होता है, विकास होता है। तो उसी के संबंध में कहा जा रहा है कि जो यहाँ का व्यापार था वो काफ़ी ज़्यादा फ्लोरिश्ड होता है गुप्त एम्पायर में। क्यों होता है? तो उसके पीछे रीज़न है। पहला तो ये कारण है कि रोमन ट्रेड का यहाँ पे फॉल हो जाता है, रोमन व्यापार पूरी तरह से ध्वस्त हो जाता है क्योंकि वहाँ पर हूणों का जो आक्रमण है वो लगातार होता है और रोमन साम्राज्य का पतन हो जाता है। Increase in trade with South East Asia and China, और जब रोमन साम्राज्य का पतन होता है तो वहाँ से व्यापारिक संबंध टूटते हैं और उससे ज़्यादा जो फायदेमंद क्षेत्र है वो हमारे हाथ लग जाता है और वो क्षेत्र है साउथ ईस्ट एशिया का और चाइना वाला।
इसके बाद रिडक्शन इन इंटरनल ट्रेड, जो इंटरनल ट्रेड है उसमें रिडक्शन होता है, कमी आती है, इस प्रकार की चीजें हम यहाँ देखते हैं। इसके बाद emperor Harsh, Harsh southward march was stop on Narmada river by Pulakeshin द्वितीय। आपने देखा कि महाराज हर्ष जो है ये काफी बहादुर भी हैं। पहली चीज तो ये संघर्ष करके अपने राज्य को हासिल करते हैं, अपनी बहन को उसका अधिकार दिलवाते हैं, तो इसका मतलब क्या है कि ये वीर पुरुष हैं। उसके साथ साथ ये विद्वानों का सम्मान करते हैं और बड़े ही धार्मिक और दानी प्रवृत्ति के होते हैं। इनके अंदर सारे गुण होते हैं, ठीक वैसे ही जैसे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के अंदर थे। तो यहाँ पर हर्ष के द्वारा जो विजय अभियान यानी जो विक्ट्री के लिए कैंपेन चलाया जाता है तो वो नर्मदा नदी के किनारे रोक दिया जाता है। साउथ वर्ड वाला जो इनका मार्च है वो नर्मदा के तट पे पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा रोका जाता है। Pulakeshin second also wanted to expand the state toward the north. यहाँ पर दोनों का उद्देश्य एक ही था, चाहे वो हर्ष हो या पुलकेशिन सेकंड हो, दोनों क्या चाहते थे, अपने साम्राज्य को एक्सपेंड करना चाहते थे। विस्तारवादी महत्वाकांक्षा के चलते इन्होंने अपना विजय अभियान चलाया था। तो पुलकेशिन जो था ये दक्षिण में था तो ये उत्तर की ओर बढ़ना चाह रहा था, और हर्ष जो थे ये उत्तर में थे तो ये दक्षिण की ओर फैलना चाह रहे थे। और जब दोनों एकदम एक दूसरे की ओर बढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं टकराएँगे, आप जानते ही हैं। ऐसा आपने जो टेक्टोनिक प्लेट है उसमें भी देखा है कि किस प्रकार से दो प्लेटें आपस में टकराती हैं तो वहाँ किस प्रकार की स्थिति क्रिएट होती है। तो यहाँ पर हमें ज्योग्राफी नहीं पढ़नी है, फिलहाल दोनों का आपस में टकराव होता है और ये टकराव होता है नर्मदा नदी के किनारे, और यहाँ पर एक बॉर्डर लाइन सी बन, बन जाती है, यानी राजा हर्ष यहाँ पर पराजित होते हैं और पुलकेशिन द्वितीय यहाँ पर जीत जाता है। और जीतने का नतीजा आगे देखिए क्या होता है। In such a situation the war was inevitable between the two, मतलब युद्ध जो है वो एकदम से निश्चित हो जाता है, अपरिहार्य हो जाता है। Actually there was a war between the two at the bank of Narmada in which Pulakeshin second defeated Harsh. वास्तव में नर्मदा के तट पर इन दोनों के बीच में युद्ध होता है जिसमें पुलकेशिन जो है वो हर्ष को हरा देता है। This incident is mention in Aihole inscription of Pulakeshin second. Pulakeshin द्वितीय का जो एहोल अभिलेख है उसमें इस प्रकार की जो जानकारियां हैं उन्हें मेंशन किया गया है, और ये वेनसांग का है, मतलब यहाँ पे जो वेनसांग का डिस्क्रिप्शन है उससे भी इस प्रकार की जानकारी प्राप्त होती है। मतलब दो स्रोत हैं, ये जो दोनों के बीच में युद्ध हुआ था उसके लिए दो सोर्सेस यहाँ हमें जानकारी के लिए प्राप्त होते हैं। एक तो वेनसांग का ब्यौरा है और दूसरा जो एहोल इंस्क्रिप्शन पुलकेशिन के द्वारा तैयार करवाया गया था उसमें भी ये जानकारी प्राप्त होती है। अब देख लीजिए, the arrival of Hiuen Tsang was the most important event of Harsh period. Harsh के समय का ये सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट माना जाता है वेनसांग का arrival. He departed for India in 629 AD from Changan. Changan जो क्षेत्र था ये जो तांग रूलर चीन में उस समय शासन कर रहे थे उसकी कैपिटल थी, मतलब ये चाइनीज क्षेत्र है। वहां से ये प्रस्थान करता है भारत के लिए छह सौ उनतीस ईस्वी में, ये तारीख है। He wrote a book on his tour to India named C U की।
इसने जो किताब लिखी उसका नाम था सीयू की, और इसमें जितना भी भारत की यात्रा करने के दौरान इसने देखा है, मतलब यात्रा के समय रास्ते में देखा है या भारत में आकर देखा है, वो सब इसमें दर्ज किया गया है। Hiuen Tsang went to Nalanda University in 637 AD. Acharya Sheelbhadra was a vice chancellor of Nalanda University at that time. इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं कि वेनसांग जिस समय नालंदा यूनिवर्सिटी को विजिट करता है उस समय वहां के कुलपति कौन रहते हैं, तो वहां के जो वाइस चांसलर हैं वो आचार्य शीलभद्र रहते हैं। और ऐसा वेनसांग कब करता है? ये 637 एडी में करता है, ऐसा इसका समय है। आगे देखते हैं। According to Hiuen Tsang, Mathura was famous for production of cotton textile at that time, while Varanasi was famous for the silk textile. आपने देखा है कि गारमेंट इंडस्ट्री ये गुप्त पीरियड में या जो गुप्त, गुप्तोत्तर काल है, पोस्ट गुप्ता पीरियड है, उसमें बहुत ज़्यादा इंक्रीज करती है, उसमें फ्लोरिशमेंट होता है। तो उसी के संबंध में यहाँ वेनसांग ने मुहर लगा दी है। उसने कहा है कि मथुरा जो था, यूपी का जो मथुरा है, ये कॉटन टेक्सटाइल के लिए जाना जाता था। वहीं जो यूपी का वाराणसी है, ये सब डिस्ट्रिक्ट है, तो वाराणसी जो था ये सिल्क टेक्सटाइल के लिए जाना जाता था। रेशमी वस्त्रों का यहाँ पे बड़े पैमाने पर कारोबार होता था। तो रेशम और जरी के लिए तो बनारस आज भी जाना जाता है। यहाँ की जो बनारसी साड़ियाँ होती हैं वो काफ़ी फेमस है। तो बनारसी साड़ियों में और क्या होता है, जो यहाँ सिल्क है वो इस्तेमाल होता है और जरी का पूरा उस पर काम होता है, जरीबाना तैयार किया जाता है, ये सब चीजें हैं। फिलहाल Hiuen Tsang says that the main reason for the prosperity of Thaneshwar was a trade there. मतलब थानेश्वर की जो संपन्नता थी, थानेश्वर काफी उस समय समृद्ध क्षेत्र था जहां पे हर्षवर्धन पहले राज्य कर रहे थे और बाद में अपनी बहन को संरक्षण देने के लिए वहां से अपनी राजधानी को शिफ्ट करते हैं। तो यहाँ पर ट्रेड ही अर्थव्यवस्था का मूल आधार था और यहाँ की संपन्नता का कारण था। Kannauj became the centre of attraction of various, Kannauj के बारे में कहा गया है, various power after Harsh death. Harsh के समय में, महाराज हर्ष के समय में थानेश्वर भी और कन्नौज भी, ये दोनों ही काफी संपन्न और समृद्ध क्षेत्र थे। इनकी संपन्नता से आसपास के लोग काफी मुग्ध थे, लोभित थे इस पे। और इसी वजह से जैसे ही हर्ष की डेथ होती है, यहाँ पे बहुत सारी शक्तियां अपनी जोर आजमाइश करने लगती हैं कि ये क्षेत्र किसके हाथ में चला जाए, मतलब हम कब्जा कर लें, हम कब्जा कर लें, ऐसी स्थिति। It has been express by the name Mahoday या महोदय श्री। ये जो कन्नौज है इसको इसकी संपन्नता के कारण, इसके आर्ट और कल्चर के अच्छे खासे डेवलपमेंट के कारण महोदय नगर या महोदय श्री कहा जाता है। तो महोदय नगर किसको कहा जाता है, इस पे प्रश्न बनता है। इसके बाद आगे चलते हैं। There was a triangular struggle between the three great power of eighth century, Pala, Gurjar Pratihara और Rashtrakuta for the control of Kannauj. अब आपने पीछे देखा है कि हर्ष की जैसे ही डेथ होती है वैसे ही यहाँ पर बहुत सारी ताकतें आकर अपना जोर आजमाइश करने लगती हैं कि यहाँ कौन स्थापित होगा। तो कौन कौन सी ताकतें हैं मुख्य, मुख्य रूप से? एक तो पाल है बंगाल वाले, उसके अलावा गुर्जर प्रतिहार है, ये मतलब क्षत्रिय है राजपूत, और उसके अलावा राष्ट्रकूट है। ये तीनों ही मिलकर यहाँ संघर्ष करते हैं कि कंट्रोल कौन कौन करेगा इस पर, और वो तारीख कौन सी है, ये एट्थ सेंचुरी की तारीख है। आगे देखिए क्या होता है।
Which is most important event in the history of North India मतलब ये उस समय का जो नॉर्थ indian history है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट के तौर पर देखा जाता है। देखिए, कहीं भी संघर्ष होगा, कहीं भी युद्ध होगा तो वहाँ अस्थिरता हो जाएगी। और ऐसी अस्थिरता का फ़ायदा जो विदेशी है, वो भी उठाते हैं कि अंदर वाले जो है, वो लड़ने झगड़ने में व्यस्त हैं तो चलो इस एरिया पर हम कब्जा कर लेते हैं। और ऐसा ही यहाँ होता भी है, ये आपस में ही खींचतान करते रह जाते हैं और अंत में विदेशियों के हाथ में पूरी सत्ता चली जाती है। In the eighth and ninth century ये जो घटना है इसके बारे में कहा गया है, इस समय बताया गया है कि आठवीं और नौवीं शताब्दी के बीच वाला जो समय है कि आठवीं शताब्दी बीत रही थी और नौवीं शताब्दी जो सेंचुरी है वो स्टार्ट हो रही थी तो बीच वाले टाइम पीरियड में ये अव्यवस्था यहाँ फैली रहती है। In the in this struggle ultimately the Pratihara got success. जो गुर्जर प्रतिहार है वो बहुत ज़्यादा आक्रामक होते हैं, वो कहते हैं कि हम अग्नि से पैदा हुए हैं, अग्निकुल से हमारा जन्म हुआ है, तो इस वजह से ये जो प्रतिहार है ये बहुत ज़्यादा जुझारू होते हैं और ये युद्ध में विजेता सिद्ध होते हैं। ये पालों को और जो राष्ट्रकूट हैं उन्हें खदेड़ देते हैं। तो कन्नौज पर किसका कब्जा हो जाता है? गुर्जर प्रतिहार का। आगे देखते हैं, द चाइनीज ट्रेवलर इत्सिंग, आपने वेनसांग, फाह्यान इन, इन सबको देखा है। अब यहाँ पे चाइनीज यात्री इत्सिंग का नाम आता है, तो Itsing listed with thirty seven Buddhist associate decided to travel to western country in six hundred seventy one और 672 एडी, मतलब अपने सैंतीस बुद्धिस्ट एसोसिएट्स के साथ ये जो ईत्सिंग है ये यात्रा का विचार करता है, मतलब यात्रा के उद्देश्य से निकलता है। और ऐसा ये कब करता है? वेस्टर्न कंट्रीज की यात्रा पर निकलता है। चाइनीज चूंकि ये है तो चाइना से वेस्ट में कौन पड़ेगा? भारत या भारत से होते हुए जो और इलाके हैं वो भी इसके दायरे में आएंगे। इस वाला मतलब इस तरह से ये पूरा सिचुएशन यहाँ दिखाई देगी। तो वेस्टर्न जो कंट्रीज हैं उनकी यात्रा के लिए निकलता है 671 या 72 में, यहाँ एग्जैक्ट नहीं दिया है, कोई एक तारीख है। इसके बाद देख लीजिए, he came to India through western sea route, जो पश्चिमी सागर है उसके रूट के थ्रू ये इंडिया में एंटर करता है और रिटर्न टू चाइना। चाइना ये रिटर्न कब होता है? अपने देश लौटता है six hundred ninety three to six hundred ninety four AD via Sumatra. आता ये जो वेस्टर्न सी रूट है उससे, और जाता कैसे है? सुमात्रा के वाया ये चाइना में एंटर करता है। ये सब हमने देखा ईत्सिंग के बारे में। हालांकि ईत्सिंग उतना इंपॉर्टेंट इस, इसमें नहीं है जितना कि वेनसांग और फाह्यान आते हैं। आगे देखते हैं, in ancient day Chinese writer mention, जो प्राचीन समय था उसके बारे में चाइनीज राइटर्स जो है वो मेंशन करते हैं India by name Yintu and Tianchu. ये जो तियांतु या तियांचू शब्द है और यिंतु शब्द है, ये जो इंडि, इंडिया का मतलब हमारे देश का नाम है उसके तौर पे चाइनीजों के द्वारा यूज किया जाता है। तो ये लोग चिंगचाचू जो तो बोलते ही हैं, इस प्रकार की इनकी भाषा है। इनके जो राष्ट्रपति हैं उन्हीं का नाम विचित्र है और ऐसे वहां पे नाम पाए ही जाते हैं क्योंकि ये चाइनीज लैंग्वेज है। तो इसीलिए हमारे देश को भी उसी तरह से पुकारते हैं। और यहाँ आप देख रहे हैं यिंतु और तियांचू, ये सब शब्द दिखाई देते हैं। इसके बाद नालंदा यूनिवर्सिटी के बारे में कहा गया है, कि Nalanda university was a ransacked and destroy by the army of Bakhtiyar Khilji. जब मध्यकाल आता है मेडिवल टाइम पीरियड, तो उस समय कुतुबुद्दीन ऐबक का जो सेनापति रहता है बख्तियार खिलजी, वो ग्यारह सौ तिरानवे में, मतलब ये सब जो बख्तियार खिलजी है या कुतुबुद्दीन ऐबक है, ये सब क्या है, गोरी के गुलाम ही तो है, लेकिन यहाँ पर ये बख्तियार खिलजी ये कुतुबुद्दीन ऐबक के अधीन काम करता था। तो 1193 में यानी ग्यारह सौ तिरानवे में तराइन के दूसरे युद्ध के अगले साल ये नालंदा यूनिवर्सिटी को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है, तोड़ फोड़ देता है और यहाँ जो बौद्ध बुद्धिस्ट टेक्स्ट की प्रतियां होती हैं, ग्रंथ होते हैं, उनको आग में झोंकवा देता है। इतनी बड़ी मूर्खता करता है। It can be seen as a final blow to decline of Buddhism in India. और नालंदा यूनिवर्सिटी उस समय बुद्धिज्म का सबसे बड़ा केंद्र हुआ करती थी, चाहे और जगह से बौद्ध धर्म भले ही सिकुड़ गया हो, लेकिन नालंदा में वो अभी भी जीवित था और यहाँ पर बख्तियार खिलजी ने उसे पूरी तरह से कुचल दिया। तो उसका उद्देश्य यूनिवर्सिटी को कुच, कुचलना नहीं था, ऐसा नहीं कि वो किसी विश्वविद्यालय या किसी किताब को जलाना या कुचलना चाहता था, असल में वो बुद्धिज्म को जलाना चाहता था और इसमें वो कामयाब होता है। आगे देखते हैं गुप्त सोसाइटी। जो गुप्तों का समाज था वो कैसा था, यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स दिए हुए हैं कि उनके क्या गुण थे। The Gupta society was Brahmanical in nature. यह ब्राह्मणवादी व्यवस्था पर आधारित समाज था, मतलब ब्राह्मणों का इसमें वर्चस्व था। Caste of various profession group merge together. यहाँ पर जो कास्ट थे वेरियस प्रोफेशनल ग्रुप्स के, वो आपस में मर्ज कर जाते हैं यानी मिल जाते हैं। Emphasis was given on the privileges of higher caste due to resurgence. मतलब इस प्रकार का जो उच्च वर्ग था उसको यहाँ पे प्रायोरिटी दी जाती है। कुल मिलाकर वर्ण व्यवस्था कठोर तो रहती है, लेकिन उसमें संकर भी पाए जाते हैं, यानी जो ट्रांजिशन की सिचुएशन है वो भी यहाँ क्रिएट होती है। ये सब हम देख रहे हैं। There were a comparative decline in social statue, माफ कीजिएगा, सोशल स्टेटस ऑफ वैश्य। जो वैश्य थे उनके सोशल स्टेटस में काफी ज्यादा डिक्लाइनेशन देखने के लिए मिलता है। There was an improvement in social condition of Shudras. और जो शूद्र है उनकी सोशल कंडीशन में इंप्रूवमेंट दिखाई देता है। हालांकि ये इंप्रूवमेंट उतना अच्छा नहीं रहता लेकिन फिर भी होता है। तो कुल मिलाकर जो गुप्त सोसाइटी है उसमें ब्राह्मणिकल इसका नेचर था, ब्राह्मणवादी व्यवस्था थी और जो उच्च वर्ण थे उनका वर्चस्व था। तो इसके चलते जो निम्न वर्ण हैं जैसे कि शूद्र हैं, उनके अंदर विद्रोही भाव पैदा होता है और वो खुद को ऊपर उठाने का प्रयास करते हैं। इससे पहले उन्होंने ऐसा प्रयास नहीं किया था, यहाँ पर उनके द्वारा कोशिश की जाती है और जब कोशिश ये करेंगे तो इनमें इंप्रूवमेंट होगा और वही यहाँ पर होता है। इसके बाद जो स्लेव प्रैक्टिस थी यानी दास प्रथा थी उसके बारे में कहा गया है। आपने पीछे देखा है मौर्यन डायनेस्टी के बारे में कि वहां पर जो मेगस्थनीज है वो अपनी इंडिका में लिखता है कि मौर्य साम्राज्य में दास होते ही नहीं थे, जबकि जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र है उसमें नौ प्रकार के जो स्लेव हैं उनको डिस्क्राइब किया गया है। तो दास प्रथा पहले से ही चली आ रही थी। अब यहाँ पर क्या स्थिति है आइए देखते हैं। Slave practice was prevalent during this period. इस काल में जो स्लेव प्रैक्टिस थी वो चलायमान थी, चल रही थी। दासों को खरीदा और बेचा जाता था, सामान की तरह उनके साथ ट्रीटमेंट किया जाता था। In this period slaves were mainly employed in domestic work. जो घरेलू कामकाज होते थे उसके लिए इन्हें मेनली एम्प्लॉय किया जाता था। रीजन क्या होता था? Due to the यहाँ आप देख सकते हैं assimilation of tribes, the supply of labour increase and therefore the Shudras were being engaged in agricultural work and the slave were left as only option as far the domestic work were concern. मतलब जो दास होते थे, जो स्लेव होते थे, उनके पास डोमेस्टिक वर्क को करने के अलावा और कोई चारा ही नहीं बचता है, और उसका रीजन यहाँ दिया हुआ है, उसको आप देख रहे हैं। जो शूद्र थे वो यहाँ पर इंगेज हो जाते हैं एग्रीकल्चरल वर्क में, और इस प्रकार से जो स्लेव्स हैं वो यहाँ से बाहर निकल आते हैं। मतलब शूद्रों ने अपना काम खुद करने की जो कमान है वो अपने हाथ में ले ली थी, और इस प्रकार से आत्मनिर्भरता जब उनके अंदर आती है तो दासों का यहाँ एक ही काम बचता है। पहले वो खेती के काम में लगे हुए थे, एग्रीकल्चरल पर्पज से या इंडस्ट्रियल पर्पज से यूज किए जाते थे, लेकिन अब उनके पास सिर्फ जो घरेलू काम है, कपड़े धोना, बर्तन धोना, यही सब बचता है। आगे देखते हैं कंडीशन ऑफ वुमेन, महिलाओं की स्थिति कैसी है, इस पर समाज का विकास निर्भर करता है। तो आधी आबादी की स्थिति कैसी थी आइए देखते हैं। The social condition of women decline as compare to previous era. देखिए एंशिएंट टाइम पीरियड में अगर जो प्री वैदिक इरा है, यानी जो ऋग वैदिक काल है, उसको अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी जितना समय है उसमें क्रमिक तौर पर गिरावट आई है, एक के बाद एक सीढ़ियां उतरती गई हैं, महिलाएं नीचे की तरफ जाती गई हैं। तो यहाँ पर आप मौर्यन जो पीरियड देखे हैं उससे और ज्यादा डिक्लाइनेशन आती है। प्रीवियस इरा लिखा हुआ है तो पीछे वाला जो समय है। और इसके बाद कहा गया है such as Mauryan, Mauryan and post Mauryan period, जो मौर्यन टाइम पीरियड है और जो पोस्ट मौर्यन पीरियड है उसके दौरान जो स्थितियां थी उसकी तुलना में और गिर जाती है यहाँ कंडीशन। और यहाँ पर पर्दा सिस्टम जो है, जो कर्टन सिस्टम है, वो प्रीवेलेंट हो जाता है। मतलब चेहरे को ढक कर रखने का जो रिवाज है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा व्याप्त हो जाता है। और आप जब medieval टाइम पीरियड में एंटर करेंगे तो आप देखेंगे कि पर्दा प्रथा जो है वो एकदम अनिवार्य बन जाती है, कंपलसरी हो जाती है। यहाँ तो प्रीवेलेंट है यानी प्रचलन में है, लेकिन वहां पर क्या है वो कंपलसरी बन जाता है, आप पर्दे से बाहर नहीं आ सकती, ऐसा पुरुषों का आर्डर है। उसमें एक विद्रोही पैदा होती है रजिया, जो कि पर्दा और जो स्त्रीयोचित वस्त्र है उसको त्याग कर एकदम कुलबा जो पगड़ी है और उसके अलावा जो चोंगा है वो धारण करके राज्य में जो राज दरबार है उसमें प्रवेश करती है। मतलब एक पुरुष वेश में वो शासन करती है और पर्दे को धारण नहीं करती है। तो इस प्रकार का वो अपवाद दिखाई देती है। अदरवाइज medieval टाइम पीरियड में घूंघट निकालने का एक रिवाज था, शरीर को पूरा ढका हुआ होना चाहिए। इसके बाद देख लीजिए child marriage and polygamy were prevalent. यहाँ पर जो बच्चों का विवाह कर देते थे, बाल विवाह, वो प्रचलन में आ गया था। इसके बाद evidence of sati practice is obtain from Eran inscription. जो भानुगुप्त का एरंड अभिलेख है उसमें इस प्रकार की सूचना प्राप्त होती है कि जो सती प्रथा है उसका एविडेंस वहां से मिलता है। मतलब उसके कमांडर की जो बीवी रहती है वो कमांडर के शव के साथ सती हो जाती है। इस प्रकार की जानकारी हमें प्राप्त होती है।
इसके अलावा कुछ और चीजें हैं, जैसे आप देख रहे हैं sexual abuse by temple priest was increase by means of devadasi system. Devadasi प्रणाली ये बड़ी ही घृणित व्यवस्था उस समय की थी। मतलब छोटे समय में ही या जो छोटी उम्र होती थी उसी समय माता पिता अपनी बच्चियों को मंदिर को दान कर देते थे, मतलब ईश्वर को दान करना वो समझते थे इसको कि अपनी बेटी को वो ईश्वर की सेवा में लगा रहे हैं। और ये जो लड़कियां होती थी ये मंदिर में ही रहती थी और मंदिर के कामकाज करती थी। तो पहले के समय में तो इन्हें पवित्र माना जाता था, समाज में इन्हें बड़ा सम्मान था कि ये ईश्वर की दासी हैं, देवदासी हैं। लेकिन बाद में क्या होता है, वहाँ के जो पुरोहित और पुजारी रहते हैं वो अपनी काम वासना के अधीन होकर इनका शारीरिक शोषण करते हैं, इनके साथ रेप करते हैं या जबरदस्ती करते हैं। इस प्रकार की जो वेश्यावृत्ति है वो वहाँ पनपने लगती है। इसीलिए कुछ लोग आरोप लगाते हैं कि मंदिर जो है वो वेश्यावृत्ति का, वृत्ति का केंद्र बन गए हैं, लेकिन ऐसा था नहीं। ये देवदासी प्रथा के अंतर्गत होता है और ये उस समय की सामाजिक बुराई थी। इसका कतई मतलब ये नहीं है कि टेम्पल्स जो थे वो दूषित हो गए थे, जो वहाँ के पुजारी थे वो दूषित हो गए थे। और ये पुरुष सत्तात्मक समाज की उस समय की सबसे बड़ी बुराई थी। तो देवदासी प्रणाली को आप देख रहे हैं। इसके बाद there was an increase in level of prostitution, इस प्रकार की जो स्थितियां हैं वो इंक्रीज करती हैं। अब इसके बाद जो कुछ पॉजिटिव चेंज है, यहाँ तो आपने सब निगेटिव ही देखा है, इसमें कुछ भी पॉजिटिव नहीं था। जो पॉजिटिव है वो क्या है, women were given to property rights, महिलाओं को संपत्ति का अधिकार मिला था, ये एक अच्छी चीज है। Wives and daughters were made the successor of property, मतलब जो uh, किसी भी व्यक्ति की प्रॉपर्टी होती थी, संपदा होती थी, उसमें उसकी पत्नी और उसकी बेटियां भी बराबर की हकदार यानी वारिस होती थी। Women could use Prakrit language, और महिलाएं जो हैं वो प्राकृत भाषा को यूज कर सकती थी। तो ये कोई पॉजिटिव चेंज नहीं है, वो संस्कृत को यूज नहीं कर सकती थी, संस्कृत को ना तो सीख सकती थी और ना ही बोल सकती थी। अगर वो संस्कृत बोलने लगती थी तो उन्हें समाज से बहिष्कृत कर दिया जाता था। इस प्रकार की चीजें यहाँ दिखाई देती हैं। इसके बाद देखिए religious status in Gupta period. Gupta period में धार्मिक व्यवस्था कैसी थी या धार्मिक स्टेटस कैसा था, तो complexity and diversity was the main feature of Gupta religious system. Gupta समय में या गुप्तों के समय में जो धार्मिक व्यवस्था थी उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि विषमता पैदा हो गई थी, कॉम्प्लेक्स नेचर की वो हो गई थी और डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा थी। मतलब जिसका जो मन होता था वही पंथ का आविष्कार करके लोगों को कुचलने के लिए तैयार हो जाता था कि हम इस पंथ को मानते हैं और हमारे अधीन इतने लोग हैं तो उसको मानेंगे। और फिजूल के जो कर्मकांड है, बहुत सारी जाति व्यवस्था और कर्मकांडीय जो व्यवस्था है वो लोगों का गला घोंटने लगी थी। तो इस प्रकार की जो व्यवस्था है वो यहाँ दिखाई देती है। On the one hand due to Brahmanical revival were the method of yajna was began revived. मतलब जहां एक और जो ब्राह्मणवादी व्यवस्था है उसके उत्थान की वजह से यज्ञों की परंपरा शुरू होती है। The concept of bhakti was being encouraged due to influence of tribal element. वहीं दूसरी ओर क्या होता है, भक्ति का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ से उठकर सामने आता है। देखिए हर समाज में कुछ बुराइयां होती हैं और कुछ अच्छाइयां होती हैं, तो यज्ञ करने की जो प्रणाली है वो यहाँ पे एक बार फिर से जीवित होती है, जो कि एक समय मर गई थी।
और इसके अलावा जो भक्ति की परंपरा है वो भी यहाँ पर विकसित होती है, मतलब ये ट्राइबल जो एलिमेंट्स हैं उनके इन्फ्लुएंस से ऐसा होता है। इसके बाद टेम्पल्स और आइडल जो है ये बिल्ड किए जाते हैं, आइडल वर्शिप ये बड़े पैमाने पर होती है और मंदिरों का निर्माण होता है। तो आर्ट और कल्चर के लिए तो ये स्वर्णिम काल था ही, भले ही सामाजिक उत्थान न हो पाया हो। इसके बाद the emergence of concept of avatar सूत्र, मतलब यहाँ पे जो इंक्रिनेशन है उसके कॉन्सेप्ट को काफी ज्यादा इमरजेंस मिली थी। और development of Vaishnavism and Shaiva devotion under Brahmin religion, जो ब्राह्मण धर्म था, असल में ब्राह्मण धर्म कोई अलग से आविष्कार आविष्कार किया हुआ धर्म नहीं है, ये वास्तव में सनातन धर्म है या वैदिक धर्म है। उसी को यहाँ पे ब्राह्मण धर्म नाम इसलिए दे दिया गया क्योंकि लोगों को ऐसा लगता था कि ये ब्राह्मणों का धर्म है। मतलब चार वर्णों के जो लोग थे उसमें जो वैश्य और शूद्र थे उनको ऐसा प्रतीत होता था कि ये ब्राह्मण धर्म है, क्योंकि ब्राह्मण लोग इसको मनवाते हैं और मानते हैं। और इसके पीछे कारण ये था कि ब्राह्मण और जो क्षत्रिय होते थे उस समय के, वो अपने वर्ण का लाभ लेते थे, अपनी पावर का लाभ लेते थे और शोषण करते थे वैश्यों का और शूद्रों का। जो शूद्र होते थे उनका तो सबसे ज्यादा, और इसके अलावा महिलाओं का भी। तो ये जो ब्राह्मण धर्म था इसके अंदर दो ब्रांचेस डेवलप होती हैं, एक तो वैष्णविज्म है और दूसरा शैव है। मतलब कुछ लोग जो है वो भगवान विष्णु के उपासक बनते हैं और कुछ जो है वो भगवान शिव के उपासक बनते हैं। तो भक्ति करना खराब नहीं है, भक्त बनिए, भक्त बनने से बहुत सारे फायदे भी होते हैं। लेकिन भक्त बनने का मतलब ये नहीं कि आप भक्त बनाने लगिए। आप चाहिए कि आपके आगे दस अनुयायी जो है वो हाथ जोड़कर खड़े रहें। आप किसी के भक्त बन जाइए, वो अलग चीज है। आगे देखते हैं, यहाँ पर कुछ चीजें और है। अवतारवाद की जो व्यवस्था है वो यहाँ दिखाई देती है, मतलब अवतारों में लोग भरोसा करते हैं। न्यू हिंदुज्म, जो नया हिंदुत्ववाद है वो यहाँ पे स्टार्ट होता है और वो नया हिंदुत्ववाद जो है उसमें ब्राह्मण धर्म की प्रधानता रहती है, मतलब ये जो ब्राह्मण होते हैं ये उस पर हावी होते हैं। इसके बाद Vaishnavism become the most predominant religion, मतलब ये जो गुप्त पीरियड है इसमें वैष्णविज्म जो है यानी वैष्णववाद ये सबसे ज्यादा प्रचलित होता है, इसी का प्रचलन सबसे ज्यादा होता है। शैविज्म का भी विकास होता है, उसे भी संरक्षण मिलता है, लेकिन उसका उतना ज्यादा डेवलपमेंट नहीं हो पाता। शैविज्म का ज्यादा डेवलपमेंट साउथ इंडिया में होता है। ये सब हमने देखा। Shankaracharya is also known as Shankar, Shankaracharya को शंकर के नाम से भी जानते हैं और इन्हें श्री शंकराचार्य, आदि गुरु ये सब भी कहा जाता है। ये हिंदू धर्म के सबसे बड़े धर्माचार्य के तौर पर विख्यात हैं, मतलब हिंदू धर्म के संस्थापक कहे जाते हैं। हालांकि सनातन धर्म का कोई अंत नहीं है, ना आदि है ना अंत है, लेकिन फिर भी ऐसा माना जाता है कि हिंदू धर्म को पुनर्जीवित करने का श्रेय इनके पास है। तो अगर जैसे दलाई लामा होते हैं, पो, पोप होते हैं अलग अलग धर्मों में, उसी प्रकार से हिंदू धर्म में सबसे बड़े जो धर्म धर्म गुरु हैं वो आचार्य शंकराचार्य हैं। अब यहाँ पर इनके बारे में कहा गया है कि इनका जन्म जो था ये कलाड़ी में हुआ था। कलाड़ी जो है ये केरल का एक छोटा सा गांव है, केरल एक राज्य है और उसका ये छोटा सा गांव है और वहां पर ये आठवीं शताब्दी में पैदा होते हैं। और इनकी जो फिलॉसफी है, इनका जो दर्शन है, उसे अद्वैतवादी वेदांत दर्शन के नाम से जानते हैं। वेदांत दर्शन इनके साथ जुड़ा हुआ है। वेदांत का मतलब क्या, जहां वेदों की बातों का अंत हो जाता है, वेदों की जो आइडियोलॉजी है वो यहाँ पे एकदम से खत्म हो जाती है और नई आइडियोलॉजी यहाँ से डेवलप होती है। आइए देखते हैं यहाँ पर जो इनके रिलीजियस सेंटर थे, इनके जो मठ थे, मॉनेस्ट्रीज थी, उनके बारे में।
तो चार मठों की इन्होंने स्थापना की थी भारत के चार कॉर्नर्स पे। उसमें से जो पहला है वो श्रृंगेरी है, यहाँ आप देख रहे हैं श्रृंगेरी है। यहाँ दक्षिण से शुरू किया है, चलिए उत्तर से देखते हैं। तो उत्तर से अगर देखेंगे तो आपको नीचे से उल्टा जाना पड़ेगा ऊपर की ओर। ज्योतिर्मठ है जिसे कि जोशी मठ भी कहा जाता है, ये बद्रीनाथ वाला है, उत्तराखंड इसका जो लोकेशन है वो आप जान लीजिए। इसके बाद पुरी है, ये ईस्ट वाला है, तो ये कहाँ पर है, ओडिशा में है। इसके बाद द्वारिका है, द्वारिका में शारदा मठ या कालिका मठ के नाम से इसे जानते हैं। पुरी वाला जो है वो गोवर्धन मठ है, इनके नाम भी जानते रहिए। इसी प्रकार से जो श्रृंगेरी मठ है ये कर्नाटक वाला एरिया है, चिकमंगलूर वाला पोर्शन। तो ये सब कुछ चीजें हैं, मतलब साउथ, यहाँ पे साउथ नॉर्थ और ईस्ट और वेस्ट के तौर पे जो चार मठ है उन्हें दर्शाया गया है। और यहाँ Badrinath, Dwarka, Puri, Rameswaram are the Char Dham, while Gangotri, Yamunotri, Kedarnath and Badrinath are the little Char Dham located in Uttarakhand. इस प्रकार से ये जो चार धाम और जो छोटे चार धाम है उनकी लोकेशन बताई गई है। ये सब हमने देखा। तो शंकराचार्य के बारे में इतना कुछ देखा, और जिस समय शंकराचार्य का जन्म होता है उस समय बुद्धिज्म इतना ज्यादा भारत में फैल गया था, ऐसा लग रहा था कि भारत में सिर्फ एक रिलीजन शेष बचेगा, बुद्धिज्म, यानी सिर्फ बौद्ध ही रहेंगे और कोई रह ही नहीं पाएगा, क्योंकि हिंदू राजा जो थे वो बहुत तेजी से बुद्ध, अ, मतलब बुद्ध की शरण में जा रहे थे, और उसके बाद उनकी देखा देखी या उनके दबाव की वजह से उनकी जो प्रजा थी वह भी बौद्ध धर्म को स्वीकार कर रही थी। और सबसे बड़ी बात यह थी कि सनातन सभ्यता में बहुत सारी उस समय बुराइयां आ गई थी। बुराइयां कौन-कौन सी थी आपने पीछे देखा है। पहली चीज तो ये कि वर्ण व्यवस्था बहुत ज्यादा कठोर हो गई थी, तो इसके चलते लोगों को घुटन होने लगी थी, तो वो विकल्प खोज रहे थे और विकल्प उन्हें बुद्धिज्म के रूप में और जैनिज्म के रूप में दिखाई देता है। तो ऐसे में वो बहुत तेजी से अपनाने लगते हैं। और इस कंडीशन में शंकराचार्य जो है वो बीड़ा उठाते हैं कि उन लोगों को वापस सनातन सभ्यता की ओर मोड़ेंगे, और वो अपने क्षेत्र से यानी केरल से अपनी माता की अनुमति लेकर संन्यास ग्रहण करते हैं और वहां से निकल पड़ते हैं अपने अभियान के लिए। इनका जो कैंपेन होता है उसमें इनके शिष्य इनको सपोर्ट करते हैं। पहले तो ये तपस्या करते हैं और तपस्या से जब इन्हें एक, अ, इनलाइटमेंट मिलता है तो उसके बाद ये अपने काम को आगे बढ़ाते हैं। और 16 वर्ष की अवस्था में इन्होंने घर को त्यागा था और करीब 32 साल तक ही जिंदा रहते हैं, सिर्फ 32 साल। और इस 16 वर्ष के अल्प समय में जो 16 ईयर का टाइम पीरियड है, उतने ही समय में ये पूरे भारत की यात्रा करते हैं पैदल। और कैसे, तो लाठियां लेकर, इनके शिष्य और ये लाठियां लेकर चलते थे। और रास्ते में जो कोई मिलता था, अगर वो बुद्धिज्म या किसी और रिलीजन की ओर झुका हुआ है तो उसको पहले प्रवचन के द्वारा समझाने का प्रयास करते थे, सनातन सभ्यता का महत्व बताते थे। उसके बाद अगर वो मना करता था या विरोध करता था तो उसे लाठियों से ठीक भी करते थे। इस प्रकार की यहाँ चीजें दिखाई देती हैं। आगे देखते हैं। इसके बाद जो पोस्ट मौर्यन कॉइन्स है उनके बारे में देख लीजिए। कॉइन्स से क्वेश्चन बनते हैं। ये सब मौर्यन जो इरा थी उसके बाद वाले सिक्के हैं। मौर्यन इरा में जो सिक्के बनते हैं उनकी चर्चा यहाँ पर नहीं होगी। For the first time in this period the practice of writing the name of various dynasties and rulers on coins was started. मतलब जो अलग-अलग डायनेस्टी है या उसके जो रूलर्स हैं उनके नाम को लिखने की परंपरा ये पहली बार यहाँ पर दिखाई देती है इस पीरियड में। इससे पहले ऐसा नहीं था।
First the rulers of Indo Greek. Indo Greek का मतलब जो ग्रीक इंडियन यवन लोग थे उनके बारे में कहा जा रहा है। उन्होंने गोल्ड कॉइन्स जो है वो भारत में चलाने का काम किया। आपने कनिष्क को देखा है या कुषाण वंशीय जो शासक थे उसमें विम कटफिशस का नाम आता है कि वो जो सोने के सिक्के हैं वो चलवाता है। उससे पहले जो ग्रीक इंडियंस थे उन्होंने ऐसा किया था। तो ये सब चीजें हैं। अब इसके बाद पोस्ट मौर्यन जो लिटरेरी है उसके एविडेंस आप देख सकते हैं, यहाँ दिया हुआ है। तो गार्गी संहिता ये पहला एविडेंस है। It is an astrology related text. यह जो है ये ज्योतिष आधारित ग्रंथ है गार्गी संहिता। गार्गी एक विदुषी महिला थी और यहाँ पर गार्गी याज्ञवल्क्य के जो संवाद है वो भी प्राप्त होता है। अलग-अलग जो पौराणिक ग्रंथ है उनसे उसका जिक्र प्राप्त होता है, जिससे कि गार्गी की विद्वता की जानकारी प्राप्त होती है, कितनी बड़ी ये स्कॉलर थी। याज्ञवल्क्य नाम के उस समय के प्रसिद्ध जो प्रकांड विद्वान थे उनको ये परास्त कर देती हैं शास्त्रार्थ में। और उसके बाद याज्ञवल्क्य जो है वो चिढ़ कर इन्हें धमकी देते हैं कि अगर तुम अपना मुंह नहीं बंद रखोगी तो मैं तुम्हारा सिर फोड़ दूंगा। तो <laughs> ये सब जो संवाद है यहाँ पर मिलता है। फिलहाल ये जो गार्गी संहिता है ये असल में क्या है, ये एक एस्ट्रोलॉजिकल रिलेटेड टेक्स्ट है। इससे इंफॉर्मेशन हमें यवनों के बारे में प्राप्त होती है। यवनों का जो भारत पर इन्वेशन हुआ था उसकी जानकारी यहाँ से मिलती है, इसलिए ये खास है। इसके बाद जो अगला है वो मालविकाग्निमित्र है, कालिदास के द्वारा लिखा गया ये नाटक है, प्ले है संस्कृत भाषा का, और ये फर्स्ट प्ले है जो कि कालिदास के द्वारा कंपोज किया गया था। ये खास बात है, इसको याद रखिएगा। पहला नाटक कालिदास ने ये लिखा था और कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है क्योंकि इन्होंने बहुत बड़े पैमाने पर नाटक लिखे हैं। आगे देखते हैं। This play gives information about Agnimitra. Agnimitra और मालविका ये दो लोग हैं। मालविका जो है स्त्री का नाम है और अग्निमित्र जो है वे पुरुष हैं। दोनों की प्रेम कहानी इसमें वर्णित है, लेकिन इस प्ले में इस प्रकार की इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है कि अग्निमित्र ने जो विदर्भ था, विदर्भ क्षेत्र था, उस पर अपनी विजय प्राप्त की थी, विजय हासिल की थी। According to this play Agnimitra का जो बेटा है वसुमित्र डिफीटेड द यवन्स। अग्निमित्र के पुत्र वसुमित्र ने जो यवन लोग थे उन्हें डिफीट किया था। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन इस प्ले से प्राप्त होती है। तो कालिदास ने इसे लिखा है तो इसे मानना चाहिए कि सही ही लिखा होगा। आगे चलते हैं। इसके बाद यहाँ तक तो हमने कुछ जो तत्कालीन ग्रंथ थे उन्हें देखा। अब जो बौद्ध ग्रंथ है उन्हें देख लीजिए। इसमें दिव्यावदान का नाम आता है। तो दिव्यावदान जो है ये बुद्धिस्ट टेक्स्ट है और यहाँ इसका नाम क्यों लिखा गया है, क्योंकि ये पोस्ट मौर्यन जो टाइम पीरियड था उसकी इंफॉर्मेशन हमें देता है। मौर्यन टाइम पीरियड और पोस्ट मौर्यन टाइम पीरियड, खासतौर पे जो गुप्त एम्पायर है उसके समय की जानकारी इससे काफी बड़े पैमाने पर प्राप्त होती है। इसके बाद महाभाष्य का नाम तो आना ही है, पतंजलि को आपने देखा। It provide information about Yavan invasion on India. इससे भी यवनों के आक्रमण की, भारत पर जो आक्रमण उनका हुआ था उसकी इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है। पतंजलि वाज राजपुरोहित यानी कोर्ट ब्राह्मण ऑफ पुष्यमित्र शुंग कोर्ट। ये पुष्यमित्र शुंग के दरबार के राजपुरोहित थे, मतलब धर्माचार्य थे। ये सब हमने देखा। अब इसके बाद Periplus of the Erythraean Sea का नाम आता है। इसके लेखक का नाम अज्ञात है। Information about the name of its author is not available, ये आप देख ही रहे हैं। और इसकी जो लैंग्वेज है वो कौन सी है, लैंग्वेज आप याद रखिएगा ग्रीक लैंग्वेज में ही लिखा गया है। ये किताब जो है ये ग्रीक भाषा में लिखी गई है। This give detail account of India and Rome, Roman trade, मतलब इंडो रोमन ट्रेड के बारे में यहाँ से डिटेल इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है।
ये सब हमने देखा। प्लिनी के बारे में यहाँ लिखा हुआ है 77 एडी इनकी तारीख है। इनकी किताब का नाम है नेचुरल हिस्टोरिका। तो नेचुरल हिस्टोरिका जो किताब है ये प्लिनी के द्वारा लिखी गई है और इससे हमें जो इंडिया और इटली के बीच में मतलब इंडो इटालियन जो ट्रेड था उसके संबंध में जानकारी प्राप्त होती है। इतना हमने देखा, अलग-अलग जो टेक्स्ट थे, अलग-अलग जो बुक्स थी, उनसे कौन-कौन सी जानकारियां हमें मिल रही। आगे चलते हैं। Gupta dynasty ruled during 275 to 550 AD. This dynasty was established by King Sri Gupta around 275 AD. But the first powerful ruler of Gupta dynasty was Chandragupta first. ये सब हमने पीछे देख लिया है, उसी को यहाँ रिकॉल कर रहे हैं। मतलब इसमें ये बताया गया है कि गुप्त डायनेस्टी का जो रूल है वो कहाँ से कहाँ तक रहता है और उसके बाद इसका एस्टेब्लिशमेंट राजा श्रीगुप्त के द्वारा किया जाता है। राजा की उपाधि यानी किंग की उपाधि ये धारण करता है। महाराज अपने आप को कहता है लेकिन महाराजा धीराज नहीं कहता। अब देखिए, but the first powerful ruler, जो इस डायनेस्टी का सबसे पावरफुल पहला शक्तिशाली शासक है वो यहाँ पर चंद्रगुप्त प्रथम है और इसका जो समय है ये 319 से लेकर 335 ईस्वी तक का है। इस समय में ये रूल करता है। He has held the title of Maharaja Dhiraj, मतलब यहाँ पर ये महाराजा धीराज जैसी जो बड़ी वाली उपाधि है उसको एज्यूम करता है। यहाँ पर लिखा भी है कि in contradiction to his predecessors, इस प्रकार की जानकारी यहाँ प्राप्त होती है। तो महाराजा अधिराज का मतलब यह है कि जो छोटे-छोटे अधिराज हैं उनका मुखिया, उनका मालिक, सबसे बड़ा वाला राजा, टू शो हिज इंपॉर्टेंस, और यह इसके महत्व को शो करता है। Vikram Samvat began in 58 BC and Shaka Samvat began in 78 AD। तो संवत कब से कब तक के हैं, मतलब कौन सा कब शुरू होता है, ये तारीखें आपको पता होनी चाहिए। Though Gupta dynasty was founded by Shri Gupta, however the reign of Chandragupta first is considered as beginning of Gupta empire. मतलब वही चीज कही गई है कि चंद्रगुप्त प्रथम का जो समय है वो वास्तव में इसके बिगिनिंग का टाइम पीरियड माना जाता है। वैसे तो स्थापना करने वाला जो था वो श्रीगुप्त ही था, उसके बाद घटोत्कच का शासन आता है, लेकिन दोनों ही उतने ज़्यादा पावरफुल नहीं रहते हैं। ये सब आपने देखा, मतलब ये अधीन राजा के तौर पे शासन करते हैं, लेकिन एक जो फ्री किंग होता है, असल एक तरह से वास्तविक राजा होता है, वो यहाँ पे चंद्रगुप्त प्रथम ही था। इसे हमने देखा। अब इसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं, although Muhammad bin Qasim annexed Sindh region in early 8th century, but the period of Muslim rule in India is begun in 1192 AD after the victory of Ghori in the Battle of Tarain. यहाँ पर हमें मध्यकाल की जो भनक है वो लगने लगती है। यहाँ आप देख रहे हैं कि सबसे पहला जो मुस्लिम आक्रमण भारत पर होता है ये अरबों का आक्रमण है, मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा किया जाता है और ये 8वीं शताब्दी में होता है सिंध वाले क्षेत्र में। वहाँ दाहिर का शासन रहता है, मतलब चाच वंशीय जो शास, शासक है वो वहाँ पर रूल करता रहता है, लेकिन वो सिर्फ आक्रमण था। अब उसके बाद आक्रमण की शुरुआत तो हो जाती है, ऐसा नहीं कि उनका प्रवेश नहीं हुआ रहता है, लेकिन जो सही तरीके से भारत में मुस्लिम रूल की शुरुआत है वो 1192 का जो तराइन का सेकेंड वाला वार होता है पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में, और उसमें पृथ्वीराज चौहान जो है ये मार डाले जाते हैं, पराजित होते हैं। तो वहां पर ये जो वार है ये मुस्लिम रूल की यहाँ स्थापना करता है।
आगे देखते हैं, यहाँ कुछ बॉक्स बने हुए हैं, इन बॉक्सेस को देख लीजिए। Gupta Samvat was started by Chandragupta first during 319 AD। अभी आप गुप्त एम्पायर को देख रहे थे तो चंद्रगुप्त फर्स्ट के द्वारा जो गुप्त संवत है उसे स्टार्ट किया जाता है 319 ईस्वी में। ये राज्याभिषेक की उसकी तारीख भी है। ये बातें हैं। इसके बाद जो ब्लू कलर का बॉक्स है उसमें लिखा हुआ है the silver coins issue by Gupta rulers was known as Rupaka. Rupaka जो था ये सिल्वर कॉइन था, मतलब चांदी का सिक्का था, और जो गोल्ड के कॉइन्स थे उन्हें बाद में दीनार के नाम से पहचाना गया। इसके बाद जो गुप्तकालीन सिक्के हैं वो अलग-अलग स्थानों से मिले हैं, इन्हें हमने पीछे देखा भी है, यहाँ भी दिया हुआ है। बिहार से, बंगाल से, मध्य प्रदेश से, राजस्थान और उड़ीसा, इसके अलावा भरतपुर, जो भरतपुर राजस्थान का पोर्शन है वहां से ये सबसे बड़ी मात्रा में पाए गए हैं। इस प्रकार की जानकारी, मतलब मैक्सिमम नंबर में पाए गए हैं, ये जानकारी हमें प्राप्त होती है। इसके बाद यहाँ पर कुछ राजा और उनके जो टाइटल्स हैं वो दी हुई हैं, इन्हें देख लीजिए। देखिए अशोक है, समुद्रगुप्त है, जो प्रतापी शासक है उनका नाम दिया हुआ है। कुछ मौर्यन एम्पायर के हैं और कुछ जो है वो गुप्त काल के हैं, कुछ इधर उधर वाले। वैसे इसमें सिर्फ गुप्त वंशीय शासक और शासक और जो मौर्य शासक हैं उनके बारे में इंफॉर्मेशन है। तो अशोक है, समुद्रगुप्त है, चंद्रगुप्त सेकेंड है और स्कंदगुप्त है। अशोक की जो टाइटल थी वो प्रियदर्शी थी, जिसे कि प्रियदर्शन भी कहा जाता है। इसके बाद समुद्रगुप्त, इसकी जो उपाधि थी यानी टाइटल थी वो पराक्रमांक थी, ये बहुत ज्यादा पराक्रमी था। इसके बाद चंद्रगुप्त सेकेंड का नाम जो था वो विक्रमादित्य था, ये आप जानते ही हैं। और स्कंदगुप्त जो था ये क्रमादित्य के नाम से अपनी टाइटल को एज्यूम करता था। ये सब चीजें हमने देखी। अब इसके बाद यहाँ पर जो पोस्ट मौर्यन पीरियड की डायनेस्टीज हैं उन्हें एक बार देख लीजिए। शुंग डायनेस्टी के बारे में कहा गया है ये ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करती थी, मतलब ब्राह्मण रिलीजन के ये फॉलोअर थे। इसकी जो फाउंडेशन है वो पुष्यमित्र शुंग के द्वारा रखी जाती है, और कैसे रखी जाती है तो जो मौर्य डायनेस्टी है उसका यहाँ पतन होता है और यहीं से शुंग डायनेस्टी की शुरुआत होती है। मौर्य डायनेस्टी का जो अंतिम रूलर था, एम्परर था बृहद्रथ, उसको मारकर ये जो पुष्यमित्र शुंग है जो कि उसका कमांडर था वो यहाँ पे नया रूल क्रिएट करता है। Pushyamitra Shunga has described as an enemy of Buddhist in the Divyavadana text. जो दिव्यावदान ग्रंथ है उसमें पुष्यमित्र शुंग को बौद्धों का दुश्मन बताया गया है, ऐसा दिया हुआ है, मतलब ये बौद्ध, जो बौद्ध अनुयायी थे उनका कट्टर विरोधी था। Pushyamitra Shunga defeated Yajnasen the ruler of Vidarbha. Vidarbha के राजा याज्ञसेन को इन्होंने पराजित किया था, ऐसा उल्लेख यहाँ से प्राप्त होता है। अब जो पुष्यमित्र शुंग था उसके जो सक्सेसर है उनका नाम दिया हुआ है, जैसे कि अग्निमित्र है। इसके अलावा यहाँ जो अगला नाम है वो जो अगला है वो वसुज्येष्ठ है और इसी को सुज्येष्ठ के नाम से जानते थे। इसके बाद वसुमित्र है, वसुमित्र के बारे में दिया हुआ है कि ही डिफीटेड द यवन रूलर्स, जबकि अग्निमित्र के बारे में ये दिया हुआ है कि ये पुष्यमित्र शुंग का बेटा था। पुष्यमित्र, उसके बाद अग्निमित्र उसका सक्सेसर बनता है। He was also the hero of the play of Malavikagnimitra of Kalidas. अब यहाँ कालिदास का जो नाटक आपने पीछे देखा है, जो कि इनका पहला सबसे बड़ा, मतलब सबसे पहला प्ले था, उसमें मालविका और अग्निमित्र के प्रेम संबंधों का वर्णन किया गया है। तो यहाँ पर अग्निमित्र कौन है? ये पुष्यमित्र शुंग का बेटा है। अब यहाँ पर आगे आप देख सकते हैं वसुमित्र के बारे में, ही डिफीटेड यवन रूलर, इसने यवन रूलर्स को हराया था। और वसुमित्र कौन था? ये अग्निमित्र का बेटा था, ऐसा कालिदास के इस ग्रंथ में लिखा गया है।
इसके बाद भागभद्र है। तो भागभद्र के बारे में कहा गया है कि हेलिडोरस या Heliodorus came to his court. Heliodorus नाम का जो राजदूत था वो इसके कोर्ट में आता है। He was one, he was the one got the Garuda pillar install in Vidisha. और यह जो है ये विदिशा में गरुड़ स्तंभ की स्थापना करता है और भागवत धर्म को अपना लेता है, ये भी बड़ी बात है। इसके बाद देवभूति का नाम आता है जो कि शुंग वंश का लास्ट रूलर कहा जाता है और इसके वास, इसके मंत्री यानी इसके मिनिस्टर वासुदेव ने इसे मार डाला था और यहाँ से जो कण्व डायनेस्टी है वो स्टार्ट होती है। कण्व डायनेस्टी की नींव रखने वाला जो था वो वासुदेव था। और यहाँ एक नोट दिया हुआ है, इसको देख लीजिए। भरहुत स्तूप के बारे में कहा गया है जो कि इनिशियली बिल्ट किया गया है अशोक के द्वारा। भरहुत स्तूप का पूरा निर्माण पुष्यमित्र शुंग के द्वारा करवाया गया है, लेकिन उसे इनिशियली शुरुआती तौर पे शुरू करवाने वाला कौन था? ये अशोक था। वाज इम्प्रोवाइज बाय पुष्यमित्र शुंग, वही चीजें हैं। Pushyamitra build a stone altar, माफ कीजिएगा, stone altar in place of wooden altar in Sanchi stupa. मतलब जो स्टोन का आधार था उसके स्थान, स्थान पे यहाँ जो लकड़ी का आधार है, बेस है, वो सांची के स्तूप में ये लगवाता है। तो इस प्रकार से कुछ फेर बदल ये करता है जो उस समय के आर्किटेक्चर थे उसमें। इतना हमने देखा। और हमने ये देखा है कि देवभूति को मारकर वासुदेव जो है वो राजा बनता है। तो यहाँ से कण्व डायनेस्टी को देखना आवश्यक हो जाता है। This, this dynasty was founded by Vasudeva by killing the last Shunga ruler Devabhuti. There there were only four kings in this dynasty. और इस डायनेस्टी में कुल मिलाकर चार ही राजा होते हैं। एक तो वासुदेव है, दूसरा जो है वो भूमिमित्र है, उसके बाद नारायण है और अंत में सुशर्मा है, जिसे कि सुशर्मन भी कहा जाता है। और सुशर्मन के समय में ही जो शिमुख है, जो कि आंध्र स्लेव के तौर पे देखा जाता है, वो यहाँ पे सातवाहन डायनेस्टी की नींव डालता है। मतलब ये इसको थ्रोन से हटा देता है और उसके स्थान पर विराजमान हो जाता है। इस प्रकार की स्थितियां दिखाई देती हैं। तो इसकी जो डायनेस्टी के रूलर्स हैं उनका नाम आप देख रहे हैं। आगे देखते हैं। अब यहाँ से सातवाहन डायनेस्टी स्टार्ट होती है। The initial Satavahana rulers were not in Andhra Pradesh but in northern Maharashtra. जो शुरुआती आंध्र, माफ कीजिएगा, जो शुरुआती सातवाहन रूलर थे वो आंध्र प्रदेश से बिलोंग नहीं करते थे। इनका जो क्षेत्र था वो नॉर्दर्न महाराष्ट्र से था। रीजन क्या था? The oldest coin of Satavahana and most of the early inscription have been obtained from Maharashtra. जो इनके शुरुआती अभिलेख या सिक्के वगैरह प्राप्त हुए हैं, जो सबसे पुराने वाले हैं सातवाहनों के, वो महाराष्ट्र से प्राप्त हुए हैं। तो जिस स्थान से ज्यादा मात्रा में मिले हैं इसका मतलब यह है कि इनका संबंध वहीं से रहा होगा, तो इसलिए इनका कनेक्शन महाराष्ट्र से जोड़कर देखा जाता है। फाउंडर के तौर पे अगर आप देखना चाहें तो इसका जो फाउंडर था वो सिंधुक या सिमुक था, इसी को सिंधुक भी कहते हैं। Simuka establish Satavahana dynasty by killing Susharma, जो कि कण्व डायनेस्टी का लास्ट रूलर था, मतलब उसे मार कर ये सिंहासन पर कब्जा करता है। और प्रतिष्ठान जो थी वो सातवाहन शासकों की कैपिटल थी, प्रतिष्ठानपुरी ये इनकी कैपिटल थी। Chief rulers of Satavahana dynasty, इनमें जो मुख्य शासक हुए हैं उनका नाम देख लीजिए। पहला तो सिमुक है, जो कि इसे स्टेब्लिश करता है। इसके बाद कृष्ण का नाम आता है, जो कि सिमुक का भाई था। He extended the Satavahana empire to Nasik and also establish the cave of Nasik. Nasik की गुफाओं की स्थापना करने का श्रेय ये कृष्ण को दिया जाता है, जो कि सिमुक का भाई था। और इसके अलावा ये साम्राज्य को बढ़ाता भी है, मतलब सातवाहन एम्पायर की जो लिमिट है उसको नासिक तक ले जाता है, वहां तक फैलाने का काम करता है। इसके बाद सातकर्णी प्रथम को आप देख रहे हैं, काफी प्रतापी था। He establish sovereignty over Anup Pradesh. Anup Pradesh का मतलब क्या है? ये नर्मदा वैली की बात की जा रही है। एंड विदर्भ, विदर्भ का मतलब जो बरार वाला इलाका है, बाद में आप medieval टाइम पीरियड में इसे बरार के नाम से देखेंगे। तो यहाँ पर ये अपनी पूरी प्रभुसत्ता जो है ये स्थापित करता है। He made its capital Amravati, और यह अमरावती को अपनी कैपिटल बनाता है, जो कि गुंटूर वाला इलाका है आंध्र प्रदेश का। और वर्तमान में जब आंध्र प्रदेश का डिवीजन हुआ है, मतलब तेलंगाना और आंध्र के नाम से ये अलग अलग हो गए हैं, तो तेलंगाना की जो कैपिटल है वो हैदराबाद है और आंध्र की जो कैपिटल है वो अमरावती है। और ऐसा कहा गया था कि आगे के दस सालों तक जो एडमिनिस्ट्रेशन का काम है वो हैदराबाद से ही होगा, लेकिन उसके बाद जो कैपिटल है वो सेपरेट हो जाएंगे। तो ये चीज़ें हैं। तो ये अमरावती को अपनी कैपिटल बनाता है। He first assume the title of Dakshinadhipati. यहाँ पर दक्षिणाधिपति की जो टाइटल है उसको ये पहली बार एज्यूम करता है। And extended the kingdom to the south. और ऐसा ये क्यों धारण करता है? क्योंकि ये अपने किंगडम को पूरे दक्षिण तक फैला लेता है, तो दक्षिणाधिपति बन जाता है, यानी दक्षिण का मालिक। इसके बाद जो अगली लाइन है उसको देख लीजिए। Evidences about him is obtained from Nanaghat inscription which was engraved by his queen Naganika. इसकी रानी का नाम था नागणिका। शातकर्णी प्रथम की जो रानी थी उसका नाम था नागणिका, और उसके द्वारा द्वारा नानाघाट इंस्क्रिप्शन को यहाँ बनाया जाता है। बनाने का मतलब यह है कि बनवाया जाता है, बनवाने का जो सौजन्य है वो इसकी रानी के पास है, और उससे इसके बारे में जितने एविडेंसेस हैं वो प्राप्त होते हैं। मतलब वो अपने पति की महिमाओं का उसमें बखान करती है, ये सब सूचनाएं यहाँ से मिलती हैं। आगे चलते हैं और इसी क्रम में जो अगला है इसमें कुछ और दिया हुआ है, इसे देख लीजिए। He gave land grant to Brahmin and Buddhist. इसने बौद्धों और ब्राह्मणों दोनों को लैंड, जो लैंड है वो डोनेशन के तौर पे दिए, दान के तौर पे। This Nanaghat inscription is first archival evidence of land donation. और नानाघाट इंस्क्रिप्शन इसलिए भी खास है क्योंकि इससे पहली बार कोई लैंड डोनेशन का जो एविडेंस है वो प्राप्त होता है, मतलब खुदाई में मिला हुआ साक्ष्य जो है वो प्राप्त होता है। ही परफॉर्म टू अश्वमेध यज्ञ, और ये जो शातकर्णी प्रथम है इसने दो अश्वमेध यज्ञों को परफॉर्म किया था। इसके बाद हाल का नाम आता है। Army commander of king Hala Vijayanand conquered Sri Lanka. हाल का कुछ अपना इसमें महत्व नहीं है, लेकिन इसका जो कमांडर था उसका नाम था विजयानंद या विजयानंद, वो ये श्रीलंका वाले क्षेत्र को कॉन्क्वेयर करता है, ये खास बात है। इसके बाद गौतमीपुत्र सातकर्णी को देख लीजिए, ये खास है। He was the greatest ruler of Satavahana dynasty. ये सातवाहन डायनेस्टी का सबसे श्रेष्ठ शासक था, सबसे महान था। Information about his governance and achievements is obtained from Nasik inscription. और इसके बारे में इसके गवर्नेंस या इसकी जो सफलताएं थी, इसकी उपलब्धियां थी, उसके बारे में सूचना हमें नासिक, नासिक के अभिलेख से प्राप्त होती है।
और नासिक इंस्क्रिप्शन में इसे ब्राह्मण या यूनिक ब्राह्मण कहा गया है, मतलब वनली ब्राह्मण या यूनिक ब्राह्मण के तौर पे इसे संबोधित किया गया है कि यह एकमात्र ब्राह्मण था या ब्राह्मणों में ब्राह्मण था। He assume the title of, यहाँ आप देख सकते हैं क्षत्रिय दमन मंडन। ये शब्द जो है ना, यहाँ थोड़ा सा पढ़ने में आपको दिक्कत होगी, लेकिन इसका सही उच्चारण यही है, क्षत्रिय दमन मंडन। इस प्रकार की जो टाइटल है ये एज्यूम करता है। क्यों एज्यूम करता है? क्योंकि ये ब्राह्मणवादी था। इसका मतलब क्या है? ये क्षत्रियों का कठोर विरोधी था। यहाँ वर्ण व्यवस्था का जो भेदभाव है वो दिखाई दे रहा है। In the Nasik inscription he has been called, यहाँ पर जो नासिक इंस्क्रिप्शन है जिससे इसके बारे में बहुत अच्छी खासी जानकारी प्राप्त होती है, उसमें इसके बारे में एक सूचना प्राप्त होती है कि इसे कहा गया है त्रिसमुद्रो, यहाँ आप देख रहे हैं ना, त्रिसमुद्र तोय, तोयम पितवाहनम, मतलब त्रिसमुद्र का मतलब है तीन समुद्र, और तोय मतलब पानी, पित मतलब पीना, और वाहन मतलब जो इसका वेहिकल रहा होगा। तो उस समय वेहिकल कौन होते थे? हॉर्स होते थे। तो कहने का तात्पर्य यह है कि ऐसा राजा जिसके घोड़े ने तीन समुद्रों का पानी पिया हो, यानी तीन जो समुद्री इलाके हैं वहां पर इसने अपनी जो विजय है उन्हें प्राप्त किया है। ये इसकी सूचना यहाँ से मिलती है। इसके बाद ही defeated the Shakti ruler Nahapana, इसने नहपान को पराजित किया था और इसकी जो टाइटल थी उसमें राजा राज की टाइटल आती है। इसके अलावा वेंकट, वेंकट स्वामी की जो टाइटल है उसको भी एज्यूम करता है और विंध्य किंग के तौर पे भी ये यहाँ जाना जाता है। ये सब चीजें हमने देखी। तो ये था गौतमी पुत्र सातकर्णी। आगे चलते हैं। इसी क्रम में जो अगला है वो वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी है। एक चीज यहाँ आप देख रहे हैं दोस्तों, महिलाओं का वर्चस्व है, चाहे समाज में रहा हो या नहीं रहा हो, समाज में भी था लेकिन उतना नहीं था, लेकिन यहाँ महिलाओं का नाम आगे जोड़ते थे। ये सब अपनी माता का नाम आगे जोड़े हुए हैं, जैसे गौतमी पुत्र सातकर्णी, गौतमी का बेटा सातकर्णी। वैसे ही यहाँ आप देख लीजिए वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी, यानी वशिष्ठी का बेटा पुलुमावी। तो सातकर्णी इसका नाम था। गौतमी पुत्र ये अपने सा, सामने अपनी माता का नाम जोड़ता था। जैसे पिता का नाम हम लोग जोड़कर देखते हैं, वैसे ही उस समय मदर नेम जो था यहाँ आगे ऐड होता था। तो ये महिलाओं के लिए सम्मानजनक स्थिति यहाँ दिखाई गई। इसके बाद वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी को देख लीजिए। He was son of successor of Gautamiputra Satakarni. He was the son and successor of, मतलब यहाँ पर ये गौतमी पुत्र सातकर्णी का बेटा भी था और उसका उत्तराधिकारी भी था। इसका मतलब क्या है कि गौतमी पुत्र सातकर्णी की जो पत्नी थी उसका नाम वशिष्ठी था या वशिष्ठा था, और उसी का ये बेटा था, इसका नाम था Pulumavi. Pulumavi was defeated twice by Shaka ruler Rudradaman but was not killed due to being relative. असल में जो शक शासक था रुद्रदामन, उसके साथ इसके वैवाहिक संबंध थे, मतलब ये वैवाहिक संबंधों से उसके साथ जुड़ा हुआ था और यही कारण था कि यहाँ पर दो बार ये पराजित किया जाता है रुद्रदामन के द्वारा, लेकिन रुद्रदामन इसको मारता नहीं है, हर बार पराजित करके छोड़ देता है। Pulumavi assume the title of Dakshina Patheshwar, इसे दक्षिणा पथेश्वर की उपाधि इसने धारण की थी, ये पुलुमावी के जिम्मे है। During the time of Pulumavi there was a substantial development in sea trade and naval power. Pulumavi के समय में क्या होता है, इस समय में बहुत बड़े पैमाने पर जो सी ट्रेड है और नेवल पावर है उसमें डेवलपमेंट होते हैं, विकास होता है, ये बड़ी चीज है।
इसके बाद यज्ञश्री सातकर्णी को देख लीजिए। He was the last ruler of Satavahana dynasty. जिस सातवाहन डायनेस्टी को हम अभी तक देखते आ रहे हैं उसके बारे में कहा गया है कि उसका लास्ट रूलर था। His coin bear the picture of boat, और इनके सिक्कों पर जो नाव का चित्र है, जहाज का चित्र है, वो प्राप्त होता है। इसका मतलब क्या है कि समुद्र में इनकी गहरी रुचि थी, ये हमने देखा। अब यहाँ पर जो सातवाहन डायनेस्टी है इसके बारे में कुछ फैक्ट दिए हुए हैं, उन्हें देख लीजिए। तो Satavahana ruler were the first to issue lead coins, मतलब सातवाहन शासक जो थे ये पहले ऐसे राजा या रूलर्स थे जिन्होंने लेड के कॉइन्स इशू किए थे, सीसे के सिक्के जारी करवाए थे। ये लेड जो है ये पीबी के सिंबल से जो पीरियोडिक टेबल है उसमें लिखा होता है। इसके बाद the women of Satavahana royal family patronise Buddhism and man patronise Vedic religion. यहाँ की जो महिलाएं थी वो बुद्धिज्म को फॉलो करती थी और जो पुरुष होते थे वो वैदिक रिलीजन के फॉलोअर होते थे। मतलब सबको अपना रिलीजन चूज करने की यहाँ पर फ्रीडम थी, स्वतंत्रता थी। और इसके अलावा women were educated in Satavahana period and there was no curtain practice, मतलब कोई पर्दा प्रथा जो थी वो यहाँ प्रचलन में नहीं थी और उसके साथ साथ महिलाएं जो हैं वो शिक्षित होती थी। तो इनकी स्थितियाँ काफ़ी अच्छी थी, इतना हमने देखा।